Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, नई क्लास, नई बुक और एक नया चैप्टर। जी हाँ, class twelfth political science, political science की जो प्यारी सी बुक है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, इस बुक का पहला चैप्टर जो है कोल्ड वॉर एरा। कुछ स्कूल्स में इस चैप्टर का नाम जो है तो वो cold war and the non aligned movement के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो उन सारी चीजों को कंसीडर करके चलना आप। अब अगर हम यहाँ बात करते हैं कि ये चैप्टर आखिर क्या है, तो यह जो वीडियो है ये बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर है, जिसमें मैं आपको यही बताऊंगा कि चैप्टर की थीम क्या है, चैप्टर में हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। इनफैक्ट जैसे अभी आप क्लास ट्वेल्थ स्टार्ट कर रहे हैं मेरे साथ में, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि हर चैप्टर का चैप्टर का जो पहला वीडियो लेक्चर होता है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसमें हम चैप्टर की थीम समझते हैं, आत्मा को पकड़ते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे आपको ये समझ में आएगा कि पूरा चैप्टर जो है तो किस माइंडसेट के साथ में पढ़ना है, पूरा चैप्टर जो है तो उसकी कहते हैं ना एक तरह से एक पूरी की पूरी समरी आपको फर्स्ट में स्टार्टिंग वीडियो लेक्चर में ही बता देता हूँ मैं, ठीक। तो अब यहाँ पे देखो क्या है कि चैप्टर का अगर हम कंटेंट समझते हैं, कंटेंट समझते हैं, चैप्टर का नाम अगर आप देखोगे तो क्या है, cold war and the non aligned movement. तो नॉन अलाइन मूवमेंट एक पार्ट हो जाएगा चैप्टर का, कोल्ड वॉर एक पार्ट हो जाएगा। कोल्ड वॉर एरा, एरा मतलब टाइम पीरियड। अब ये कोल्ड वॉर क्या था, तो कोल्ड वॉर क्या था ये आगे आप चैप्टर में एक टॉपिक पढ़ोगे, फिर भी अभी समझा देता हूं मैं आपको। जैसे वर्ल्ड वॉर थे, ठीक है, वर्ल्ड वॉर वन हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ। वर्ल्ड वॉर टू जो हुआ हमारा, स्टोरी समझना पूरी, ठीक है, ये स्टोरी समझना इसलिए जरूरी है ताकि आप एक बैकग्राउंड बना पाओ, ताकि चीजों को कनेक्ट कर पाओ। तो वर्ल्ड वॉर टू की अगर हम बात करते हैं, वर्ल्ड वॉर टू जो था तो 1939, ठीक है, 1939 टू 1945, ठीक है, हिरोशिमा नागासाकी पे बम गिरा दिए गए, वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गया। वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गया, जीता कौन, तो हारा कौन, पहले ये समझ लो, जर्मनी हार गया था, ठीक है, जर्मनी हार गया था, या फिर हम इसको ऐसे समझे कि जो एक्सिस पावर थी, जर्मनी, जर्मनी के साथ में टर्की, ठीक है, इटली, ये जो एक्सिस पावर थी, हिटलर वाली टीम जो थी वो हार चुकी है, ये आप छोटी क्लासेस में पढ़ चुके हो इतना, ठीक है। और एक पॉइंट और यहाँ पे नोट कर लो, उसके बाद में फिर हम स्टोरी में वापस स्विच करेंगे कि देखो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, तो कहने को कंटेम्प्रेरी मतलब क्या हो गया कि कोल्ड वॉर जो टाइम पीरियड खत्म होता है उसके बाद से जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं उन्हें कंटेम्प्रेरी कहते हैं हम, ठीक है। तो नाइनटीन नाइंटीज़ के टाइम पीरियड से कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स को समझा जाता है, लेकिन रूट्स जो है ना, तो रूट्स पीछे वर्ल्ड वॉर टू तक गई है, इनफैक्ट वर्ल्ड वॉर वन तक भी गई होगी, ठीक। तो आपको क्या करना है आपको, और ये जो आपकी पूरी की पूरी बुक है ये आपको इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से बहुत कुछ सिखाने वाली है। इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से ऐसे बहुत कुछ सिखाने वाली कि आप टॉपिक्स को कनेक्ट बहुत अच्छी तरह से कर पाओगे। कब कनेक्ट बहुत अच्छी तरह से कर पाओगे? जब आपको बैकग्राउंड पता होगा एक। तो मैं आपको चैप्टर में जो पढ़ाऊंगा चीजें उसका बैकग्राउंड जरूर बताऊंगा। तो बैकग्राउंड बताएंगे तो थोड़ा सा चीजें लेंदी होगी, ठीक है, थोड़ा सा ऑफ द टॉपिक जाएंगे हम, लेकिन कनेक्ट करने में बहुत आसान होगा और सीखने को बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है। चलो, तो अब क्या हो रहा है देखो, वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, world war two, W W टू, ठीक है, एफ नहीं। तो यहाँ पे वर्ल्ड वॉर टू जब हमारा खत्म होता है, वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद में जीतने वाली टीम कौन थी, तो हम जैसे देखेंगे तो अलाइज पावर जो है वो जीते गए, ठीक है। तो जीतने वाली टीम कौन कौन सी थी, तो आप जैसे देखेंगे यूएसए था, ब्रिटेन था, रशिया, यूएसएसआर था उस समय का, ठीक। तो ये जीतने वाली टीम थी, ये जीती हुई टीम थी, ये वो टीम्स थी जो विक्टोरियस थी वर्ल्ड वॉर टू में। अब क्या होता है ना, अब विक्टोरियस थी इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा से दोस्त रहे हैं साथ में, ठीक है। अब अगर आप एक चीज को समझेंगे, थोड़ा सा आइडियोलॉजीज को आप जितना जानते हैं अभी तक, जितना पढ़ के आए हैं छोटी क्लासेस में, कि कैपिटलिज्म और सोशलिज्म दो अलग-अलग आइडियोलॉजीज हैं, दो अलग-अलग आइडियोलॉजीज को दो अलग-अलग कंट्रीज जो है वो रिप्रेजेंट कर रही थी। एक यूएसए कैपिटलिज्म को रिप्रेजेंट करती थी, यूके जो है यूनाइटेड किंगडम जो है वो तो यूएसए के साथ उसका दोस्त हो गया, लेकिन यूएसएसआर जो है वो आइडियोलॉजिकली बिल्कुल अपोजिट खड़ा था। किसके? आइडियोलॉजिकली अपोजिट खड़ा था यूएसए के। समझ में आ रहा है ना? यूएसए मतलब क्या हो गया, अमेरिका जो है, अमेरिका और उसके अगेंस्ट में जैसे अगर आप देखोगे तो यूएसएसआर, ठीक है, ये यूएसएसआर, तो जो डिसइंटीग्रेशन के बाद में रशिया बनेगा, आगे पढ़ोगे आप चैप्टर में। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, लेकिन फिर ये वर्ल्ड वॉर टू में साथ कैसे आ गए सर, दोस्त क्यों बन गए? तो देखो क्या होता है ना, जब बड़ा खतरा दिख रहा होता है तो हम अपनी आपस में दुश्मनी को भूल जाते हैं और उस बड़े खतरे के बारे में सोचते हैं, और वही हुआ। तो यूएसएसआर को भी और यूएसएस, यूएसए को भी, दोनों को दिख रहा था कि इस समय वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पीरियड में, इस टाइम पीरियड में हिटलर सबसे बड़ा खतरा था उनके लिए। उनकी आपसी दुश्मनी, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस जो थे, अगर वो उसके उन आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस के बेसिस पर बैठे रहते ना, तो शायद क्या हो जाता है कि हिटलर पहले यूएसएसआर को हराता, फिर यूएसए को हराता और वो दोनों को ही पछाड़ देता। तो इस कंटेक्स्ट में इन्होंने अपनी दुश्मनी को भुला के एक साथ तो आए, वर्ल्ड वॉर टू में एक साथ आए, एक साथ आकर उन्होंने हराया भी किसको, हिटलर को। लेकिन अब होता क्या है कि हिटलर को हराने के बाद में ऐसा नहीं है कि एक बार युद्ध में एक बार साथ में आ गए तो हमेशा के लिए साथ हो गए, उनके बीच के जो डिफरेंसेस थे वो खत्म नहीं हुए, और over the period of time में डिफरेंसेस वापस बढ़ते हैं और वापस बढ़ने के बाद में इन दोनों के बीच में एक राइवलरी तैयार हो जाती है। मतलब जैसे बहुत सारे मल्टीपल सेंटर्स थे, हिटलर के पास भी पावर थी, ठीक है, इटली में आप मुसोलिनी को देखेंगे उसके पास भी पावर थी, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। तो उस केस में क्या हो रहा था, उस केस में हमें यह लग रहा था कि कोई भी वर्ल्ड में किसी का भी दबदबा बन सकता है, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के बाद में यह क्लियर हो गया या तो यूएसए या फिर यूएसएसआर। तो अब क्या हुआ कि अब जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो कम होते जा रहे हैं और दो कॉम्पिटिटर्स रह गए बस। तो अब बाकी सारी दुश्मनी भूल के ये दो कॉम्पिटिटर्स के बीच में दुश्मनी डेवलप होगी। समझ में आया? देखो एक मोटा माटी मैंने आपको क्या बता दी, एक आउटलाइन बता दी है। तो अब हम कोल्ड वॉर की अगर बात करते हैं ना, तो कोल्ड वॉर क्या है, वॉर वर्ड लगा हुआ है, मतलब क्या है कि लड़ाई जैसी सिचुएशन या फिर लड़ाई, लेकिन अब कोल्ड भी लगा हुआ है। कोल्ड मतलब क्या है, तो यहां पे sheetyudh जिसे कहा जाता है। कोल्ड वॉर का मतलब यह है कि ऑन ग्राउंड लड़ाइयां नहीं लड़ी जाएगी, आपको यहाँ पे ऐसा नहीं देखने को मिलेगा कि यूएसए और यूएसएसआर डायरेक्टली एक दूसरे से लड़ रहे हैं, लेकिन हाँ वॉर लाइक सिचुएशन जो है वो हमेशा बनी रहेगी, हमेशा बनी रहेगी। वो अपने आ, कह सकते हैं कि अपने फ्रेंड्स के, अपने अलाइज के थ्रू लड़ाई लड़ेंगे, ठीक है, वो हथियारों को इकट्ठा करेंगे। अभी जब आप पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको चीजें और समझ में आएगी, ठीक है। तो इस तरह से जो वॉर लाइक सिचुएशन डेवलप हो गई थी यूएसए और यूएसएसआर के बीच में, क्यों हुई थी, कंटेक्स्ट समझ में आ गया ना। वो क्या है, वो कोल्ड वॉर एरा कहा गया है पूरा। और उसी कोल्ड वॉर एरा में जैसे आप देखोगे तो अब क्या है कि 1945 के बाद आप देखोगे तो बहुत सारी कंट्रीज को क्या होती है, इंडिपेंडेंस मिलती है, इंक्लूडिंग इंडिया, ठीक है। तो 1947 में जैसे हम भी आजाद हुए, तो अब हमारे सामने चैलेंज था कि आप भैया वर्ल्ड दो ब्लॉक्स में बटा हुआ है, आप किधर जाओगे, ठीक है, सबसे पहला सवाल। तब क्या होता है कि तब हमने और हमारे साथ हमने कुछ और देशों को मिला के एक अलग ही कंसेप्ट निकाल दिया। वो किसका निकाला था, नॉन अलाइन मूवमेंट का। मतलब हम दोनों दल में ना जाते हुए एक अपना दल बनाएंगे अलग, थर्ड वे, ठीक है। तो उस तरह से चैप्टर में आपको नॉन अलाइन मूवमेंट के बारे में भी बताया जाएगा कुछ, और ये नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है ये आपको अच्छे से समझना है, क्यों, क्योंकि आगे भी आपको मदद देने वाला है, ठीक है। इस बुक में भी और जो आपकी दूसरी बुक है उसमें भी यह जो कंसेप्ट है नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का, ये काम आने वाला है। कंटेक्स्ट समझ में आ गया पूरा, ठीक है। तो स्टोरी कनेक्ट कर पाए तो the end of cold war is usually seen as the beginning of the contemporary era in world politics, which is the subject matter of this book. अगर आप देखोगे तो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स जो कहा जा रहा है ना, तो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स इस कंटेक्स्ट में कहा जा रहा है कि कोल्ड वॉर जब खत्म होता है, अब इनके बीच में जो राइवलरी थी यूएसए और यूएसएसआर के बीच में 1945 से स्टार्ट हुई है, लेकिन ये खत्म कब होगी, ये राइवलरी खत्म होगी with the disintegration of USSR. USSR जब खत्म होगा तब राइवलरी खत्म होगी। तो यूएसएसआर जो है वो 1989 में डिसइंटीग्रेट हो जाता है, तो तब तक के टाइम पीरियड के बाद की जो हिस्ट्री है, ठीक है, तब तक के टाइम पीरियड के बाद की जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स है उसे कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स कहा जाता है। और कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स ही सब्जेक्ट मैटर है आपकी इस बुक का। तो वो उस सब्जेक्ट मैटर को समझने के लिए हमें क्या करना होगा, पहले कोल्ड वॉर को समझना होगा। क्यों? क्योंकि कोल्ड वॉर का एंड he दर्शाता है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स को। आया समझ में? तो कोल्ड वॉर क्या था वो सारी चीजें समझना, और इसीलिए पहला चैप्टर आपका जो है वो कोल्ड वॉर से स्टार्ट होता है। कोल्ड वॉर और कोल्ड वॉर कैसे खत्म होता है देखोगे तो बुक का सेकंड चैप्टर वो आपको बताएगा, ठीक, फाइन। तो therefore understanding cold war is very important. So I hope you you got an idea and basic idea about what is the story line of this chapter, ठीक है। अब जैसे अगर हम देखें तो यहां से वर्ल्ड वॉर टू जो है हमारा खत्म हो रहा है। ये दोनों इमेजेस को देखो आप अच्छे से, दोनों इमेजेस को देखोगे तो the end of second world war led to the rise of two major centers of power. Two pictures above symbolizes the victory of US and USSR in Second World War. अब सेकंड वर्ल्ड वॉर में कौन जीता, तो मैंने आपको बताया कि टीम्स थी, तो हिटलर वाली टीम हार गई है, ठीक है, जो एक्सिस पावर है वो हार गई है, तो अलाइज पावर जो जीती है, तो उन अलाइज पावर में भी क्या होता है, जैसे अगर आप देखोगे तो जापान में अमेरिकन सोल्जर्स ने अपना झंडा लहरा दिया कि हाँ हम जीत गए हैं। और उसी तरह से जैसे अगर आप देखोगे तो जो यूएसएसआर की फोर्सेस थी, यूएसएसआर की फोर्सेस कहां तक आ गई थी पता है? बर्लिन तक। अब बर्लिन कहां है, थोड़ा सा कंटेक्स्ट समझना चीजों को। देखो यूएसए ने अपना झंडा जापान में लहरा दिया, वो अलग थे, यूएसए एक मेजर पावर की तरह इमर्ज होकर आया। और वहीं पे अगर आप जैसे देखोगे तो यूएसएसआर जो है, ठीक है, यूएसएसआर जो है, तो ये यूएसएसआर है। अब यूएसएसआर में जैसे अगर आप देखेंगे तो यूएसएसआर की बॉर्डर्स लगी हुई थी किसके साथ में? जर्मनी के साथ में। तो अब क्या होता है कि एग्रेसिव होता है हिटलर, वो यूएसएसआर पे अटैक करता है, यूएसएसआर रिटेलिएट करता है। और वर्ल्ड वॉर टू के एंड होते होते क्या होता है कि जो यूएसएसआर की फोर्सेस थी ना, वो जर्मनी के कैपिटल में, जर्मनी का कैपिटल मतलब बर्लिन, ठीक है, तो जर्मनी के कैपिटल बर्लिन में, बर्लिन की जो उनकी पार्लियामेंट थी, ठीक है, पार्लियामेंट के ऊपर यूएसएसआर के सोल्जर्स अपना झंडा लहराते हैं। यूएसएसआर का कम्युनिस्ट फ्लैग जो है वो लहरा लहरा रहा होता है यहाँ पे। देखिए ऑब्जर्व करना, ठीक है, ये जो आप फ्लैग देख रहे हो तो ये यूएसएसआर का कम्युनिस्ट फ्लैग जो है वो कहां लहरा रहे हैं? रिस्टैग के ऊपर। तो Soviet soldiers raising the USSR flag on the Reichstag building in Berlin, Germany in May 1945। तो अब ये क्या दर्शाती है? दोनों इमेजेस दर्शाते कि हाँ वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गया है, जो नाजी फोर्सेस थी, हिटलर की फोर्सेस थी, वो हार गई है, लेकिन अब जो दो सुपर पावर्स इमर्ज हुए हमारे सामने, वो दो सुपर पावर्स कौन कौन से हैं? कंटेक्स्ट समझ में आया? तो अब उस हिसाब से अगर जैसे देखें हम, तो उस हिसाब से जैसे देखें तो थीम क्या चैप्टर की, हाँ ये जो दो सुपर पावर का डोमिनेंस था यूएसए और यूएसएसआर का, उनके बीच में जो राइवलरी थी, उनके बीच में जो कंफ्लिक्ट था, ठीक है, जो एक कह सकते हैं फुल फ्लेजेड वॉर में कभी एस्केलेट नहीं हुआ है। आप जैसे देखोगे तो यूएसएसआर और यूएसए दोनों की सोल्जर्स आपस में आमने सामने नहीं लड़े, ठीक है, लेकिन उनके बीच में जो टेंशन डेवलप हुआ रहा, ठीक है, 1945 से 1989 तक, वो पूरा टाइम पीरियड कोल्ड वॉर था, ठीक है, वो पूरा टाइम पीरियड कोल्ड वॉर था। तो उस कोल्ड वॉर को ही इस पूरे के पूरे चैप्टर में बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है। फिर मैंने क्या बताया कि चैप्टर का नाम cold war and the non align movement है, तो वो जो दूसरा पार्ट है चैप्टर का नॉन अलाइन मूवमेंट, वो क्या दर्शाता है? देखो नॉन अलाइन मूवमेंट को अगर समझोगे आप तो non align movement NAM properly commonly known as NAM, ठीक है, तो एनएम अब नैम बोल के चलेंगे हम उसको। NAM as a challenge to the dominance of two super powers and describes the attempt by the non align countries to establish a new international economic order. अब जैसे अगर आप देखोगे तो ये जो नैम है, नॉन अलाइन मूवमेंट है, ये क्या है? It is an attempt by whom? By the third world countries. तो मैंने आपको बताया कि जैसे 1945 में जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर है वो तो खत्म हो जाएगा, लेकिन उसके बाद में जो देश आजाद होंगे तो उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज हमेशा ये आता था कि आप इधर की टीम में या उधर की टीम में बताओ, ठीक है। तो वहां पे आप जैसे एक जिस भी आप टीम में जाओगे तो अपोजिट टीम आपकी दुश्मन बन जाएगी ऑटोमेटिकली। तो उसके चलते क्या, उसके चलते थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के सामने एक बड़ा चैलेंज था कि हम किधर को जाएं, हम किधर को जाएं। तो उन्होंने क्या किया, थर्ड वर्ल्ड कंट्री ने एक अपना अलग ही कह सकते हैं रास्ता बनाया जो था नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, और उसी के बारे में क्या है ये चैप्टर आपको बताएगा आगे जैसे आप देखेंगे तो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में इंडिया भी प्रोमिनेंट है। और एक फिर फिर अगली चीज जैसे क्या है, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जो अटेम्प्ट था किसके द्वारा, नॉन अलाइन कंट्रीज के द्वारा, उसके बारे में भी हम जानेंगे, ठीक है। इंडिया जो है, इंडिया और उसका रोल क्या रहा नॉन अलाइन मूवमेंट में, ये भी हम समझेंगे। तो I hope you got the context and basic idea about the chapter. So this was the basic Idea, this was the theme of the chapter, इसमें कोई एडिशनल टॉपिक्स ऐड नहीं हुए एज सच, ठीक है। अगर इस चैप्टर को आप समझोगे तो what we are going to study in this chapter, तो ये सारी थीम्स हैं जो हम टॉपिक्स हैं वन बाय वन करके पढ़ेंगे और पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले जैसे देखिए हम तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बारे में पढ़ेंगे। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस जो है तो वो दर्शाती है कि कोल्ड वॉर क्या है, ये, ये हम Next Video में पढ़ेंगे। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस ये दर्शाती है कि कैसे कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में सिचुएशन जो है वो टेंस्ड हो चुकी थी। जो मैं आपसे कह रहा हूं ना कि यूएसए और यूएसएसआर आमने सामने से नहीं लड़ेंगे, लेकिन प्रॉक्सी वार्स चल रही होगी, ठीक है, प्रॉक्सी वार्स चल रही होगी, अलाइज को आपस में लड़ा दिया जाएगा, एक दूसरे को डराने की कोशिश की जाएगी। तो उसका एक क्लासिकल एग्जाम्पल है क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। और अच्छा देखो एक चीज और बताता हूं मैं, बताए कि क्यों आ, एक और वॉर जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकता था पूरा का पूरा वर्ल्ड। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो एंड हुआ था, जिस तरह से एंड हुआ था कि हिरोशिमा नागासाकी पे बम गिरा दिए गए, किसके द्वारा, इसके बारे में और पढ़ेंगे हम डिटेल में, तो यूएसए के द्वारा। तो वो ये दर्शाते हैं कि भैया इतना डिस्ट्रक्शन हो सकता है एटम बम से, ठीक है, जो न्यूक्लियर वेपन क्रिएट कर लिए किए जा चुके थे यूएसए के द्वारा। तो उसका इंपैक्ट यह था कि अगर और वार होती है आगे तो वो एक तरह से टोटल वॉर होगी, ठीक है। और यही बहुत सारे जैसे एक्सपर्ट्स जो है कहते हैं कि third world war is not at all an option. क्यों? क्योंकि थर्ड वर्ल्ड वॉर अगर होता है तो दुनिया ही नहीं रहेगी। वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन इस लेवल तक तैयार कर चुके हैं। तो हम यही देखते हैं, इसी कारण से क्या war escalate full full fledged war में एस्केलेट कभी नहीं हो पाती है कोल्ड वॉर, लेकिन एक टेंशन बना रहता है, तो उसी टेंशन को यहाँ पे समझाया गया क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के थ्रू, ठीक है। What is the cold war, तो ये जो मैंने आपको अभी समझा दिया पूरा, तो इसको बुक के कंटेक्स्ट में समझ लेंगे क्योंकि टॉपिक है। तो the emergence of two power blocks, तो टू पावर ब्लॉक्स में जैसे हम क्या देखेंगे यहाँ पे कि यूएसए यूएसएसआर जो अलग अलग पावर ब्लॉक्स इमर्ज होती है, ठीक है, वो जो अलग अलग पावर ब्लॉक्स इमर्ज होती है वो अपने अपनी ग्रुपिंग्स बनाती है। तो वॉर्सो पैक्ट के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है, नाटो के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, सीटो सेंटो के बारे में पढ़ेंगे। फिर अगली चीज क्या है, Arenas ऑफ कोल्ड वॉर। तो अब ये कोल्ड वॉर जो था, तो कोल्ड वॉर सिर्फ मिलिट्री कह सकते हो कि ऐसा नहीं कि मिलिट्री एग्रेशन दिखा रही है दोनों देश, उसके साथ साथ में आइडियोलॉजिकल आइडियोलॉजिकल कह सकते हैं वॉरफेयर भी था। एक कैपिटलिज्म को दर्शाता है, दूसरा सोशलिज्म को दर्शाता है, ठीक है। तो मल्टीपल फ्रंट्स पे क्या है, वॉर लाइक सिचुएशन डेवलप हो चुकी थी। पार्टनर बनाने में लगे हुए थे सब कि भैया हमारी टीम में आओ, आप हमारी टीम में आओ, ठीक है। तो वो वाला पॉइंट हो जाएगा arena of the cold war में। The cold war timeline, अब ये चीज जो है देखो, हो सकता है स्कूल्स में आपको ये ना पढ़ाया जाए, कोल्ड वॉर टाइमलाइन हो गया, आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज हो गया, लेकिन मैं इस पर्सपेक्टिव से पढ़ा रहा हूं कि अब स्टार्टिंग से आप सेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो आप हर चीज को नॉलेज तो ले लो जितना ले सकते हो, ठीक है। फिर आपका एग्जाम में जितना आ रहा है आप उस चीज को बार बार रिवाइज करना पड़ना, लेकिन आपको एक स्टोरी लाइन के फॉर्मेट में बहुत सारी चीजें बताऊंगा, चैप्टर की हर चीज बताऊंगा, ठीक है। तो उस तरह से हम कोल्ड वॉर टाइमलाइन को समझेंगे। इसमें बहुत सारे इवेंट्स हैं जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स को, वर्ल्ड पॉलिटिक्स का आपको एक आइडिया दे देंगे, ठीक है। तो इन्हें डिस्कस करेंगे हम। Challenge to bipolarity, अब देखो ये क्या हो गया, कोल्ड वॉर एरा वाला पार्ट हो गया चैप्टर का। अब ये बाइपोलैरिटी, बाइपोलैरिटी मतलब क्या है कि वर्ल्ड जो है दो पोल्स में डिवाइड हो गया है, ठीक है। तो उस दो पोल को कौन चैलेंज करता है? तीसरा पोल। तीसरा पोल कैसे निकल के आ गया? तो जो नॉन अलाइन कंट्रीज है उनके बारे में पढ़ेंगे, कैसे नॉन अलाइन कंट्रीज ने अपनी ग्रुप्स बनाई, ठीक है। तो Founder figures of NAM, तो चैलेंजेस टू बाइपोलैरिटी में नाम के बारे में ही बताया गया। तो नाम, ये जो नॉन अलाइन मूवमेंट था किसने स्टार्ट किया था? तो हमारे एक लीडर थे जवाहरलाल नेहरू, और भी लीडर्स थे, तो उनके बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है। Founders, founder, founders figures of NAM के बारे में। फिर न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर में हम देखेंगे कि कैसे नाम जो है तो वो क्या करना चाह रहा था, वो आ, अब देखो ये सारी कंट्रीज जो है वो आज़ाद हुई थी, ठीक है, ये समझना अच्छे से। ये सारी कंट्रीज जो थी, जो आ, नाम कंट्रीज थी, ये अभी अभी आज़ाद हुई थी, सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद आज़ाद हुई थी। तो इनको अपनी इकोनॉमी के बारे में भी सोचना था, तो उन्होंने अपनी ग्रुप, अपने ग्रुप को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक अटेम्प्ट किया न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर का। कितना सक्सेसफुल रहा कितना नहीं रहा, इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। India and the cold war, अब मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, इससे पहला वाला जो वीडियो था उसमें समझाया था जब ओवरव्यू दिया था पूरी बुक का, कि आप हर चैप्टर को इंडियन कंटेक्स्ट में जरूर देखना कि जो कोल्ड वॉर हो रहा था तो वर्ल्ड वाइड कोल्ड वॉर वाली सिचुएशन डेवलप थी, उसमें इंडिया का क्या रोल था, इंडिया की क्या पोजीशन थी, क्या इंडिया ने सच में कोल्ड वॉर में एक नॉन अलाइन कंट्री का रोल प्ले करा था, क्या इंडिया ने नहीं किया था, नहीं किया तो क्यों नहीं किया था, और वो सारी डिबेट्स जो है वो आप इस टॉपिक में पढ़ोगे। और लास्ट में, ठीक है, लास्ट में जो एक एडिशनल टॉपिक है, मतलब additional topic in the sense कि बुक में जो आपको एक एक्स्ट्रा मटेरियल दिया बुक में, बुक के अंदर जो नई चीजें पढ़ने वाली, वो क्या है, आर्म्स, आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज के बारे में। मतलब दोनों ही जो ब्लॉक्स थे ना, उन्हें समझ में आ रहा था कि यार अब लड़ाई हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो दुश्मनी जरूर थी, लेकिन दुश्मनी भी ऐसी थी कि दोनों एक दूसरे के हथियारों को कम करना चाहते थे, क्योंकि इतने ज्यादा हथियार बना लिए गए थे। तो कुछ ट्रीटीज साइन होती उस समय पे, ठीक है, START one, START two, SALT one, SALT two, non proliferation treaties, तो इनके बारे में पढ़ेंगे जो कि कॉम्पिटिटिव्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीजें आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगी। कॉम्पैक्ट चैप्टर है, मजेदार, ठीक है। तो Next Video से हम क्या करेंगे, Next Video से हम स्टार्ट करेंगे Cuban missile crisis के साथ में, Cuban missile crisis के साथ में। Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Cuban missile crisis के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था, चैप्टर की पूरी थीम समझा दी थी कि किस कंटेक्स्ट में हमें इस चैप्टर को पढ़ना है, the cold war era. अब देखो, मैंने आपको इतनी चीजें बता चुका हूं पिछले वीडियो में कि कोल्ड वॉर में क्या है, राइवलरी है किसके बीच में। कोल्ड वॉर जो है तो कोल्ड वॉर हॉट वॉर नहीं है, मतलब कोई डायरेक्ट वॉर नहीं हो रही है, लेकिन एक वॉर लाइक सिचुएशन डेवलप हुआ है यूएसए के बीच में और यूएसएसआर के बीच में। तो ये वॉर लाइक सिचुएशन कैसे डेवलप हुए था, उसका सबसे अच्छा एग्जांपल आपको क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के थ्रू समझ में आता है। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस आपको एक तरह से बताएगा कि कोल्ड वॉर पीरियड में किस तरह से टेंशन जो है वो हाई थे, बहुत ज्यादा हाई थे, ठीक है। अगर हम यहाँ पे समझें चीजों को तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, ठीक है, सिंपल से स्टार्ट करते हैं। तो क्यूबन मतलब क्या हो गया, क्यूबा, क्यूबा और क्यूबा के बाद में क्या मिसाइल, तो यहाँ पे मिसाइल मतलब न्यूक्लियर मिसाइल्स की बात की जा रही है। और क्यू, क्यूबन मतलब क्यूबा में ये न्यूक्लियर मिसाइल्स को लेकर जो टेंशन डेवलप हुई है उसकी बात की जा रही है। क्यूबा कहाँ है, अगर आप जैसे देखोगे ना तो यूएसए है, यूएसए के पास में यहाँ है क्यूबा, ठीक है। क्यूबा एक छोटा सा कंट्री है। क्यूबा को अगर जैसे आप देखोगे तो earlier it was known as the sugar bowl of the world, बहुत ज्यादा शुगर प्रोड्यूस होता था, शुगर इंडस्ट्री थी। अब उसकी जो पोजीशन है ब्राजील ने ले ली है, ठीक है, तो ये चीज भी ध्यान रखना। वापस इंटरनेशनल रिलेशन पे आते हैं, तो यहाँ क्या हो रहा है कि क्यूबा जो है ना, क्यूबा में मिसाइल क्राइसिस होते हैं। क्यों सर? चलो सिंपल करें चीजों को। तो देखो ये जो टाइम पीरियड है क्या है, अप्रैल 1961। तो 1961 1962 जो है ये ऐसे टाइम पीरियड थे जिस समय पे टेंशंस बहुत ज्यादा बढ़ गए थे यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। टेंशंस क्यों बढ़े थे वो मैं थोड़ा सा एक बैकग्राउंड आपको समझा देता हूं। 1945 के बाद में जैसे वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गया, दोनों ही देशों के बीच में ड्रिफ्ट बढ़ती चले गई, यूएसएसआर के बीच में भी यूएसए के बीच में भी। ड्रिफ्ट कैसे बढ़ते चले गए दोनों के बीच में, तो आप यहां पे समझना कि दोनों ही देश क्या करने लगे, हथियार बनाने लगे, ठीक है। आई गेस 1949, ठीक है, प्लीज चेक the year. तो 1949 तक क्या है, यूएसएसआर ने भी न्यूक्लियर वेपन बना लिए थे और न्यूक्लियर वेपन 1949 तक यूएसएसआर ने बनाए थे और यूएसए के पास बहुत सारे बना के रखे थे यूएसए ने। यूएसए ने अगले और कुछ सालों में शायद 1952 में क्या बना लिया, हाइड्रोजन बॉम्ब वगैरह बना लिए। यूएसएसआर को ऐसा लगा हम पीछे रह गए, इन्होंने भी बम बनाए। तो एक तरह से क्या है कि लोग जैसे बोलते हैं ना कि कुछ अच्छी चीजें इकट्ठी करते हैं हम ताकि हमारा मतलब डेवलपमेंट हो, ये हो, सारी चीजें हैं। यहाँ बम बन रहे थे खूब ज्यादा, ठीक है। तो न्यूक्लियर वेपन्स बन रहे हैं, हाइड्रोजन बम्स बन रहे हैं, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन बन रहे हैं। तो दोनों ही देशों के बीच में क्या है, टेंशन इस तरह से बढ़ता चले जा रहा था, ठीक है। तो वॉर नहीं हो रही थी लेकिन वॉर लाइक सिचुएशन डेवलप थी पूरी, फाइन। अब उस बीच में क्या होता है, उस बीच में जैसे अगर आप देखोगे ना तो अप्रैल 1961 आते आते एक सिचुएशन, मतलब एक सिचुएशन ऐसे बिगड़ती है कि जो यूएसएसआर के लीडर्स थे, ठीक है, यूएसएसआर के लीडर्स जो थे तो they were worried that the United States of America USA would invade communist ruled Cuba and overthrow Fidel Castro. Fidel Castro, ठीक है, a big name Fidel Castro. अगर आप थोड़ा सा जैसे जो कॉम्पिटिटिव की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अगर रिसेंट अगर आप न्यूज़ में हो तो शायद 2016-17 में फिडल कास्ट्रो की डेथ हुई है। तो देख लो उस समय का इंसान है और उस समय कोई बच्चा नहीं था फिडल कास्ट्रो। 1961 में he was mature, he was leader of the Cuba, ठीक है। अब क्या हो रहा है ना, तो कहानी में आपको यहां बता रहा हूं कि यूएसएसआर के लीडर्स को यह चिंता थी कि क्यूबा के ऊपर यूएसए हमला कर देगा। सवाल आता है ऐसा क्यों? अब सबसे पहले ये समझो कि क्यूबा जो है तो क्यूबा की पोजीशन कहां है, यूएसए के पास में है, लेकिन क्यूबा दोस्त किसका था, यूएसएसआर का। दोस्त क्यों था? दोस्त इसलिए था, तो मैंने आपको बताया कि ये जो राइवलरी थी ना यूएसए के बीच में, यूएसएसआर के बीच में, ये सिर्फ हथियारों को लेकर, पैसे को लेकर, बैलेंस ऑफ पावर को लेकर नहीं थी। ये राइवलरी जो थी ये मतलब पूरा का पूरा गेम आइडियोलॉजिकल राइवलरी का था, ठीक है। तो एक सोशलिज्म कम्युनिज्म को दर्शाता है यूएसएसआर और यूएसए कैपिटलिज्म को दर्शाता है, ठीक है। तो सोच को लेकर लड़ाई थी पूरी की पूरी, ठीक है, आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट्स थे। अब क्या होता है तो क्यूबा जो है ना, क्यूबा एक कम्युनिस्ट कंट्री था, डिक्लेयर हो चुका था। मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूं, यहाँ पे जो वाई लिखा है उसका समझना कि एक जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो ही is Fidel Castro, ठीक है, फिडल कास्ट्रो, फिडल कास्ट्रो ने पावर अपने हाथ में ली थी 59 में, ठीक है, 59 में पावर अपने हाथ में ली थी, 59 में अपने हाथ में पावर ली थी। और फिडल कास्ट्रो के पास जब पावर आती है ना, तो फिडल कास्ट्रो के पास में पावर कहां से आती है, तो 1959 के पहले तक क्यूबा पे कौन रूल कर रहा था? बटिस्टा, डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाला नहीं, ठीक है। बटिस्टा कौन था? तो बटिस्टा एक अमेरिकन बैक्ड डिक्टेटर था, मतलब अमेरिका के सपोर्ट सपोर्ट से क्यूबा के ऊपर डिक्टेटरशिप जमा के रखी थी बटिस्टा ने। अब बटिस्टा को ओवरथ्रो करता है Fidel Castro, Fidel Castro power अपने पास ले लेता है, फिडल कास्ट्रो अपने पास पावर ले लेता, बुरा किसको लगेगा? पूरी कहानी समझो। अमेरिका का दोस्त था बटिस्टा, चाहे डिक्टेटर था क्यूबा का, लेकिन वो करप्ट था, समस्याएं थी, तो फिडल कास्ट्रो ने अपने कुछ लोगों को लेकर कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन लाया। जैसा रशिया में यूएसएसआर में रेवोल्यूशन आया ना, वैसा रेवोल्यूशन लाया और बटिस्टा को हटा दिया अपनी जगह से। अब मिर्ची लगी किसको सबसे ज्यादा? यूएसए को। तो यूएसए ने यूएसए ने क्या कर दिया, ये यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट लिखा है ना ncert में आपकी, यूएसए ने अप्रैल 1961 के आसपास क्या है, प्रयास करना स्टार्ट कर दिया। किस चीज का प्रयास करना स्टार्ट कर दिया कि फिडल कास्ट्रो को हटाया जाए। समझ में आ रही है कहानी? देखो बैकग्राउंड कितना जबरदस्त है। और इनफैक्ट आप जैसे देखोगे तो पिग्स ऑफ बे करके एक जगह है, ठीक है, नहीं बे ऑफ पिग्स करके, ठीक है, बे ऑफ पिग्स यहाँ पे मतलब ऐसे सुअर वुअर नहीं मिलते, लेकिन बे ऑफ पिग्स करके अगर आप समझोगे ना तो जैसे क्यूबा है, किधर गया क्यूबा, ये रहा क्यूबा, तो क्यूबा में यहाँ पे एक जगह है बे ऑफ पिग्स। तो battle of Bay of Pigs में क्या होता है कि यूएसए की जो फोर्सेस थी ना, यूएसए की फोर्सेस यहां पहुंच गई थी और फिडल कास्ट्रो ने लेकिन सक्सेसफुली क्या कर दिया, कम हथियारों के बावजूद भी यूएसए की फोर्सेस को हरा दिया था। यूएसएसआर ने उस चीज को अप्रिशिएट किया, फिडल कास्ट्रो ने अनाउंस कर दिया क्या कि आज से ये जो मैं एक मार्क्सिस्ट हूं, मतलब कार्ल मार्क्स का फॉलोवर हूं, रशिया की जो आइडियोलॉजी, कम्युनिज्म, सोशलिज्म, इनमें डिफरेंसेस होता है, लेकिन अभी आप समझ के चलो एक जैसी, ठीक है। तो क्यूबा जो है वो एक सोशलिस्ट कंट्री होने वाला है आगे से रह के, और हम किसके अलाय बन गए हैं, हम रशिया के, यूएसएसआर के अलाय बन गए। कहानी समझ में आई यहां तक, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड था। अब क्या हुआ कि अब यूएसए ने इसी तरह से, यूएसए प्रयास कर रहा था कि फिडल कास्ट्रो को क्या किया जाए, फिडल कास्ट्रो को वहां से ओवरथ्रो किया जाए, और इस चीज से चिंतित कौन था, इस चीज से चिंतित था यूएसएसआर। इतना बैकग्राउंड समझ में आया, वाई समझ में आ गया, ठीक है। तो Cuba was an ally of Soviet and received both diplomatic and financial aid from it, ठीक। अब निकिता क्रुशेव, अब निकिता शब्द लिखा है तो ये निकिता में आप कंफ्यूज मत होना, ही इज अ मेल, ठीक है। तो निकिता क्रुशेव कौन था ये भी समझ लो। निकिता क्रुशेव की अगर हम बात करें तो जैसे आप देखेंगे कि यूएसएसआर के लीडर्स थे अलग अलग, कौन कौन थे अलग अलग लीडर्स, तो आप देखोगे कि हाँ जब यूएसएसआर में रेवोल्यूशन आया था, रशिया में रशियन रेवोल्यूशन आया था, तो व्लादिमीर लेनिन के टाइम पे रेवोल्यूशन आया, उसके बाद में जोसेफ स्टालिन ने अपनी कुर्सी संभाली, ठीक है। अब स्टालिन के बाद में जो लीडर आता है, जो यूएसएसआर का लीडर बनता है, ठीक है, वो कौन था? निकिता क्रुश्चेव, ठीक। तो अब निकिता क्रुश्चेव जो है, तो निकिता क्रुश्चेव ने मदद के लिए हाथ बढ़ाया क्यूबा की तरफ। Nikita Khrushchev the leader of Soviet Union decided to convert Cuba into the Russian base. अब यहां पे चीजों को समझना है। यूएसएसआर को चिंता थी कि कहीं वो फिदल कास्ट्रो को हरा ना दे यूएसए, ठीक है, और क्यों वो मैंने आपको समझा दिया, पूरा बैकग्राउंड समझा दिया। और सिंपल आपको क्या लिखना है एग्जाम में, आपको इतना ही लिखना है बस कि Cuba was the ally of Soviet Union and received both diplomatic and financial aid from it, ठीक है, and therefore USSR was worried about the situation taking place, about about the events taking place near Cuba, ठीक है, जो यूएसए कर रहा था हरकतें। तो उसी उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए यूएसएसआर ने, निकिता क्रुश्चेव ने क्या डिसाइड किया कि हम क्यूबा को एक बेस बना देंगे हमारा, ठीक है, क्यूबा को बेस बना देंगे। देखो क्यूबा को बेस बनाना इसलिए नहीं था, मतलब ऐसे दिखाएंगे फिदल कास्ट्रो को बोलेंगे कि आओ तुम हमारे दोस्त हो, हम तुम्हारी मदद करेंगे, हम तुम्हारे को वेपन्स पहुंचाते हैं, तो वो भी खुश। दूसरी चीज क्या है कि जब यहां क्यूबा में वेपन रख देगी अगर रशिया, यूएसएसआर मतलब, ठीक है, तो क्यूबा में अगर यूएसएसआर वेपन रख देगा तो वो वेपन कहां पहुंचेंगे सीधे, वो वेपन पहुंचेंगे सीधे यूनाइटेड स्टेट्स में। तो आप एक तरह से यहां पे क्या कर रहे हो, यूनाइटेड स्टेट्स को डरा के रख सकते हो अगर क्यूबा में आप अपने वेपन्स रखते हो तो, और यही किया गया, ठीक है। तो इसी को Cuban missile crisis बोला बोलते हैं। और तो इन 1962, इन 1962 ही प्लेस्ड, ठीक है, Nikita Khrushchev placed nuclear missiles in Cuba. अब ये चीज ध्यान रखना है, ये न्यूक्लियर मिसाइल्स बना ली गई थी जब तक रशिया में, डेट में शायद मैं कंफ्यूज हो रहा हूं, 46 या 49 दोनों में से कुछ है, बहुत समय पहले बना ली थी। तो ये न्यूक्लियर मिसाइल्स जो बनाई थी, न्यूक्लियर मिसाइल्स को कहां प्लेस कर देता निकिता क्रुश्चेव? क्यूबा में। अब क्या होता देखो, the installation of these weapons put the US for the first time under fire from close range. Fire from close range मतलब क्या है कि हाँ भैया अब कोई भी क्या कर सकता है, यूएसए के ऊपर अगर फायर करेगा ना, और वो कितना पता है, तो nearly double the number of base और cities in the American mainland which could be threatened by the USSR. मतलब यूएसएसआर जैसे पहले अगर यूएसएसआर को आप समझोगे तो यूएसएसआर इधर कहीं होगा वर्ल्ड मैप पे, ऐसे समझेंगे तो यूएस से बहुत दूर था, ठीक है, तो इतनी दूर से हमला ज्यादा दूर तक नहीं कर सकता, मतलब यूएस के ऊपर हमला यूएसएसआर इतनी दूर से नहीं कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इस कंटेक्स्ट में समझेंगे कि जब क्यूबा में मिसाइल्स रख दी गई, क्यूबा में मिसाइल्स रख दी गई तो उसका इंपैक्ट क्या हुआ पता है? उसका इंपैक्ट यह हुआ कि अब यूएसएसआर चाहे तो क्यूबा में अपना जो बेस है उससे पहले जितनी सिटीज को नुकसान पहुंचा सकता था उससे डबल सिटीज को, उससे डबल बेसिस को नुकसान पहुंचा सकता है यूएसए के। तो यूएसए कांप गया, यूएसए मतलब यूएसए में भगदड़ मच गई एक तरह से, जैसे समझोगे कि यार ये तो बहुत पास आ गए हमारे, अब क्या होगा, ठीक है, तो अब क्या होगा, यहां तक कहानी समझ में आई है, अब क्या होगा समझते हैं यहाँ पे। तो reaction of USA over the placement of nuclear weapon in Cuba. देखो अब यहाँ पे पता है हिस्ट्री को जब आप पढ़ते हो डिटेल में तो आपको समझ में आएगा कि कुछ एडवाइसर्स ऐसे थे
यूएसए में, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि यूएसएसआर ज़्यादा मस्ती कर रहा है, हम क्या करते हैं, उस समय के प्रेसिडेंट कौन थे, जॉन एफ कैनेडी, ठीक है, यूएसए का उस समय का प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी। तो कुछ लोगों ने जॉन एफ कैनेडी को एडवाइस भी किया था कि एयर स्ट्राइक कर दो, सब मिसाइल विसाइल उड़ा दो, क्यूबा पास में ही, तो अपन यहाँ से खत्म कर देंगे। लेकिन उसका क्या, उससे इंपैक्ट क्या हो सकता था पता है, रिटेलिएट यूएसएसआर भी करता, यूएसएसआर भी रिटेलिएट करता तो शायद फिर से फुल फ्लेजेड वॉर हो जाती कोई सी। तो यूएसए का रिएक्शन क्या था वो समझना, और उस यूएसए के रिएक्शन में जॉन एफ कैनेडी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है वो भी समझना। इस चीज के लिए जॉन एफ कैनेडी को बाद में बहुत प्रेज भी किया गया कि बड़े अच्छा काम किया तुमने, ठीक। The US president John F Kennedy and his advisors were reluctant to do anything that might lead to full scale nuclear war between two countries. समझ में आ रहा था कि हमारी छोटी सी गलती क्या है, full scale nuclear war war जो है वो ब्रेकआउट हो सकती है दोनों देशों के बीच में, जो कि बहुत घातक हो सकता है ह्यूमैनिटी के लिए, ठीक है। तो but they were determined to get Khrushchev to remove the missiles and nuclear weapons from Cuba. तो अब क्या होता है, लेकिन वो उस चीज पे भी उनको डर था कि नहीं नहीं भैया मिसाइल यहाँ नहीं रखी रहना चाहिए, ठीक है, मिसाइल्स को हटाओ यहाँ से। अब क्या हो रहा है इस बीच में, आप देखो, अब यूएसएसआर को क्या डर था पता है, यूएसएसआर को डर ये था कि क्यूबा को ही कब्जा ना कर ले कहीं। तो देखो सिचुएशन सुलझती कैसे वो भी समझाता हूं मैं। ये आया समझ में, ये खुश नहीं थे कि यहाँ पे मिसाइल्स रखी रहे, क्यों? क्योंकि Kennedy Kennedy ordered American warships, ये वाई समझ में आया, मैंने आपको वाई बताया इसका कि दोनों ही पार्टी के अपने अपने रीजंस थे। यूएसएसआर ये चाहता था कि वो न्यूक्लियर मिसाइल्स क्यूबा में रखी रहे ताकि क्या है अमेरिका उसके ऊपर कब्जा ना कर ले, ठीक है। अमेरिका को डर था भैया इन्होंने किसी दिन अगर मिसाइल लॉन्च कर दी तो हमारी आधे से ज्यादा सिटी पे नुकसान हो सकता है। तो इस इस सिचुएशन में क्या होता है, इस सिचुएशन में जैसे देखोगे ना तो कोई डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन नहीं होता है। यूएसए भी थोड़ा क्या करता है, सब्र रखता है। Kennedy ordered American warships to intercept any Soviet ship heading to Cuba as a way of warning the USSR of his seriousness, ठीक है, ऑफ his seriousness. और उसी चीज को क्या कहा गया, Cuban missile crisis कहा गया। इस चीज को भी समझ लो। कैनेडी को समझ आ गई थी चीजें कि डायरेक्ट वॉर तो हम कोई लड़ नहीं सकते हैं, ठीक है, तो डायरेक्ट वॉर लड़ेंगे तो नुकसान ज्यादा होगा। तो कैनेडी ने क्या बोल दिया कि यहां पे आप देखोगे ना तो एक यूएसएसआर ब्लॉकेड करके टर्म आता है, मतलब क्यू, क्यूबा का जो ब्लॉकेड होता है यूएस ब्लॉकेड कहा जाता है, ठीक है, यूएस ब्लॉकेड कहा जाता है कहां, तो वो भी समझ लो। जैसे अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो आपको चीज समझ में आएगी, यूएस नेवल ब्लॉकेड जो है, तो क्यूबा के चारों तरफ क्या है कि यूएसए ने अपने शिप उतार दिए चारों तरफ, क्यूबा के चारों तरफ समुद्र है ना, तो वहां अपने शिप उतार दिए। ये एक्शन लिया गया था किसके द्वारा, यूएसए के द्वारा, ठीक है। तो क्यूबा के चारों तरफ क्या अपने शिप उतार दिए किसने, जॉन एफ कैनेडी ने, यूएसए ने। और उन्होंने ये बोल दिया कि हम क्या करेंगे, हम इंटरसेप्ट करेंगे कि कहां से मिसाइल वो आ रही है, शिप वगैरह आ रही है यूएसएस यूएसएसआर की, ठीक है, उन्हें चेक करके रखना है हमें। और उस चीज से मतलब उन्होंने एक ये सीरियस मैसेज भी पहुंचा दिया यूएसएसआर को कि देखो तुम अगर मिसाइल लाओगे तो हम भी चुप नहीं बैठेंगे, हमने भी हमारे जहाज जो है समुद्र में उतार दिए हैं। अब क्या होता है पता है, ncert जो नहीं बताती उसके आगे मैं आपको चीज समझाता हूँ। मैटर और एस्केलेट होता चले जाता है। डर ये हो रहा था, वर्ल्ड जो था, देखो impact of Cuban missile crisis on world. अब क्या है कि हम तो इंक्लूडेड ही नहीं थे, वर्ल्ड तो इंक्लूडेड नहीं था, ये दो मेजर पावर ब्लॉक जो थे ये आपस में भिड़ने वाले थे, भिड़े नहीं। लेकिन वर्ल्ड वाइड जो सिचुएशन थी ना, लोग ऐसे बैठे बैठे घर में डर रहे थे, क्योंकि उन्हें पता है न्यूक्लियर वेपन से अगर लड़ाइयाँ होगी तो हम पर भी इंपैक्ट होगा, ठीक है।
तो उसके चलते क्या होता है, the prospect of this clash made the whole world nervous for it would have been no ordinary war. ठीक है, कोई ऑर्डिनरी वॉर नहीं होगा अगर ऐसा ब्रेकआउट होता है कुछ। तो अल्टीमेटली इंपैक्ट हुआ क्या, ठीक है, आपके मन में भी अब एक्साइटमेंट बढ़ रहा होगा, फिर आगे क्या हुआ सर, ठीक है, तो आगे क्या होता है वो समझो। अब क्या होता है कि यूएस नेवल ब्लॉकेड हो गया, ठीक है, पूरे तरह से क्या है क्यूबा को रोक के रखा है। जो वॉरशिप्स आ रही थी, किसके आ रही थी, यूएसएसआर से जो मिसाइल लेके आ रही थी वॉरशिप्स, ठीक है। ये इशू जो है यूएन में भी जाता है उस समय पे, यू थान जो थे तो उस समय पे यूएन सेक्रेटरी थे, तो जब यूएन में यूनाइटेड नेशंस में इशू जाता है तो वहां पे फिर क्या होता है, मीटिंग्स होती है, नेगोशिएशंस होते हैं और ये तय किया जाता है, ठीक है, ये तय किया जाता है कि क्यूबा में जो है, क्यूबा से जो मिसाइल है वो हटा लेगा कौन, यूएसएसआर, और बदले में ये उधर से प्रॉमिस किया जाता है यूएसए के द्वारा कि वो क्यूबा पे कभी हमला नहीं करेगा। तो इस तरह से क्या है, नेगोशिएशंस ब्रेकडाउन होते हैं। आगे समझ में मैंने आपको स्टोरी पूरी बता दी है। तो यहां से आपको क्या सीखना है, आपको यह सीखना है कि जो हम कोल्ड वॉर की बात कर रहे हैं ना, तो कंसेप्ट समझ में आया कि आखिर कोल्ड वॉर क्या है। मतलब डायरेक्ट एंगेजमेंट नहीं देखने को मिलेगा, कोई लड़ाई झगड़े नहीं हो रहे हैं, लेकिन जो टेंशन था उस टाइम पीरियड में इतना ज्यादा डेवलप हो गया था, और ये सबसे हाई टाइम कहा जाता है, Cuban missile crisis को सबसे हाई टाइम कहा जाता है कोल्ड वॉर का। क्यों? क्योंकि इसके बाद आप जैसे देखोगे ना तो 1963 के बाद से क्या होता है पता है, फिर दोनों देशों को समझ में आ गया कि अगर गलती से भी किसी ने बटन भी दबा दी मिसाइल की तो बहुत नुकसान। तो अब आपको देखने को मिलेगा कि न्यूक्लियर वेपन को लेकर कुछ कुछ ट्रीटीज साइन होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो न्यूक्लियर जो Cuban missile crisis है वो यहाँ पे थोड़ा खत्म हो, हो, होते उससे लगते हैं। तो अल्टीमेटली अब आपको क्या सीखना है, आपको ये सीखना है कि ये जो कंसेप्ट ऑफ कोल्ड वॉर है वो इस एग्जाम्पल के थ्रू समझाया गया है, ठीक है। तो the Cuban missile crisis was a high point of what came to be known as cold war. Fine. The cold war referred to the competition, the tensions and the series of confrontations between United States and Soviet Union backed by their respective allies, ठीक है। तो सिर्फ यूएसए और यूएसएसआर अलग मतलब आमने सामने नहीं थे, बैक्ड बाय their allies मतलब दोनों ने अपनी अपनी टीम भी तैयार कर ली थी, बस ये है कि वो लड़ाई हुई नहीं, फुल फ्लेजेड वॉर हुआ नहीं, वही चीज बताई गई है यहाँ पे, ठीक है। Fortunately however it never escalated into a hot war, hot war नहीं हुआ, that is full scale war between these two powers. अगर वो होता तो क्या होता, हम पढ़ाने के लिए नहीं होते हैं, ठीक है, ये हो गया। फिर क्या है, there were wars in various regions with the two powers, with the two powers and their allies involved in warfare and in supporting regional allies, but at least the war avoided another global war. तो अब देखो कोल्ड वॉर का टाइम पीरियड जो रहा ना पूरा, वो 45 से अगर जैसे हम देखें यहाँ तक ले आओ आप 89 तक, तो वॉर्स तो हुई थी। मैंने जैसे आपको बताया ना कि ये जो कोल्ड वॉर का सिचुएशन है पूरा अलाइज के बीच में भी एक तरह से टसल था। तो कोरिया में जैसे आप देखोगे टेंशन डेवलप होता है, कोरियन वॉर, वियतनाम में समस्याएं आती है, वियतनाम में आप वॉर देखोगे, ठीक है, तो अफगानिस्तान में फोर्सेज उतर जाती है। तो रीजनल लेवल पे क्या होता है, लड़ाइयां होती है चुटपुट चुटपुट, ठीक है, लेकिन यूएसए यूएसएसआर नहीं लड़ते हैं। और इसको अगर ब्रॉड सेंस में देखोगे तो कोई ग्लोबल वॉर नहीं होती है, और ये आ, क्या कह सकते हैं कि we are fortunate for this, ठीक है। तो this was all about the Cuban missile crisis. I hope आपको क्यूबन मिसाइल क्राइसिस का कंटेक्स्ट समझ में आया। अब उस क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से आप कोल्ड वॉर को समझ पा रहे हैं बहुत अच्छी तरीके से, ठीक है। तो the cold war was not simply a matter of power rivalry. और कोल्ड वॉर में जैसे जो स्टार्टिंग से बता रहा हूं कि सिर्फ पावर राइवलरी नहीं है, बैलेंस ऑफ पावर को लेकर लड़ाई नहीं थी, ठीक है। They were accompanied by real ideological conflict as well, ठीक है। तो रियल आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट देखने को मिलेंगे आपको, और वो जो आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट है वो कहीं ना कहीं वे ऑफ लाइफ इन सारी चीजों को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो जैसे यूएसए और यूएसए के अलायंस जो थे वो किस आइडियोलॉजी को रिप्रेजेंट करते थे? They represented the ideology of liberal democracy and capitalism, ठीक है, लिबरल डेमोक्रेसी, कैपिटलिज्म, इन सारी चीजों को। और इसके ठीक अपोजिट में देखोगे, अब हायर क्लासेस में जैसे Political Science लिया तो यही पढ़ोगे ना, तो अब आगे जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि आइडियोलॉजी जो है तो आइडियोलॉजी इस मैनर में चलती है, ठीक है, कि एक लेफ्ट है तो एक राइट है, ठीक है, हॉर्सशू शेप्ड आइडियोलॉजी का कंसेप्ट जो होता है। तो यहां पे आप देखोगे तो डेमोक्रेसी, लिबरल डेमोक्रेसी, लिबरलिज्म और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या कम्युनिज्म, ये एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है, एक दूसरे के अपोजिट है। तो अब क्योंकि एक दूसरे के आइडियोलॉजिकली अपोजिट है तो वो जंग के मैदान में आमने सामने ही खड़े होंगे, ठीक। तो यूएसए मतलब जो सोवियत यूनियन है, यूएसएसआर है, और उसके जो अलायंस थे तो they was committed to the ideology of socialism and communism. तो इस तरह से कोल्ड वॉर का जो टाइम पीरियड था वो सिर्फ मिलिट्री कह सकते हैं मिलिट्री प्रॉब्लम्स को लेके नहीं था, वो सिर्फ वॉर या फिर डायरेक्ट कन्फ्रंटेशंस को लेके नहीं था, उसकी बेसिस अगर समझोगे तो वो आइडियोलॉजिकल कन्फ्रंटेशंस को लेके था, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस को लेके था। तो I hope आपको एक अच्छा कंटेक्स्ट मिल गया है, ठीक है। आप जैसे अगर आप यहाँ देखोगे तो आपको समझ में आएगा, खत्म ही नहीं हो रहा है, ठीक है। आप जैसे अगर यहाँ देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये जो यूएस है, ठीक है, यूएस वाला जो अलायंस है तो उसके कौन कौन दोस्त हो गए, ये सारा हो गया। ग्रीन कलर जो है तो green colour third world countries को दर्शाता है, बेचारे यूरोपियन कॉलोनीज जो अभी भी किसके कब्जे में थी, यूरोप के कंट्रीज के, ठीक है। तो आधा जो वेस्टर्न यूरोप था ना, ये वेस्टर्न यूरोप, ये वेस्टर्न यूरोप यूएसए के साथ वाला पार्ट था, मतलब ये ये लिबरल डेमोक्रेसीज हो गई, ये लिबरल डेमोक्रेसीज के साथ साथ में आ, क्या क्या समझेंगे आप इसको, कैपिटलिज्म आइडियोलॉजी को दर्शाता है ये पार्ट, ठीक। और वहीं पे ये जो रेड कलर दिख रहा है कम्युनिस्ट का, ठीक है, तो रेड कलर किस चीज को दर्शाता है, ये यूएसएसआर की ग्रुपिंग को दर्शाता है, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, इन आइडियोलॉजीज को दर्शाता है, ठीक। हम किधर हैं, तो हम न्यूट्रल हैं। ये जो ग्रे कलर में दिख रहा है ये किधर है, ये न्यूट्रल लोग हैं। अब इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे आगे जब हम NAM के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो with this we come to an end of our topic. I hope you enjoyed Cuban missile crisis, आपको बहुत कुछ जानने को मिला क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बारे में। तो अब Next Video से हम टॉपिक को और कंटिन्यू करते हैं किस तरह से कि what is cold war. Cold war को मैं ये उम्मीद करता हूं कि यहां तक कोल्ड वॉर समझ में आ गया आपको, लेकिन नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका तो what is cold war के बारे में है, कुछ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जानने को मिलेगा और कुछ इंटरेस्टिंग चीजें जानने को मिलेगी।
Magnet brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is the cold war. जी हाँ, अभी तक आपने चैप्टर में इतना जान चुके हैं कि कोल्ड वॉर आखिर क्या है, फिर भी ये टॉपिक वापस आ गया। क्यों आया है? तो इस पूरे वीडियो को देखने के बाद में आपको उसकी सिग्निफिकेंस समझ में आ जाएगी। इन शॉर्ट अगर मैं आपसे कहूं तो आपको अब कोल्ड वॉर के कोल्ड वॉर के पीरियड में जो डिबेट्स चल रही थी, वो जो सारे फैक्टर्स जो रिस्पॉन्सिबल थे कोल्ड वॉर के लिए, उन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो में जानने को मिलने वाला है। ठीक है, तो here we go, what is the cold war. देखिए, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है तो उसका नेचर जो था वो ग्लोबल था। अच्छा, वर्ल्ड वॉर को वर्ल्ड वॉर क्यों कहा जा रहा है समझना यहाँ पे, क्योंकि ये उस तरह की वॉर थी जिसमें कहीं ना कहीं वर्ल्ड वाइड इसके रिपरकशंस देखने को मिल रहे थे। इसका इंपैक्ट जो है वो वर्ल्ड वाइड हर कंट्री सफर कर रही थी। हर कंट्री सफर कैसे कर रही थी अगर आप समझेंगे चीजों को तो, अ, यूरोपियन कंट्रीज जो है बेसिकली वो एंगेज थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी। लेकिन अब क्योंकि यूरोपियन कंट्रीज की कॉलोनीज है अलग-अलग जगह, तो उनकी जहां-जहां कॉलोनीज है उन कंट्रीज ने भी सफर किया। जैसे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे हमारे सोल्जर्स लड़ रहे थे, ठीक है, हमारा कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन ब्रिटेन की साइड से हमारे सोल्जर्स लड़ रहे हैं, ठीक है, जर्मनी, जर्मन फोर्सेस के अगेंस्ट में। तो उस तरह से वर्ल्ड वॉर्स डायरेक्टली और indirectly engaged in these wars, ठीक है। तो इसी कारण इन्हें क्या कहा जाता है, वर्ल्ड वॉर कहा जाता है। अब सेकंड वर्ल्ड वॉर की अगर हम बात करें तो इसका नेचर भी उसी तरह से ग्लोबल नेचर था। ग्लोबल नेचर इस, इस कंटेक्स्ट में भी कहा जाता है, जैसे अगर आप देखोगे तो दो उस समय पे ग्रुप्स थे, कौन-कौन से, अलाइड फोर्सेस और एक्सिस पावर्स। अब अलाइड फोर्सेस और एक्सिस पावर्स की जब हम बात करते हैं तो अलाइड फोर्सेस में कौन आ जाएगा? अलाइड फोर्सेस में जैसे हम देखेंगे तो यूएस हो गया, सोवियत यूनियन हो गया, ब्रिटेन हो गया, फ्रांस हो गया। अभी आप लोगों के मन में एकदम से ऐसे डाउट आए होंगे क्या कि सर हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उसमें US versus US Soviet Union पढ़ रहे हैं, मतलब यूएस वर्सेस यूएसएसआर पढ़ रहे हो ना, यूएसएसआर को आप सोवियत यूनियन भी कहते हैं, ठीक है। तो अब जैसे अगर हम समझेंगे कि हम यूएस वर्सेस यूएसएसआर पढ़ रहे हैं तो ये दोनों एक टीम में क्यों आ गए? अभी क्या है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड में दोनों को ही सबसे बड़ा खतरा कौन लग रहा था पता है? हिटलर, अंडर दी, अ, मतलब जर्मनी अंडर दी हिटलर। तो उस कंटेक्स्ट में तब तो साथ में थे सेकंड वर्ल्ड वॉर में, सेकंड वर्ल्ड वॉर में साथ में थे, एक ही टीम में थे अलाइड फोर्सेस। तो अब होता क्या है कि 1945 में जैसे अगर आप देखोगे तो, अ, सेकंड वर्ल्ड वॉर जो है तो अगस्त 1945 तक खत्म हो जाता है और जो अलाइड फोर्सेस थे they defeated Axis powers. Axis powers में हारने वाली टीम में कौन-कौन थे? जर्मनी, इटली, जापान, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होता है, लड़ाई इस तरह से खत्म होती है। अब लड़ाई खत्म होती है तो अब देखो लड़ाई खत्म होती है, the end of second world war was also the beginning of cold war. अब यह चीज आपको एक्सप्लेन करने की इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है अब जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि अभी तक क्या है, अभी तक मल्टीपल सेंटर्स ऑफ पावर थे, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के खत्म होने के बाद में क्या है, दो सेंटर्स ऑफ पावर इमर्ज होके आते हैं, एक यूएस और दूसरा सोवियत यूनियन। आपके मन में एक डाउट यह आ सकता है क्यों सर ब्रिटेन और फ्रांस भी तो हो सकते थे, ये भी जीतने वाली टीम में थे, ये जीतने वाली टीम में जरूर थे पता है, लेकिन इनकी जीत, इनकी जीत क्यों हो पाई पता है आपको? इनकी जीत इसलिए हो पाई क्योंकि यूएस ने और यूएसएसआर ने एक हद तक इनकी मदद करी है, नहीं तो जर्मन फोर्सेस जो थी, जर्मन फोर्सेस जो थी तो वो फ्रांस की अगर हम बात करें तो फ्रांस की बात करें तो पेरिस तक पहुंच गई थी, मतलब फ्रांस को पूरी तरह खत्म कर दिया था, फ्रांस पूरी तरह हार चुका था, लेकिन फ्रांस फिर भी जीता इसलिए गया क्योंकि वो जीतने वाली टीम में था, बाकी इंडिविजुअली फ्रांस हार चुका था। ब्रिटेन की भी बुरी स्थिति होने वाली थी अगर यूएस एंट्री नहीं करता सेकंड वर्ल्ड वॉर में तो। ठीक है, कॉम्पिटिटिव्स की जो तैयारी कर रहे हैं आप लोग, कभी टाइम निकालना और सेकंड फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर को स्टडी करना, सिर्फ बहुत मजा आएगा। मतलब ऐसा लगता है कि उस पर तो मूवीज बनना चाहिए। ठीक है, डॉक्यूमेंट्रीज हैं बहुत सारी, लेकिन इसे अच्छे से पढ़ना आप। ठीक, तो उस तरह से वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, सेकंड वर्ल्ड वॉर। अब सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के साथ ही कोल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है, और यही पूरी कहानी आपको इस वीडियो में एंड तक समझ में आ जाएगी कि कैसे और क्या। ठीक है, दो मेजर पावर ब्लॉक्स जो निकल के आते हैं वो यूएस और यूएसएसआर निकल के आते हैं। फाइन, तो after the world war two there were only two powers left, ठीक है, टू पावर लेफ्ट, तो and the world would become bipolar, ठीक है, वर्ल्ड वुड बिकम बायपोलर। अब इसके बाद में क्या, जब दो ही पावर बची तो उससे वर्ल्ड बायपोलर बन जाएगा, मतलब दो मेन ऑर्गन्स के बीच में, दो मेन पावर्स के बीच में क्या है, डिवाइड हो जाएगा वर्ल्ड अब एक तरह से, एक तरफ यूएस एक तरफ यूएसएसआर, और इन्हीं के बीच में आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट्स भी थे जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया। ठीक है, तो देखो हमने Cuban missile crisis के बारे में पढ़ा, तो वो एक एग्जाम्पल है किस चीज का कि कैसे कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में टेंशन बहुत ज्यादा थी। ठीक है, hopefully cold war didn't escalated into the hot war, लेकिन वो जो टेंशंस थी, जो राइवलरी थी, वो तो अपने चरम पर थी। ठीक है, तो अब क्या होता है, the world war ended with the United States, with the United States drop two atomic bombs, ठीक है, two atomic bombs on Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki. अब ये चीज ध्यान रखना, ठीक है, और इसी पे अभी हम डिबेट समझेंगे एक। In August 1945 causing Japan to surrender. अब क्या होता है ना कि वर्ल्ड वॉर टू जो खत्म हुआ, तो वर्ल्ड वॉर टू का खत्म होना और उसी के बाद से कोल्ड वॉर स्टार्ट होना, अभी स्टेटमेंट पढ़ा था हमने, ये चीजें आपस में बहुत जुड़ी हुई है। कैसे जुड़ी हुई है देखो, अब जब सोवियत यूनियन और यूएसए साथ में आके काम कर सकते हैं, साथ में आके काम क्या कर सकते हैं कि वो एक्सिस पावर्स को हरा सकते हैं, तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद में तो उनकी दोस्ती और गहरी होना चाहिए थी, लेकिन वो वर्ल्ड वॉर टू के एंड होते होते कुछ चीजें ऐसे बिगड़ गई कि वो दोस्ती गहरी होने की जगह क्या है, उनके बीच की जो खाई है वो गहरी होते चले गई। क्या हुआ था, तो वर्ल्ड वॉर टू जो खत्म होता है ना, वर्ल्ड वॉर टू खत्म कैसे होता है कि अगस्त 1945 में हिरोशिमा नागासाकी जो सिटीज थे जापान के, ठीक है, क्योंकि जापान एक्सिस पावर में था, तो यूएसए ने उनके ऊपर बॉम्ब गिरा दिए। ठीक है, तो अब यहाँ पे जो बॉम्ब गिरा है तो ऐसा भी नहीं था कि दिवाली के पटाखे हैं, ठीक है, ये जो बॉम्ब गिरा है तो ये एटॉमिक बॉम्ब्स थे। अब क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे चीजें समझना, सबसे पहली चीज तो कि अब एक टीम में थे तो सबको सब कुछ बताना चाहिए, फ्रांस को पता था, ब्रिटेन को पता था, लेकिन यूएसएसआर को पता नहीं था कि यूएस जो है वो बॉम्ब्स ड्रॉप करने वाला है किसके ऊपर, जापान के ऊपर। अब
उसके बिना जाने क्या है इस तरह से बॉम्ब ड्रॉप कर देना और वॉर को अब्रप्टली एंड कर देना, पहली चीज, ठीक है। उसके पहले जो कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, ठीक है, एक याल्टा कॉन्फ्रेंस वगैरह जैसे कॉन्फ्रेंसेस हुई थी, उसमें तय किया गया था कि जब वॉर खत्म होगी तो यूएसएसआर को एशियन पार्ट में कुछ हिस्सा मिलेगा, जापान वगैरह की जो टेरिटरीज है वो मिलेगी, जीत जाएंगे जब, ठीक है। लेकिन अब यूएसए ने क्या सोचा कि वॉर मैं खत्म करता हूं फटाफट फटाफट और अपने हिसाब से चीजों को, अम, फिर क्या कर सकते हैं कि डिमार्केट कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि खटास यहां से आना चालू हो गई थी। सबसे पहले तो स्टेलिन जो था यूएसएसआर का लीडर, उसे पता ही नहीं था और ये बॉम्ब गिरा दिए गए, ठीक है, उसे पता ही नहीं था और बॉम्ब गिरा दिए गए। फिर दूसरी समस्या यहाँ पे ये भी थी कि, अ, बॉम्ब जो गिराए गए एटॉमिक बॉम्ब, तो वो एक सबसे बड़ा चिंता का विषय थे। क्यों? क्योंकि इससे यह क्लियर हो गया कि यूएस के पास एटॉमिक बम है और वो इतने खतरनाक हैं कि उसका डिस्ट्रक्शन हिरोशिमा नागासाकी की जो सिटीज थी उनके ऊपर देखने को मिला है, ठीक है। आप कहोगे कि अनप्रेसिडेंटेड लेवल पे उसका क्या हुआ, डिस्ट्रक्शन हुआ। और अभी एक और फैक्ट बताऊंगा तो उससे शायद आपकी आंखें ऐसी खुल जाएगी, क्या कि ये जो डिस्ट्रक्शन हुआ तो जैसे जो बॉम्ब्स थे, ठीक है, लिटिल बॉय और फैट मैन, तो हिरोशिमा पे, अ, हिरोशिमा नागासाकी जैसे दो अलग-अलग सिटीज पे बॉम्ब गिराए गए, तो हिरोशिमा पे लिटिल बॉय और नागासाकी पे फैट मैन, ये नाम दिए गए थे बॉम्ब्स को। अब ये जो बॉम्ब्स थे तो कितने किलोटन्स के थे पता है? आ, मतलब एक 5 किलोटन का, एक 12 किलोटन का, मतलब 5 किलोटन का, 12 किलोटन का, मतलब बहुत ज्यादा बड़े नहीं थे। क्यों बहुत ज्यादा बड़े नहीं थे? क्योंकि 1950 आते आते अगर आप केस को समझोगे ना, 1950 आते आते अगर आप केस को समझोगे तो इस साल तक जो स्टॉक पाइलअप करके रखा था, ठीक है, जो स्टॉक पाइलअप करके रखा था तो 5000 किलो टन पाइलअप करके रख लिया था। मतलब जो ड्रॉप किया वो तो क्या था, बस 5 किलो टन का था, और जो स्टॉक बना लिए थे 1950 आते आते वो 5000 किलो टन, 10000 किलो टन का इतना स्टॉक बना के रखा था यूएसएसआर और यूएसए ने रिस्पेक्टिवली। तो अब आप समझ सकते हो कि 1000 गुना ज्यादा डिस्ट्रक्शन किया जा सकता था। आज की बात नहीं कर रहे हैं, 1950 में बात, इतना डिस्ट्रक्शन किया जा सकता था, इतना स्टॉक्स जो थे वेपन्स के वो पाइल अप कर चुके थे। तो इसी पीरियड को जैसे हम कोल्ड वॉर कहते हैं ना, तो अच्छा है वो कोल्ड वॉर ही रहा। अगर वो हॉट वॉर में एस्केलेट हो जाता तो सोचो आपकी कितना ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता, ठीक है। खैर इस तरह से वॉर खत्म हुई है। अब वॉर खत्म होते ही मैंने आपको बताया कि कोल्ड वॉर पीरियड स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब जो कोल्ड वॉर पीरियड स्टार्ट होता है तो अब वहां पे पता है ये जो यूएस का जो एक्शन था कि यूएस ने क्या किया, हिरोशिमा नागासाकी, नागासाकी के ऊपर एटॉमिक बम्स ड्रॉप किए हैं, तो उसके पीछे के रीजंस क्या हैं, ठीक है, उसके पीछे के रीजंस क्या हैं। अब देखो यूएस के सपोर्टर्स जो थे उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट दिए कि यूएस ने जो किया सही किया। यूएस के जो क्रिटिक्स थे, मतलब जो क्रिटिसाइज कर रहे हैं यूएस के इस स्टेप को कि यूएस ने गलत किया, उनके अपने आर्ग्यूमेंट्स थे, ठीक है। उनके अपने क्या आर्ग्यूमेंट्स थे तो मैं बताता हूं। जैसे क्रिटिक्स की अगर हम बात करें, क्रिटिक्स की अगर हम बात करते हैं तो critics have argued that US knew that Japan was about to surrender and that it was unnecessary to drop the bombs, ठीक।
अब समझना यहाँ पे चीजें क्यों लिखा है। अब ऐसा ncert में कुछ भी लिख दिया तो उसके पीछे ऐसा नहीं है कि बस लिख दिया, तर्क होता है। क्या होता है ना कि जुलाई की अगर हम बात करें तो जुलाई के आसपास रशियन एंड पे जापान ने सरेंडर कर दिया था, ठीक है। वर्ल्ड मैप की थोड़ी सी जिनको नॉलेज होगी तो वो बेहतर तरीके से विजुअलाइज कर पा रहे होंगे कि जापान रशिया के साथ भी एंगेज था, ठीक है, आइलैंड थे कुछ मंचूरिया वगैरह के, तो वहां पे क्या है एंगेज था जापान, तो रशियन फोर्सेस के सामने जापान ने बोल दिया हम हार मानते हैं। लेकिन अब क्या है, यूएस को दिख रहा था कि जापान तो वैसे ही क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, जापान जो है वो वॉर से बाहर होने वाला है, वो सरेंडर करने वाला है। लेकिन फिर भी यूएस ने बॉम्ब्स ड्रॉप किए उसके ऊपर। मतलब ये एक तरह से आपको दिख रहा है आपके, आपका एनिमी डेड है, ठीक है, फिर भी आप उसको ए के फोर्टी सेवन से दागे जा रहे हो, तो वो क्यों कर रहे हो आप, वो आप ये दिखाना चाह रहे हो कि मेरे पास ए के फोर्टी सेवन है, ठीक है। तो जो क्रिटिक्स हैं जो इस डिसीजन को गलत बताते हैं वो यही आर्ग्यूमेंट देते हैं कि they suggest that the US action was intended to stop Soviet Union from making military and political gains in Asia and elsewhere and to show Moscow that the United States was supreme. ठीक है, तो this point is required to be noted. क्या चीजों को ध्यान रखना कि ऐसा यूएस के द्वारा इसलिए किया गया, क्रिटिक्स ये कहते हैं क्यों कि वो यूएसएसआर को रोकना चाहते थे कि बस वॉर खत्म हो गई, अब ज्यादा आगे मत बढ़ो तुम भी, ठीक है, क्योंकि यूएसएसआर भी अपनी टेरिटरी एक्सपेंड कर रहा था, उन्होंने बोला जल्दी जल्दी वॉर खत्म की जाए। और दूसरी चीज यूएसएसआर को यह दर्शा दिया जाए, ये दिखा दिया जाए, देखो हमारे पास एटॉमिक बम है, ठीक है, उस एटॉमिक बम से जितना डिस्ट्रक्शन हो सकता है तुमने वो भी देख लिया, तो आप चुपचाप बैठे रहना, ठीक है। तो एक तरह से क्या है, मॉस्को को, स्टालिन को, यूएसएसआर को इनडायरेक्टली उन्होंने अपनी पावर, मतलब शक्ति प्रदर्शन था ये, ठीक है, ये शक्ति प्रदर्शन था। अब जो लोग बोलते हैं कि नहीं सही किया यूएस ने, तो आर्ग्यूमेंट्स वो क्या देते हैं, US supporters have argued that the dropping of atomic bomb was necessary to end the war quickly and to stop further loss of Americans and allied lives. ठीक है, उन्हें ऐसा लग रहा था कि वॉर को ऐसे खाने की चीज थोड़ी ना जो लंबे समय तक हम चलाते रहे चलाते रहे, उसे डिस्ट्रक्शन हो रहा था, लोगों की जानें जा रही थी, तो एटॉमिक बॉम्ब था हमारे पास, डाल के वॉर को वहीं खत्म कर दिया, तो उससे क्या है कि वॉर जल्दी खत्म हो गया, नहीं तो शायद वॉर एक दो साल तक और चलता। तो वॉर जल्दी खत्म करने से फायदा है कि लोगों की जानें बच गई और, ठीक है। तो अब देखो क्या है, आप डिसीजन जो, जो भी होता है उसको डिफेंड करने के लिए अपने अपने आर्ग्यूमेंट्स रहते हैं, आर्ग्यूमेंट्स अपने अपने दिए। अब आप यहां से क्या कंक्लूड करोगे, यहां से ये कंक्लूड करना है कि वॉर खत्म हो गई थी, लेकिन वो वॉर जो मिलके लड़ना स्टार्ट करी थी, जो मिलके खत्म करी थी, सोचा था वर्ल्ड में स्टेबिलिटी आएगी, ठीक है, जो हिटलर बड़ा चैलेंज था, मुसोलिनी बड़ा चैलेंज था उनके सामने, जापान की जो कह सकते हैं आर्मी थी वो बड़ा चैलेंज था, उसको कर्टेल करने के लिए जो वॉर लड़ी जा रही थी, वो वॉर तो लड़ के आपने खत्म भी कर दी, लेकिन उसी वॉर के खत्म होने के बाद में एनिमिसिटी दो अलग-अलग पावरफुल नेशंस जो इमर्ज होने वाले थे उनके बीच में बढ़ गई थी, ठीक है। और एनिमिसिटी अब जो बढ़ी थी तो अब ये चीज भी समझ आ रही थी कि अब डायरेक्ट नहीं लड़ सकते, क्यों? क्योंकि दोनों के पास, जैसे अब यूएस के पास में क्या है हथियार थे, तो यूएसएसआर चुप नहीं बैठा था, यूएसएसआर भी अपना काम चल रहा था, ठीक है, यूएसएसआर भी अपने वेपन्स बनाने में लगा हुआ था, ठीक है। तो कोल्ड वॉर जो है, तो cold war was the outcome of the emergence of US and USSR as two Super power rival to each other, ठीक है। दोनों एक दूसरों, दो सुपर पावर राइवल्स और दोनों सुपर पावर है, दोनों एक दूसरे के राइवल्स हो गए, राइवलरी थी दोनों के बीच में। तो यहाँ पे जो सिचुएशन डेवलप हुई है, अब वो डायरेक्ट तो लड़ नहीं रहे थे, डायरेक्ट लड़ नहीं रहे थे, लेकिन उनके बीच में टसल जो था, पावर टसल, वो तो था, तो वही कोल्ड वॉर है, ठीक है, वही कोल्ड वॉर है। तो it was also rooted in the understanding that destruction caused by the use of atom bombs is too costly for any country to bear. अब देखो कोल्ड वॉर को कोल्ड वॉर बनाया पता है किसने? वो जो एटॉमिक बॉम्ब्स ड्रॉप किए गए थे ना यूएस के द्वारा, उसी ने। एक चीज तो क्लियर हो गई थी कि अब अगर लड़ाई होती है और न्यूक्लियर वेपन यूज किए जाते हैं, ठीक है, ये जो इस तरह से एटॉम, एटॉम बॉम्ब्स वगैरह यूज किए जाएँगे, तो इससे डिस्ट्रक्शन तो बहुत होगा, दोनों ही कंट्री के लिए बहुत ज्यादा एक्स, ए, मतलब एक्सपेंसिव होने वाला है ये। किस टर्म्स में? तो आप देख सकते हो कि जापान पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुका था, ठीक है। तो ये सिचुएशन कुछ ऐसी हो गई थी कि अब दोनों के पास हथियार हैं, दोनों अगर हम आमने सामने ऐसे गन को पॉइंट कर देंगे तो क्या रहेगा कि आपको पता है आप भी गन तो आप भी चला सकते हो, मैं भी चला सकता हूं, लेकिन नुकसान दोनों को हो सकता है। तो दुश्मनी तो थी, आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट स्टार्टिंग से मैंने आपको बताता आया, ठीक है। उसके बाद में दो सुपर पावर, तो एक कुर्सी पे एक ही इंसान बैठ सकता है, वर्ल्ड बायपोलर हो गया था, दोनों ही चाहते थे कि मैं बड़ा मैं बड़ा, लेकिन अब क्या है, दोनों लड़ भी नहीं सकते थे। तो एक तरह से क्या हो गया कि सारी चीजें ठंडी सी पड़ गई है, ठीक है। तो वही सिचुएशन को कोल्ड वॉर रेफर किया गया है। Try to understand the big picture. तो आपको बड़ी पिक्चर समझ में आ रही है, यहाँ सिर्फ लड़ाई की बात नहीं थी, अगर लड़के आसानी से जीता जा सकता था तो कोई भी दोनों में से एक जीत जाता, लेकिन यहां पे लड़के जीतता कोई नहीं, ठीक है। Destruction capabilities of nuclear weapon created situation of cold war. तो जो डिस्ट्रक्शन कैपेबिलिटी थी ना, उस, उस डर ने कोल्ड वॉर को जन्म दिया, ठीक है। अगर इतना डर नहीं रहता, ऐसा रहता कि हाँ पचास सौ सोल्जर मरेंगे चलो लड़ लेते हैं, तो क्या होता, शायद वो हॉट वॉर होती और बाइपोलर वर्ल्ड नहीं बनता, कोई एक देश जीत जाता। लेकिन वो जो डिस्ट्रक्शन न्यूक्लियर वेपन का हुआ, यूएस ने भी नहीं सोचा था कि इतना डिस्ट्रक्शन होगा, ठीक है। तो उस डिस्ट्रक्शन को देख के दोनों ही पावर जो है वो क्या हो गई, बैक स्टेप कर गई। उन्होंने सोच लिया कि हाँ दुश्मनी तो रहेगी हमारे बीच में, लेकिन हम लड़ नहीं सकते कभी, क्योंकि अगर लड़ने बैठे तो बहुत बुरी स्थिति होगी, ठीक है। तो when two rival powers are in possession of nuclear weapon capable of inflicting death and destruction unacceptable to each other, a full fledged war was unlikely. तो प्रैक्टिकली जैसे आज भी आप देखोगे ना, कभी-कभी हमारे न्यूज चैनल वाले जो हैं वो थर्ड वर्ल्ड वॉर करवा देते हैं, मतलब न्यूज में क्या तीसरा विश्व युद्ध हो सकता है इस तरह से। तो एक रैशनल इंसान जो रहेगा तो वो बताएगा क्या कि अगर जब दोनों ही नेशन के पास में न्यूक्लियर वेपन्स है तो इस केस में कोई भी वॉर होना असंभव सा है। क्यों असंभव सा है? क्योंकि दोनों को पता है कि अगर हमने नुकसान पहुंचाया तो हम नुकसान सहन भी करेंगे। फाइन, वही चीज रहती। तो in spite of provocation neither side would want to risk war since no political gains would justify destruction of their society. तो हो सकता है कि वॉर करके वो क्या कर लेंगे कि पॉलिटिकल गेन्स ले लेंगे, बोल देंगे हम जीत गए, हमने इतनी टेरिटरी जीत ली,
लेकिन इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि उनकी पूरी की पूरी सोसाइटी डिस्ट्रॉय हो जाएगी, तो कोई भी कंट्री ये नहीं चाहेगी। और इसका आउटकम क्या हुआ पता है, तो यहाँ पे एक deterrence type of situation develop हो गई है, ठीक है। तो डेटरेंस वाली सिचुएशन क्या होती है वो चीज समझना, the logic of deterrence is given here. और यहाँ पे आप जो डेटरेंस वर्ड है ना, ये आप इंडियन फॉरेन पॉलिसी में, मतलब हम भी एक न्यूक्लियर स्टेट है, हमारे पास भी न्यूक्लियर वेपन्स है, तो ये डेटरेंस वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी में। मतलब हमने जैसे अब क्या रहता है कि ये सिक्योरिटी गार्ड जो रहता है, ठीक है, मतलब एक एग्जाम्पल है, रिलेट करना जितना कर सको, कि सिक्योरिटी का गार्ड के पास में गन है, अब हो सकता है उसमें उसने क्या कह सकते हैं कि बुलेट्स वगैरह ना रखी हो, लेकिन और वो सो भी रहा हो चाहे, ठीक है, लेकिन फिर भी आप अंदर जाने की हिम्मत नहीं करोगे अगर आप रॉबरी के पर्सपेक्टिव से चीजों को सोच रहे हो तो। क्यों नहीं करोगे? क्योंकि उस सिक्योरिटी गार्ड ने एक डेटरेंस बना के रखा है, ठीक है, एक भय की स्थिति बना के रखी है कि हाँ अगर हम अंदर जाएँगे तो क्या भरोसा उठ जाए, गोली चला दे हमारे ऊपर, ठीक है, रॉबरी के पर्सपेक्टिव से। ऐसे बैंक में जाना है आपको, जाओ आप काम करने, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे थी कि न्यूक्लियर वेपन्स जो थे तो दोनों को पता था कि हम एक दूसरे के ऊपर न्यूक्लियर वेपन चलाएँगे नहीं, लेकिन कोई भी क्या है लड़ेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि अगर लड़ेंगे और न्यूक्लियर वेपन चला दिए तो क्या करोगे, ठीक है। तो जो सिचुएशन उस समय पे डेवलप हुई थी वर्ल्ड वॉर टू के बाद में न्यूक्लियर वेपन्स के आने से, ठीक है, जिसने कोल्ड वॉर को कहीं ना कहीं जन्म दिया, तो वहाँ पे डेटरेंस वाली सिचुएशन डेवलप हो गई थी, ठीक है। तो both sides have the capacity to retaliate against an attack and to cause so much destruction that neither can afford to initiate war, ठीक है। दोनों ही साइड के पास में इतनी, मतलब दोनों ही तरफ जो है इतनी पावर है कि दोनों एक दूसरे को बहुत बुरी तरह से जख्मी कर सकते हैं, तो कोई भी वॉर इनिशिएट करने का सोचेगा ही नहीं, ठीक है। Thus the Cold War in spite of beginning an intense form of rivalry between great powers remained a cold war and not hot और शूटिंग वॉर। तो कोल्ड वॉर जो है तो उनके बीच में जैसे आप देखोगे इंटेंस राइवलरी थी, आइडियोलॉजिकल राइवलरी, ठीक है, कल्चरल राइवलरी, हर चीज को लेके क्या है आप जैसे देखोगे तो टसल थी, पावर टसल थी, लेकिन फिर भी वो कोल्ड वॉर हॉट वॉर में क्यों एस्केलेट नहीं हो पाई? क्योंकि ये डेटरेंस जो था, डर जो था ना दोनों को एक दूसरे का, उसने वॉर को बचाए रखा, ठीक है। तो deterrence relationship prevent prevents war but not the rivalry between super powers. तो उनके बीच में दुश्मनी तो थी लेकिन वो वॉर नहीं हो पाई कभी भी, दुश्मनी की दुश्मनी जो है तो वो कभी भी वॉर में कन्वर्ट नहीं हो पाई, ये चीज अच्छी हुई, ठीक है। The main military features of cold war, तो अगर जैसे आप मेन मिलिट्री फीचर्स को देखते हो कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में क्या सिचुएशन थी, मिलिट्री फीचर्स क्या थी, तो two, two super powers and countries in the rival blocs led by super powers were expected to behave as rational and responsible actors, ठीक है, नोट these words. अब जैसे क्या हो रहा है कि कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में जो अलग-अलग पावर ब्लॉक्स थे, ठीक है, यूएसए और यूएसएसआर, तो दोनों ही देशों को, दोनों ही देशों से एक्सपेक्ट किया जाता था कि आप एक रैशनल नेशन की तरह बिहेव करोगे, एक रिस्पॉन्सिबल नेशन की तरह। रैशनल कैसे, तो वो पॉइंट्स लिखे हैं, समझ लेना। रैशनल कैसे कि आपको पता है कि अगर आपने ग-, आपने लड़ाई छेड़ी तो नुकसान आपको भी होगा, ठीक है, तो ये रैशनैलिटी हो गई आपकी, ठीक है, प्रूडेंशियल जिसे हम कहते हैं ना कि आप रैशनल हो, आप समझदार हो, आपको समझ में आ रहा है कि हाँ मैं लड़ाई करूँगा तो मैं स्टार्टिंग का पंच तो मार दूँगा लेकिन बाद में दो खाऊँगा भी तो सही। तो उसी तरह से क्या है कि दोनों ही कंट्री से एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप रैशनल रहो, ठीक है। जब दोनों के पास सुप-, अ, क्या है एक तरह से न्यूक्लियर वेपन है, तो when two super powers and the blocs led by them are in deterrence relationship Fighting wars will be massively destructive. तो दोनों को समझ में आ रहा था कि अगर लड़ाई लड़ेंगे तो मैसिव डिस्ट्रक्शन होगा। तो इस तरह से they were expected to behave rationally and responsibly. और रिस्पॉन्सिबली कैसे, देखो तो यहाँ पे उनके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती थी, therefore meant being restrained and avoiding the risk of another world war. उन्हें समझ में आ रहा था कि अभी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर हम लड़ेंगे तो हमारे पीछे जो हमारे अलाइज है, हमने जो एक टीम बना बना के रख ली है, और ठीक है सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में भी क्या है, अभी आप आगे पढ़ोगे Next Video में क्या कि ग्रुपिंग्स बन रही थी, तो हम अगर वॉर में उतरेंगे तो हमारे पीछे पीछे हमारे अलाइज भी वॉर में उतरेंगे, ठीक है, हमारे अलाइज भी वॉर में उतरेंगे तो फिर एक और वर्ल्ड वॉर हो जाएगा। और ये अब रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी कि ह्यूमन लाइफ जो है उनको प्रोग्रेस, प्रोग्रेशन की तरफ आगे बढ़ाया जाए, ठीक है। इतना डिस्ट्रक्शन हो चुका है क्योंकि आप देख, जैसे देखोगे तो 1914 से 18 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ चुके थे, वो सेमीफाइनल था, ये फाइनल हो गया था एक तरह से देखा जाए तो। अब इसके बाद में कुछ बचा नहीं था, अब अगर होता कुछ वर्ल्ड वॉर जैसा तो बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता है। तो दोनों ही, अ, ब्लॉक्स से ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि आप क्या करेंगे, दोनों ही ब्लॉक से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि आप रैशनली और रिस्पॉन्सिबली बिहेव करोगे। तो कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं, thus the cold war manage to ensure human survival. अच्छा है कि वो जो सिचुएशन थी वो कोल्ड वॉर ही रही, क्यों? क्योंकि कोल्ड वॉर रहा तभी ह्यूमन सर्वाइवल हम इंश्योर कर पाए, अगर वो हॉट वॉर में एस्केलेट हो जाता तो बहुत नुकसान होता। अब देखो आपने क्या पढ़ा इस वीडियो में, थोड़ा सा एक बार स्नैप रिकैप कर लेते हैं हम, ठीक है। क्या पढ़ा तो आपने देखा कि कोल्ड वॉर का आइडिया क्या था, कोल्ड वॉर के पीछे की डिबेट्स क्या थी, कैसे वर्ल्ड वॉर ने कोल्ड वॉर को स्टार्ट किया, यूएस का डिसीजन सही था गलत था, उस पर आर्ग्यूमेंट्स हमने समझ ली, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या इस तरह से समझ में आ गया कि कोल्ड वॉर क्यों कोल्ड वॉर ही रहा, वो हॉट वॉर बन ही नहीं सकता था कि वाई, मतलब प्रैक्टिकली जैसे अगर हम देखें कि हम क्या कहते हैं कि cold war never escalated into the hot war, but why this didn't happen, ठीक है। तो क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि उसके पीछे रीजंस हैं। तो all those reasons we have discussed in this video, I hope you enjoyed it, you learned about it, ठीक है। तो Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the emergence of two power blocs के बारे में। Emergence of two power blocs ये आप जानते हैं, ठीक है। फिर क्यों पढ़ रहे हैं हम ये टॉपिक? देखो इसमें आपको बहुत सारे एडिशनल टॉपिक्स जानने को मिलेंगे। तो हमें पता है कोल्ड वॉर होता है, मतलब वर्ल्ड वॉर टू खत्म होता है, कोल्ड वॉर स्टार्ट होता है। वो जो कोल्ड वॉर वाला फेज रहता है उसमें आपको दो सुपर पावर्स इमर्ज होते हुए दिखते हैं, यूएसए और Soviet Union known as USSR. अब क्या होता है, अब देखो ये दोनों पावर्स जो इमर्ज हो रही है ना, इन दोनों पावर्स के बीच में राइवलरी है, आपको पता है आइडियोलॉजिकल राइवलरी है, मिलिट्री राइवलरी है। अब इनके चक्कर में हुआ क्या, इनके चक्कर में हुआ यह है कि पूरा का पूरा विश्व जो है, ठीक है, तो the whole world got divided between the alliance system. Alliance system क्या है समझ में आता है ये? इसका क्लासिकल एग्जांपल बताता हूं, ठीक है। आपकी क्लास में जैसे आप क्या है, सभी बच्चे हैं क्लास में, अब दो लड़के हैं, दो लड़कों के बीच में लड़ाई हो गई है, ठीक है, दो लड़कों के बीच में लड़ाई हो गई है या फिर उन्होंने बात करना बंद कर दी, चलो लड़ाई नहीं हुई, कोल्ड वॉर ही रखते हैं हम, ठीक है। तो कोल्ड वॉर में क्या होता है कि उन दोनों लड़कों ने आपस में एक दूसरे से बात करना बंद कर दी है। अब जब उन्होंने आपस में एक दूसरे से बात करना बंद कर दी तो उसका इंपैक्ट क्या होगा पता है? उसका इंपैक्ट ये होगा कि क्लास के सारे लड़के जो हैं या तो इसकी टीम में या उसकी टीम में, and the same goes for the girls also, लड़कियों के साथ भी ऐसे ही होता है। तो वही यहाँ पे हो रहा था, कोल्ड वॉर सिचुएशन थी, लेकिन वो कोल्ड वॉर में जो दो सुपर पावर्स थी ना, ये दोनों सुपर पावर्स अभी अपने अलायंस बनाने में लगी हुई थी, अपनी टीम बढ़ाने में लगी हुई थी, ठीक है, अपनी टीम बढ़ाने में लगी हुई थी। तो state was suppose to remain tied to its protect, हाँ, protective super power to limit the influence of the other super power and its allies. अब क्या हो रहा है कि अब वर्ल्ड में जितनी भी दूसरी कंट्रीज थी तो सारी दूसरी कंट्रीज के लिए सामने चैलेंज भी था एक कि हमें किसी ना किसी अलायंस को जुड़, से जुड़ना होगा, और जिस अलायंस से जुड़ेंगे तो हम मान लो यूएस के अलायंस के साथ जुड़ गए तो अब जो यूएसएसआर से खतरा है उससे हम बच जाएंगे। हम अपने प्रोटेक्टिव सुपर पावर के साथ में क्या है, प्रोटेक्टिव सुपर पावर के साथ में जुड़ गए तो हम क्या कर सकते हैं, we can limit the influence of other super power and its allies. ठीक, अब जैसे फॉर एग्जांपल एक चीज समझाता हूं मैं आपको, एक चीज यहाँ पे आप देखना तो आपको थोड़ा सा कनेक्ट कर पाओगे आप। क्या हो रहा है कि इटली जो है, तो इटली अगर क्या हो रहा है कि यूएस वाले अलायंस के साथ में मिल रहा है तो वो इसलिए मिल पा मिल रहा है क्योंकि उसको दिख रहा है कि बाजू में जो हंगरी वगैरह है तो ये कहीं उसके ऊपर इन्फ्लुएंस ना करे या फिर कह सकते हैं कि इसका इंपैक्ट ना उसको सहन करना पड़े, ठीक है। तो एग्रेशन जो है चाइनीज, वो चाइनीज कह रहा हूँ, यूएसएसआर का एग्रेशन जो है वो इटली अपने आप को यूएसएसआर के एग्रेशन से बचाने के लिए उसको तो दूसरा ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा ना। अब जब इधर से पावर आ रही है तो उसको भी कहीं ना कहीं किसी पावर के पास ही जाना पड़ेगा। तो ये सिस्टम था, ठीक है, आगे और चीजें क्लियर हो जाएगी। तो इससे क्या हुआ, इससे जैसे अगर हम देखेंगे तो the world got divided between the between the alliance system. Her state जो है वो किसी ना किसी अलायंस को ज्वाइन कर रहा था। The smaller states in the alliance used the link to the super powers for their own purpose. अब फिर क्या हो रहा है देखो कि जो स्मॉल स्टेट्स थे ना वो अलायंस को ज्वाइन इसलिए भी कर रहे थे क्योंकि उन्हें अपने पर्पस को फुलफिल करना। तो उन्हें दिख रहा था कि अगर हम अलायंस किसी एक पावर के साथ किसी एक सुपर पावर की टीम में नहीं जाएंगे, ठीक है, तो उससे क्या होगा, उससे हो सकता है जो दूसरा पावर सुपर पावर है वो हमारे ऊपर कब्जा कर लेगा। वो कब्जा करे इससे अच्छा तो यह है कि हम खुद जुड़ जाएं किसी दूसरे सुपर मतलब दूसरे ब्लॉक के साथ में, ताकि क्या है, ताकि हम बचे भी रहेंगे, रिस्पेक्ट भी रहेगी और हम, हमारे जो अपने पर्पस है वो फुलफिल हो जाएंगे, ठीक है। तो उन्होंने सोचा बहती गंगा में हाथ धो लो, अब ये तो टीम बनाएंगे ही बनाएंगे, ठीक है, हम अपनी शर्तों के साथ में या फिर अपनी मदद के लिए अपने पर्पस को फुलफिल करने के लिए इनकी टीम में जुड़ जाते हैं, ठीक, वही हुआ। तो they got the promise of protection. तो अब जैसे जो स्मॉल स्टेट्स थे ना, अब उनको क्या होता है, उनको बड़ा फायदा मिलता है। जैसे आप पॉलिटिक्स में भी देखते हो ना कि वो जब क्या होता है ये एम एल एस को एम पीज को खरीदना बेचना चलता है, तो वो एम एल ए एम पी को कोई नहीं जानता होगा, लेकिन उसकी कीमत उस समय में बहुत ज्यादा हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसे पता है कि उसके सपोर्ट से किसी बड़ी, मतलब जो दो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज है जो आपस में कंटेस्ट कर रही है, उनका गेम बन सकता है, बिगड़ सकता है। तो इसी तरह से क्या था, कोल्ड वॉर, कोल्ड वॉर वाली सिचुएशन भी थी कि वहां पे जो अलायंस बन रहे थे तो
अब यूएस वाले अलायंस में कोई सा अगर स्टेट आएगा ना तो यूएस का अलायंस भी खुश होगा, वो सोचेंगे हाँ हमारी टीम बड़ी हो रही है, ठीक है। अभी जैसे आपको अलायंस के नाम बताऊंगा मैं आगे, वेस्टर्न अलायंस और ईस्टर्न अलायंस जो थे तो नाटो और वॉर्सा पैक्ट, फिर वो इस तरह से अपनी ग्रुपिंग्स बनाते हैं। तो वही यहाँ पे हुआ कि जो स्मॉल स्टेट्स थे they got the promise of protection, weapons and economic aid against their local rivals, mostly regional neighbours with whom they had rivalry. अब क्या है कि आपस में चुटपुट चुटपुट नेशन जो लड़ रहे थे ना, तो उन्होंने भी ऐसा सोच लिया कि मैं इसकी टीम में हूं, मैं उसकी टीम में हूं, ठीक है। तो देश जो है आपस में भी क्या होते चले गए, विभाजित होते चले गए, ठीक है। देश आपस में भी विभाजित होते चले गए और वो अलायंस का पार्ट बनने लगे। और उसी तरह से जैसे देखोगे आप तो the entire world was divided into two camps. What, what were those two camps? तो this division happened first in Europe. तो पूरा का पूरा वर्ल्ड तो वैसे जैसे देखोगे आप, ठीक है, पूरा का पूरा वर्ल्ड जो है दो कैंप्स में डिवाइड हुआ था, ठीक है। सिर्फ यूरोप की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन इनिशियली सबसे पहले ये चीज आपको यूरोप में देखने को मिलेगी। तो यूरोप में हमें क्या देखने को मिलता है, एक वेस्टर्न अलायंस बनता है और एक ईस्टर्न अलायंस बनता है। अब आप इसे मैप पर देखने की कोशिश करो, थोड़ा समझ में आएगा। जैसे अगर हम यूरोप को देखते हैं, ये यूरोपियन मैप है, ठीक है, ये यूरोपियन मैप है। तो यूरोप की जो वेस्टर्न यूरोप की कंट्रीज थी वो एक अलायंस, मतलब एक टीम बन गई, येलो कलर, ठीक है, टीम येलो, नाटो है ये, नाटो फोर्सेस। और फिर जैसे अगर आप देखोगे तो जो दूसरी साइड थी, ठीक है, दूसरी साइड जो थी वो दूसरी टीम बन गई, ठीक है, दूसरी टीम टीम रेड बन गई। मतलब ये क्या है, ये जैसे यूएसएसआर के द्वारा जो लीड की जा रही है वो वॉर्सा पैक्ट साइन करते हैं ये लोग आपस में। तो इस तरह से क्या होता चलेगा कि वेस्टर्न अलायंस क्यों कहा जा रहा है, समझ में आ गया ना, क्योंकि यूरोप का ये वेस्टर्न पार्ट था और इधर जाओगे तो इधर यूएसए है, ठीक है, तो यूएसए भी किसका पार्ट था, वेस्टर्न अलायंस का पार्ट था। वेस्टर्न अलायंस किसको दर्शाती है, वेस्टर्न अलायंस कैपिटलिज्म को दर्शाती है, वेस्टर्न अलायंस जो है लिबरल डेमोक्रेसी को दर्शाती है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप देखोगे सोशलिज्म कम्युनिज्म को दर्शाया जा रहा है, अथॉरिटेरियन रिजीम को दर्शाया जा रहा है ईस्टर्न अलायंस के द्वारा, which is being led by USSR, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, वर्ल्ड जो है, और वर्ल्ड भी वैसे ही डिवाइड हो जाता है कि कुछ, अब जैसा वर्ल्ड में आप देखोगे तो यूएसएसआर के नीचे इधर जाओगे, चाइना जो है, वियतनाम जो है, नॉर्थ कोरिया जो है, वो सब किसकी टीम में हो जाएंगे, यूएसएसआर, मतलब वेस्टर्न अलायंस में हो गए, ठीक है, सॉरी ईस्टर्न अलायंस में हो गए। और इधर जैसे अगर आप देखोगे तो इधर कुछ साउथ अमेरिका की कंट्रीज जो है वो किसके साथ, टर्की जो है तो वो किसके साथ हो जाएंगे, वो वेस्टर्न अलायंस के साथ हो जाएंगे। तो इस तरह से वर्ल्ड जो है पूरा, वर्ल्ड पूरा डिवाइड हो जाता है, समझ में आ गया ना। तो the emergence of two power blocks, अब आपको तो पता है कि हाँ कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में वर्ल्ड जो है दो सुपर पावर्स के बीच में डिवाइड हो गया था, तो किस तरह से हो रहा है वो समझ आ रही है चीजें, ठीक। तो world war divided between western alliance and eastern alliance. अब देखो इन्होंने अपनी ग्रुपिंग्स बनाना चालू करी, तो जैसे हम देखें तो वेस्टर्न अलायंस ने क्या बनाया, नाटो बनाया। नाटो क्या है, तो the western alliance was formalised into an organisation, the North Atlantic Treaty Organisation, NATO. अभी मैं आपको एक चीज बताता हूं,
आप जैसे यहाँ देखेंगे तो ये क्या है, ये है एस, मतलब ये जो है ना तो ये अटलांटिक सी है, इस तरह से ऐसा ध्यान रख लेना कि ये कुछ बच्चों को ज्योग्राफी में ये दिक्कत जाती है सर वो ओशियंस को पहचान नहीं पाते, क्यों, जमीन तो फिर भी शेप दिखता है, ओशियंस का शेप नहीं दिखता है, तो उसका कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूँ। ये जो एस शेप्ड आपको सी दिखता है ना, ये अटलांटिक ओशन है। तो आप यहाँ पे देखोगे तो इधर क्या हो गया, साउथ हो गया, ऊपर नॉर्थ हो गया, ठीक है। तो ये नॉर्थ अटलांटिक, ठीक है, ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नाटो। तो नाटो फोर्सेस कौन सी थी कि आप जैसे देखोगे तो अटलांटिक सी के जो नद नॉर्थ में, नॉर्थ अटलांटिक सी में जो जितनी भी कंट्रीज थी, जैसे यूएसए हो गया, मैक्सिको हो गया, सॉरी यूएसए हो गया, यूएसए के ऊपर जैसे अगर आप देखोगे कनाडा हो गया, फिर फ्रांस, पोर्तुगाल, ये सारी जो कंट्रीज आ जाएंगे, ब्रिटेन आ जाएगा, ये सारे कंट्रीज जो थे, ये सारे कंट्रीज किसका पार्ट हो गए थे, ये सारे कंट्रीज नाटो कंट्रीज हो गए थे। तो इस तरह से क्या होता है कि इनिशियली आज जैसे देखोगे तो इनिशियली जो था तो 12 मेंबर्स थे, ठीक है। तो NATO came into existence in April 1949। और ये क्यों बनाया गया था ये भी बता देता हूं, क्योंकि इधर से आप जैसे देखोगे तो यूएसएसआर एग्रेशन दिखा रहा था, यूएसएसआर एग्रेशन दिखा रहा था ना, तो जो बॉर्डरिंग कंट्रीज थी, ठीक है, जो बॉर्डरिंग कंट्रीज थी जैसे वेस्ट जर्मनी, जर्मनी की कहानी हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, जो आप बर्लिन पे जो आपको डाउट आएंगे अभी आगे चैप्टर में, लेकिन अभी मैं आपको मोटा माटी समझा दे रहा हूं कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में क्या निर्णय निकल के आया था कि जर्मनी को डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है, जर्मनी को डिवाइड कर दिया जाएगा। तो जर्मनी को चार हिस्सों में बांट दिया गया था, एक हिस्सा ब्रिटेन का, एक यूएसए का, एक फ्रांस का, और एक हिस्सा हो जाएगा किसका, यूएसएसआर का, रशिया को दे दिया था मतलब एक हिस्सा, ठीक है। तो इस तरह से जर्मनी को बांट दिया गया था। तो अब वेस्ट जर्मनी को यह डर लगता था कि रशिया हमारे ऊपर कब्जा ना कर ले, ठीक है। वेस्ट का पार्ट किसके पास था, यूएस के ऊपर, यूएस के पास था, ब्रिटेन के पास था और फ्रांस के पास था। तो उस तरह से क्या है कि ये नाटो जो बनाया गया ना, तो नाटो इसीलिए बनाया गया कि एक ग्रुपिंग बना ली गई अप्रैल 1949 में, and it was an association of 12 states. तो इनिशियली 12 स्टेट्स ने स्टार्ट किया था, which declared that armed attack on any one of them in Europe और North America would be regarded as an attack on all of them. तो इन्होंने अपनी ग्रुपिंग ये बना के ट्रीटी वीटी साइन कर ली, इस तरह से बोल दिया कि अगर एक पे भी हमला होता है, हमला करने वाला कौन है, वो दिखती बात है कि दूसरा जो ब्लॉक बन रहा था वर्ल्ड में उस समय वो कौन सा था, वो आपका ईस्टर्न अलायंस था। तो उन्होंने भी ऐसी एक ट्रीटी साइन करी, वॉरसॉ पैक्ट अभी पढ़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह से नाटो ने अपनी एक क्या बना ली, ग्रुप बना लिया, ठीक है, ग्रुपिंग बना ली। तो उससे क्या है, वो कह सकते हैं कलेक्टिव सिक्योरिटी को इंश्योर कर रहे थे, ठीक है। तो एक मिलिट्री प्रेशर ग्रुप इन्होंने बना लिया अपना, फाइन। अब वैसे ही ईस्टर्न अलायंस भी अपना काम कर रहा था, तो ईस्टर्न अलायंस में आपको क्या देखने को मिलता है, इन्होंने वॉरसॉ पैक्ट साइन किया, ठीक है। वॉरसॉ पैक्ट भी क्या था, वॉरसॉ पैक्ट को अगर आप समझोगे ना तो जरूरत नहीं थी, लेकिन अब क्योंकि नाटो बन गया, इन्होंने एक इस तरह से अपना क्या कह सकते हैं फॉर्मलाइज्ड ग्रुपिंग बना लिया है वेस्टर्न अलायंसेस ने। ईस्टर्न अलायंस को, अलायंसेस को भी लगा कि हम क्यों पीछे रह जाए। और कुल मिला के अगर आप बहुत कीनली ऑब्जर्व करोगे ना पूरा कोल्ड वॉर वाले टाइम पीरियड को, तो रेस ही चल रही थी और कुछ नहीं चल रहा था।
यूएस ने न्यूक्लियर वेपन बनाए, ठीक है, यूएसएसआर ने भी बनाए, ठीक है। यूएसएसआर ने न्यूक्लियर वेपन बनाए तो अब यूएस को लग रहा है अब तो बराबर हो गए हम, आगे कैसे निकले, तो इन्होंने हाइड्रोजन बम बना लिया, इन्होंने हाइड्रोजन बम बनाया, ये भी पीछे पड़ गए, ठीक है। इन्होंने क्या बनाया, सबमरीन्स बनाई या फिर एंटी बैलिस्टिक मिसाइल बनाई, तो इन्होंने भी बना ली। तो एक तरह से रेस ही चल रही थी कि आप जो बनाएंगे हम आपके बराबर आएंगे, फिर जो दूसरा है वो आगे निकलेगा, तो वो पूरी रेस ही चल रही थी। तो अब यहां पे क्या होता है कि वेस्टर्न अलायंस ने अपनी फॉर्मलाइज्ड ग्रुपिंग बनाई नाटो, ईस्टर्न अलायंस ने भी वॉर्सो पैक्ट साइन किया, ठीक है। तो 1955 में क्या होता है, जैसा अगर आपको देखेगा तो ईस्टर्न अलायंस जो थी तो they came to be known as Warsaw Pact which was led by Soviet Union. तो यहां पे भी एक ऐसी ग्रुपिंग बनी। तो its principal function was to counter NATO's force in Europe, कि यूरोप में जो आ, कह सकते हैं कि जो यूएसएसआर के दोस्त थे, ठीक है, यूएसएसआर के दोस्त थे या फिर जो ईस्टर्न अलायंस के पार्ट थे, उनके ऊपर कहीं नाटो फोर्स का एग्रेशन हावी ना हो जाए, उस चीज को चेक करने के लिए वॉर्सो पैक्ट साइन किया जाता है। वॉर्सो कहाँ है, तो पोलैंड का, पोलैंड में जैसे आप देखोगे तो पोलैंड में सिटी है वॉर्सो, ठीक है। तो वहां पे वॉर्सो में क्योंकि ट्रीटी साइन की गई थी तो वॉर्सो पैक्ट नाम हो गया, ऐसे नाम रखा उसका, ठीक है। तो this was all about the alliance system. अब आप जरा समझो यहाँ पे अच्छे से, अगर हम देखें तो ये वेस्टर्न जो पार्ट है, वेस्टर्न यूरोप, जो वेस्टर्न अलायंस था, वेस्टर्न अलायंस यूएसए उधर उसके साथ मिल जाएगा, यूएसए के ऊपर कनाडा, वो सब मिलके क्या है, ये नाटो कंट्रीज हो गई, येलो येलो, ठीक है। रेड अगर जैसे देखोगे तो वॉर्सो पैक्ट मेंबर में कौन कौन आ जाएगा, तो ईस्ट जर्मनी में होता है ना, जर्मनी को डिवाइड कर दिया था, तो वेस्ट जर्मनी इधर हो गया किसके साथ, वो वेस्टर्न अलायंस के साथ, ईस्ट जर्मनी हो गया, पोलैंड हो गया, चेकोस्लोवाकिया हो गया, हंगरी हो गया, रोमेनिया हो गया, बल्गेरिया हो गया, इधर आप नीचे जाओगे कजाकिस्तान वगैरह सब आ जाएगा। ये किसका पार्ट हो जाएंगे, ये ईस्टर्न अलायंस का, मतलब ये वॉर्सो पैक्ट मेंबर्स हैं, वॉर्सो पैक्ट मेंबर्स हैं। वॉर्सो ये देखो पोलैंड में वॉर्सो, ठीक है। अभी आपकी नजर जा रही होगी ग्रीन कलर में युगोस्लाविया, ठीक है। युगोस्लाविया किधर था सर, तो कहने को वो एक कम्युनिस्ट कंट्री था, ठीक है, लेकिन युगोस्लाविया जो है तो अगर आप थोड़ा गौर करोगे उस पर तो इसको ग्रीन कलर में इसलिए भी किया गया है, तो मार्शल टीटो, ठीक है, मार्शल टीटो जो थे तो उस समय पे युगोस्लाविया में थे, और ये मतलब कह सकते हैं कि पॉपुलर सपोर्ट से इलेक्शन जीते, सारा सब कुछ हुआ, और मार्शल टीटो की दोस्ती जवाहरलाल नेहरू के साथ, ठीक है। और फिर इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने नाम जो नॉन अलाइन मूवमेंट जो चैप्टर का अगला पार्ट है उसमें हम पढ़ेंगे, तो ये वो वाली टीम में जाएंगे, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया तो कैसे दो पावर ब्लॉक्स जो है वो इमर्ज हो रहे थे, उनके बीच की कहानी पूरी समझ में आ रही है। तो नो डाउट कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में क्या है कि अलायंस बिल्डिंग प्रोसेस जो थी वो जोरों शोरों से चल रही थी, बहुत तेजी से अलायंसेस बनाए जा रहे थे, सब अपनी अपनी ग्रुपिंग्स बना रहे थे, ठीक है। Europe became the main arena of conflict between the super powers. In some cases, the superpower used their military power to bring countries into their respective allies, ठीक है, अलायंस। तो ये चीज है। तो आपने देखा कि हाँ, जो स्टेज जो बना था ना अलायंस बिल्डिंग सिस्टम का, वो स्टेज यूरोप में बना था। तो यूरोप में किस तरह से क्या है कि सारी कंट्रीज को अपने अपने कब्जे में लिया जा रहा था, वेस्टर्न अलायंस अपने तरफ खींच रहे थे, ईस्टर्न अलायंस अपने तरफ खींच रहे थे। तो उसके कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए, जैसे Soviet intervention in East Europe. तो जैसे अगर आप देखेंगे ना कि यहाँ जो आपको देखने को मिल रहा है कि ये जो यूएसएसआर था, तो यूएसएसआर ने क्या किया, ईस्ट यूरोप में बहुत तेजी से अपना एग्रेशन दिखाया। ईस्ट यूरोप में मतलब ये वेस्टर्न यूरोप हो जाएगा पूरा, या ये वेस्टर्न यूरोप की कंट्रीज तो जुड़ ही चुकी थी किसके साथ में, वेस्टर्न यूरोप की कंट्रीज जुड़ चुकी थी नाटो फोर्सेस के साथ में। ईस्टर्न यूरोप में ये जो कंट्रीज थी, जैसे हम बात करें चेकोस्लोवाकिया की, हंगरी की, रोमेनिया की, तो यहाँ पे पता है जो स्टालिन था, ठीक है, स्टालिन कौन, सोवियत यूनियन का लीडर, तो स्टालिन ने इलेक्शंस को क्या किया, एक तरह से मॉडिफाई करवाया, तो अपने पपेट रूलर्स बिठाए ताकि आइडियोलॉजी और कह सकते हैं कि सपोर्ट जो है तो एक तरह से प्रो यूएसएसआर गवर्नमेंट को बिठाया जा सके। तो ईस्ट यूरोप में स्टालिन बहुत एग्रेसिव था, ठीक, और यही हमारा टॉपिक है, अगर समझोगे यहाँ पे तो क्या बताया जा रहा है कि यूरोप जो है ना, तो यूरोप में बहुत पावर टसल चल रही थी इस टाइम पीरियड में, कोल्ड वॉर वाले टाइम पीरियड में। Soviet intervention in East Europe हो गया, उसके बाद में जैसे ईस्ट और साउथ ईस्ट एशिया जो है, ठीक है, वेस्ट एशिया जो है, मिडिल ईस्ट की अगर हम बात करें, मिडिल ईस्ट की, ठीक है, the United States built an alliance system called the South East Asian Treaty Organization SEATO, ठीक है, and the Central and the Central Treaty Organization CENTO. अब यहाँ पे सेंटो सीटो क्या है, ये ये भी समझने वाली चीज है। मैंने बताया ना कि यूरोप तो बैटल ग्राउंड बना था, यूरोप के अलावा भी क्या है, अब जैसे नाटो फोर्सेज है, तो नाटो फोर्सेस कहां पहुंचने की कोशिश कर रही थी, साउथ ईस्ट में, तो जैसे जापान वगैरह को जोड़ लिया नाटो फोर्सेस ने अपने साथ में, ठीक है। फिर उसके बाद अगर देखोगे सेंट्रल पार्ट जो है, ठीक है, एशिया का जो सेंट्रल पार्ट है, मतलब वर्ल्ड के पर्सपेक्टिव से अगर जैसे देखो तो वहां पे सेंटो, तो उसमें टर्की वगैरह को अपने साथ लेना स्टार्ट कर दिया यूएस वाले, मतलब नाटो फोर्सेस ने। तो सब अपने अपने पावर्स को क्या कर रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं। जो स्टार्टिंग में आपको इस टॉपिक के स्टार्टिंग में मैंने पॉइंट बताया था क्या, कि अलायंस बिल्डिंग प्रोसेस तेज हो चुकी थी बहुत, ठीक। Soviet Union and communist China responded by having close relations with regional countries such as North Vietnam, ठीक है, नॉर्थ कोरिया एंड इराक। अब एक पॉइंट यहां पे भी समझना है आपको, क्या हो रहा है कि अगर साउथ ईस्ट एशिया की अगर हम बात करें, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया की अगर हम बात करें, जहां पे जापान वेपान की साइड में क्या कौन पहुंचने की कोशिश कर रहा था, मैंने अभी बताया कि सेंटो वेंटो जैसे इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस बन रहे थे, तो ये जो नाटो ऑर्गेनाइजेशन थी ये उस तरफ पहुंचने की कोशिश कर रही थी, तो यहाँ पे यूएसएसआर वाला ब्लॉक भी चुप नहीं बैठेगा, उन्होंने भी क्या कर दिया, North Vietnam, North North Korea जो है उसको अपने पावर में या फिर अपने साथ में लेने की कोशिश करी। अगर आप सेंटो जैसी ऑर्गेनाइजेशंस बना रहा था, ठीक है, टर्की वर्की को जोड़ रहा था अपने साथ यूएसए, तो यूएसएसआर ने भी क्या कर लिया, इराक को अपनी टीम में ले लिया, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि वो जो अलायंस बिल्डिंग प्रोसेस है वो तेज हो चुकी थी, और ये एग्जांपल्स बता रही है ncert आपको, समझ में आ रही है ना चीजें, ठीक है। अब आप लोगों के मतलब थोड़े से और यहाँ पे डाउट्स जो है वो शायद अभी मन में रखे होंगे, वो यहाँ क्लियर होंगे। देखो कि कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज थी, ठीक है, इंक्लूडिंग इंडिया, जैसे मैंने बताया आपको, हम लोग क्या कर रहे थे, मतलब हमने किसकी टीम ज्वाइन करी थी सर, टीम बन रही थी तो हम तो रह गए, तो हमने तीसरी टीम बनाई थी, एक थर्ड वे आउट हमने ढूंढ लिया था। वो क्या था वो समझो। देखो तो जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज थी जिन्हें मतलब आज़ादी मिलना चालू हुई थी नाइनटीन सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में 1947, 49, चाइना वगैरह जैसे ये सारे देश जो आज़ाद हो रहे थे,
ये किस तरफ जा रहे थे सर? तो Many of the newly independent countries, after gaining their independence from the colonial powers such as Britain, France, were worried that they would lose their freedom as soon as they gained formal independence. इन्हें यही डर लग रहा था कि हम जैसे ब्रिटेन से, फ्रांस से जो देश उनके गुलाम थे, ठीक है, उन्हें आज़ादी मिलेगी, आज़ादी मिलने के बाद में हमारे सामने फिर चैलेंज यही आएगा कि किस ग्रुप में जाओगे, जिस ग्रुप में जाएंगे तो उस ग्रुप की बातें मानना पड़ेगी हमें। अब टीम में आ रहे हो तो टीम के जो प्लान है उसके हिसाब से काम करना पड़ेगा। तो बहुत सारे देशों को यही चिंता थी कि हम आज़ादी, फॉर्मली आज़ादी लेंगे और इनफॉर्मली आज़ादी फिर खो देंगे हम, ठीक है। तो क्या होता है, और दिखती बात है कि जब मान लो कि इंडिया अगर जैसे किसको ज्वाइन कर लेता, कैपिटलिस्ट ब्लॉक को ज्वाइन कर लेता, यूएसए के साथ हो जाता, तो क्या होता, यूएसएसआर हमसे नाखुश हो जाता, यूएसएसआर को ज्वाइन कर लेते तो यूएसए नाखुश हो जाता। तो मतलब आगे कुआं पीछे खाई वाली सिचुएशन थी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लिए, जो आ, मतलब न्यू फाउंड इंडिपेंडेंस को एंजॉय कर रहे थे, उनको मतलब उनके सामने ये चैलेंज था कि आज़ादी को एंजॉय करें या ये सोचे कि आज़ादी को बचाया कैसे जाए, ठीक है। तो cracks and splits within the alliance were quick to appear. और उसी के साथ साथ में ऐसा भी नहीं था कि आप एक बार अलायंस ज्वाइन कर लोगे तो फॉर श्योर ये अलायंस में आप बने रहोगे, वो अलायंस भी टूट रहे थे। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ एक एग्जाम्पल अच्छा दिया है, कम्युनिस्ट चाइना, ठीक है, तो communist China quarreled with the USSR towards the late nineteen, uh, late 1950s and in 1969 they fought a brief war over a territorial dispute. अब एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, चाइना जो है ना, चाइना की वो जो आदत है टेरिटरी कब्जा करने वाली, वो आज से नहीं है, वो बहुत पहले समय से है। तो चाइना ने क्या किया, जैसे अब जब आप देखोगे सब इंडिपेंडेंस 1949 के बाद में माओ जेडोंग जो है, माओ तेसंग जो भी कहना है, ठीक है, तो माओ जेडोंग के पास में जब पावर आ जाती है ना, तो उसकी लीडरशिप के अंडर में जैसे आप देखोगे तो बहुत एक्सपेंशनिस्ट उसकी अलग अलग पॉलिसीज थी। तो वो तो ये कहता था कि ये भूटान और ये सारा पार्ट जो है, भूटान नेपाल वगैरह सब हमारा पार्ट है, ठीक है, चाइना का पार्ट है, मतलब उस तरह से क्लेम करता था। और उसी के साथ साथ में अगर आप नॉर्थ में देखोगे चाइना को, तो चाइना को अगर समझने की कोशिश करोगे, जैसे चाइना को नॉर्थ में भी देखने की कोशिश करोगे तो ऊपर चाइना में कौन लगा हुआ है, रशिया, उस समय का यूएसएसआर। तो चाइना की ये क्लेम थे कि कुछ टेरिटरीज जो है हमारी, ठीक है, सिंकिंग, सिंकिंग मतलब प्रोविंस जो है उनकी ऐसी कुछ है, तो वहाँ की कुछ टेरिटरीज जो है वो यूएसएसआर के पास है हमारी, वो हमारी होना चाहिए, मतलब China, China was claiming that territory. और इन टेरिटरीज को लेकर उनके बीच में लड़ाइयाँ भी हो गई। अब दोनों एक ही ब्लॉक के थे, ईस्टर्न ब्लॉक के, और ईस्टर्न ब्लॉक के होने के बावजूद भी टेरिटरीज को लेकर लड़ाई थी। टेरिटरीज को छोड़ो, उसके बाद में आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट भी आपको देखने को मिलेगा कि चाइना के लीडर्स क्या है, कभी यूएसएसआर के लीडर्स को बोलते हो कि तुम क्या है थोड़े से वाटरी टाइप से हो रहे हो कि आप यूएस के पास जा रहे हो, क्योंकि आप देखोगे स्टालिन की डेथ के बाद में जो लीडर्स आएंगे ना तो थोड़े नरम थे, ठीक है, उतने स्ट्रिक्ट नहीं थे आइडियोलॉजी को लेके, ठीक। और बाद में चाइना खुद यूएसए के साथ में क्या कर लेता, दोस्ती कर लेता, आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे ये। तो उस तरह से क्या है कि जो क्रैक्स और स्प्लिट्स थे अलायंस सिस्टम में वो देखने को भी मिल रहे थे। तो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज बड़ी कंफ्यूज थी, ठीक है। अदर इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट जो हुआ ना इस टाइम पीरियड में, तो वो ये था कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट। तो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज को, ठीक है,
एक रास्ता जो दिखा वो दिखा नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का, मतलब इस रास्ते भी नहीं जाना, इस रास्ते भी नहीं जाना, एक नया रास्ता बनाते हैं, ठीक है। तो जिसमें क्या है, जैसे फाउंडिंग मेंबर्स की अगर बात करें तो मैंने बताया युगोस्लाविया जो एक हो गया, ठीक है, इंडिया हो गया, इजिप्ट हो गया। तो ये जो देश जिनको आजादी मिल रही थी उन्होंने अपना तीसरा रास्ता क्या निकाल लिया था, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का, जिसे हम चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। तो which gave, which gave the newly independent countries a way of staying out of the alliance. उन्होंने बोला कि भैया इन्हें लड़ा दो आपस में, अपन क्या है दूर खड़े होकर बाहर भी खड़े होकर ताली बजाएंगे, ठीक है, खैर ताली नहीं बजाएंगे, उनका भी अपना एक रोल था नॉन अलाइन कंट्रीज का, वो हम समझेंगे। क्लियर हुआ? तो I hope यहां तक आपको समझ में आया कि कैसे वर्ल्ड टू ब्लॉक्स में, या फिर ये जो हेडिंग है the emergence of two power blocs, उस चीज को दर्शाया जा रहा है इस टॉपिक के द्वारा, ठीक है। अब एक डाउट और हो सकता है आप लोगों के मन में, वो ये हो सकता है कि सर यूएसए इतना पावरफुल, यूएसएसआर इतना पावरफुल, इन्हें लोगों को अपनी टीम में क्यों लेना है, मतलब खुद ही इतने पावरफुल है फिर ये ग्रुपिंग क्यों बना रहे हैं। अब देखो ग्रुपिंग बनाना जो है वो एक आइडियोलॉजिकल गेम था, आइडियोलॉजिकल गेम, इकोनॉमिक गेम भी कह सकते हो उसको आप, ठीक है। कैसे कि अब दिखती बात है ना कि मेरी टीम में जितने ज्यादा लोग होंगे मैं उतना पावरफुल दिखूंगा, तो वो अपने आप को एग्जिबिट करना चाहते थे और ज्यादा पावरफुल। अब ये प्रैक्टिकली उन्हें भी दिख रहा था, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया कि कोल्ड वॉर वाला टाइम पीरियड जो था वो कोल्ड वॉर वाला क्यों था, क्योंकि दोनों ही ब्लॉक्स को पता था it will never lead to hot war, ठीक है, मतलब कभी भी वो जो सिचुएशन थी वो आपको हॉट वॉर में कन्वर्ट होते नहीं दिखेगी, लेकिन फिर भी क्या है प्रेशर तो बनाए रखना होगा ना। तो उस चक्कर में क्या है कि सुपर पावर जो है वो अपनी अलाइज बनाने में तो लगे हुए थे, तो the smaller states were helpful for super powers in gaining access to vital resources such as oil and minerals. अब जैसे सेंटो बना था, ठीक है, तो सेंटो बनाया तो एक तो नंबर बढ़ गए हमारी टीम में इतने लोग, और दूसरी चीज क्या है कि अब वो जो छोटे देश हैं लेकिन वो भी किसी ना किसी काम के हैं। जैसे राम सेतु जब बन रहा था तो छोटी गिलहरी थी, लेकिन वो छोटा पत्थर ले जाके डाल रही थी कम से कम। तो वैसे ही क्या लग रहा था यूएसएसआर को, यूएसए को कि हमारे अलाइज जो हम जोड़ेंगे तो हम उनसे क्या कर सकते हैं, उनके कुछ रिसोर्सेज ले सकते हैं। जैसे अब क्या है कि आप देखोगे इराक वगैरह को जोड़ा अपने साथ, तो वो क्यों जोड़ा यूएसएसआर ने, ताकि वहां से ऑयल वगैरह मिल सके, और यही सोच के साथ में सेंटो बनाया गया कि वहां से ऑयल और एनर्जी रिसोर्सेज जो है वो वेस्टर्न अलायंस को मिल सके, ठीक है। Territory from where the super powers could launch their weapon and troops, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया था। अब यूएसएसआर को दिख रहा था कि यूएसए उससे दूर है तो वो डरेगा कम, लेकिन उसने क्यूबा को जो अपना दोस्त बना लिया, समझना देखो Cuban missile crisis पढ़ के आए हो तो समझ में आ रहा था कि हाँ अलाइज बनाएंगे तो उससे हम क्या कर सकते हैं, दूसरे सुपर पावर को, दूसरे अलाइज को क्या कर सकते हैं, डरा सकते हैं। कैसे, ताकि अगर इन केस वॉर होता है तो हम जो हमारे अलाइज हैं उन्हें लॉन्च पैड की तरह यूज कर सके कि हाँ यहाँ हमारे ट्रूप्स वगैरह रख दो, वेपन्स रख दो। और यही हुआ कि क्यूबा में मिसाइल रखना मतलब क्या है, वो प्रेशर क्रिएट करने के लिए। फाइन। फिर अगली चीज क्या है, locations from where they could spy on each other, एक दूसरे के ऊपर नजर रखी जा सकती है। अब क्यूबा में बैठ के आप क्या है, क्यूबा में बैठ के ये पता लगा सकते हो कि पैसिफिक ओशन में क्या चल रहा है। तो यूएसएसआर ऐसे तो दूर है पैसिफिक ओशन से, लेकिन ऐसे पास भी है, ठीक है, ईस्टर्न पैसिफिक कोस्ट पे। फिर अगली चीज क्या है, economic support in that many small allies together could help pay for military expenses. और फिर क्या बूंद बूंद से घट मिलता है, तो आ, अकेले एक कंट्री के ऊपर बर्डन बहुत हो जाता है इकोनॉमिक एक्सपेंसेस का। अगर हम बात करें सिर्फ यूएसए और यूएसएसआर अगर मिलिट्री अलायंस बनाएंगे तो, तो सारे देश मिलके क्या है, थोड़ा थोड़ा जो मिलिट्री एक्सपेंसेस थे उसको बियर कर सकते थे। फिर plus allies were important for ideological reasons, और मैंने आपको बताया कि स्टार्टिंग से गेम था पूरा आइडियोलॉजिकल गेम था, ठीक है, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस से ही सारी चीजें स्टार्ट होती है। तो अलाइज आइडियोलॉजिकल रीजंस के लिए भी जरूरी थे कि वो अपनी आइडियोलॉजी को दर्शाते थे कि हाँ कैपिटलिज्म को या फिर लिबरल डेमोक्रेसीज को फॉलो करने वाले इतने कंट्रीज हैं। यूएसएसआर के अगर जो अलाइज होंगे तो वो ये दर्शाएंगे कि हाँ हमारी जो टीम है, मतलब सोशलिज्म, कम्युनिज्म, इसको फॉलो करने वाले इतने लोग हैं। और इस आइडियोलॉजिकल रीजन को एक और पॉइंट ऑफ व्यू से आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जैसे मान लो कि मेरी टीम में ज्यादा लोग जुड़ रहे हैं ना, तो उससे एक आइडियोलॉजिकल माइंड मतलब मैसेज ये जा रहा है, या फिर कह सकते हैं कि साइकोलॉजिकल मैसेज ये जा रहा है क्या कि यार उनके साथ तो ज्यादा लोग हो रहे हैं तो मतलब उनकी आइडियोलॉजी जीत रही है। आ रहे हैं समझ में? देखो कंटेक्स्ट समझना अच्छे से कि आइडियोलॉजिकल रीजन ऐसा है, एक तो आपकी आइडियोलॉजी को सपोर्ट शो कर रहे हैं अलाइज कि हाँ कैपिटलिज्म सही है, कम्युनिज्म सही है। और दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज आप ये दर्शा सकते हो कि जब कैपिटलिज्म सही है तो कैपिटलिज्म सही है इसीलिए अलायंस ज्वाइन कर रहे हैं तो कैपिटलिज्म जीत रहा है, कम्युनिज्म सही है तो कम्युनिज्म को इसीलिए अलायंस ज्वाइन कर रहे हैं तो हम क्या कह सकते हैं कि हाँ कम्युनिज्म जीत गया, ठीक है। तो the loyalty of allies suggested that the super powers were winning, आ गया समझ में? तो सुपर पावर्स वॉर जीत रहे हैं, भले ही वॉर हो नहीं रहा हो लेकिन वॉर जीत रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमारे साथ लोग जुड़ रहे हैं, हमारे पॉइंट को लोग एग्री कर रहे हैं। Winning war of ideas as well, that liberal democracies and capitalism were better than socialism and communism और वाइसा वर्सा। तो मतलब जब मेरी, जैसे अब एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं, क्या हो रहा है कि वियतनाम, अभी ये सारी चीजें मैं आपको जब इंपॉर्टेंट इवेंट्स के बारे में बताऊंगा एक स्पेसिफिक वीडियो उसमें क्लियर हो जाएगा। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, जैसे अगर आप देखेंगे कि वियतनाम जो है, तो वियतनाम ने क्या कर लिया, वियतनाम एक कम्युनिस्ट कंट्री बन जाता है। तो उससे क्या होता है, उससे यूएसए को बहुत बुरा लगता है, यूएसए अपना सोल्जर्स उतार देता है। अब यूएसए का तो कुछ नहीं बिगाड़ा वियतनाम ने, लेकिन यूएसए ने क्यों सोल्जर्स उतार दिए, तो वो आइडियोलॉजिकल गेम चल रहा था, क्योंकि वो एक कम्युनिस्ट कंट्री बन गया। तो उससे हो सकता है कि दूसरे देश को भी ऐसा लगे कि नहीं नहीं, वियतनाम ने जब अगर मान लो कि कम्युनिस्ट ब्लॉक को ज्वाइन किया, ईस्टर्न अलायंस को ज्वाइन किया, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि ये सही है। तो अपनी विक्ट्री को इंश्योर करने के लिए अलायंस को जोड़ना अपने साथ बहुत ज्यादा जरूरी था, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी जो हमने आपको समझानी थी। तो I hope आपको ये समझ में आया कि emergence of two power blocks जो है वो क्या है कंसेप्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पूरी कहानी को समझ लिया। अब ये जो टसल जो चल रहा था ना, तो ये Arenas ऑफ Cold War कहां कहां थे, मतलब किस किस जगह की बात नहीं कर रहे, मतलब किस किस डोमेन में इस तरह से क्या हो रहा था, आपको ये पावर टसल देखने को मिल रहा है, ये आप Next Video में जानेंगे, समझेंगे। I hope you enjoyed it. Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Arenas ऑफ Cold War के बारे में। Arenas ऑफ Cold War. अब चीज़ों को आपको यहाँ पे समझना है, देखिए अच्छे से समझिएगा।
कोल्ड वॉर क्या था? तो प्रैक्टिकली कोई लड़ाई लड़ी नहीं जा रही थी, लेकिन सिचुएशन वैसे बनी थी। अब सवाल ये आता है कि आपको कैसे पता कि सिचुएशन वैसे बनी थी? तो in multiple arenas we have seen that there were situations like war. What were those arenas? तो हमने जैसे Cuban missile crisis की बात करते हैं, तो उस कंटेक्स्ट में, मतलब उस जगह पे हमने क्या देखा कि Cuban missile crisis एक ऐसे पॉइंट था कि अगर जहां पे we were on the brink of nuclear war, मतलब कि थोड़ा और ऊपर नीचे होता तो न्यूक्लियर वॉर हो सकता था। तो इसी तरह से कोल्ड वॉर के पीरियड में अगर आप देखेंगे तो कोई फुल फ्लेजेड एक हॉट वॉर नहीं हुआ, but yes there were many instances, there were many arenas where this cold war was being fought. ठीक है, तो बहुत सारी शूटिंग वॉर्स थी, कह सकते हैं कि चुटपुट चुटपुट लड़ाई हुई है, और वो चुटपुट चुटपुट लड़ाई दर्शाती है कि हाँ सिचुएशन टेंस्ड है, कोल्ड वॉर वाला माहौल बना हुआ है। तो हम वही पढ़ने वाले कि कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ, आपको कुछ इंटरेस्टिंग इंटरप्रिटेशंस और कंसेप्ट्स इस वीडियो में जानने को मिलेंगे। टॉपिक समझ में आया? देखो प्रायोरिटी क्या होना चाहिए, पहले टॉपिक समझ लो, टॉपिक क्या पढ़ने वाले हो आप उसके अंदर। टॉपिक जब पढ़ लेते हो तो आपकी आधी चीजें वैसे क्लियर हो जाती है। ठीक है, तो ये चीजें समझ में आ रही है। अब आगे अगर हम स्टार्ट करते हैं तो अगर हम बात करें Cuban missile crisis की, तो it was it was only one of the several crisis that occurred during cold war. तो अगर हम बात करें कि there were multiple arenas of cold war, तो बहुत सारे जो इंस्टेंसेस हुए हैं, बहुत सारे जो शूटिंग वॉर्स हुए हैं, चुटपुट चुटपुट टेंशन्स डेवलप हुए थे, तो उनमें से एक Cuban missile crisis था। मतलब इसके अलावा भी थे क्या? तो जी हाँ, जैसे अगर आप देखोगे तो two super powers were poised for direct confrontations in Korea. ठीक है, अब देखो एक चीज मैं आपको बताता हूं, अब आपकी बुक में इतना डिटेल में नहीं दिया है, लेकिन मैं आपको एक एक बैकग्राउंड स्टोरी देते चलूंगा ताकि आपको क्या है, तो आप पढ़ने में भी मजा आए और पता तो चले कि क्या चल रहा है। ठीक है, तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे कि Cuban missile crisis तो एक इंस्टेंस था जो हमने अच्छे से डिटेल में पढ़ा। उसके अलावा भी जैसे अगर आप देखोगे तो जो दोनों सुपर पावर्स है ना, जो हमने अभी पिछले वीडियो में पढ़ के आए emergence of two power blocks, तो ये दोनों पावर ब्लॉक्स, ठीक है, वेस्टर्न अलायंस, ईस्टर्न अलायंस और नैरो डाउन करके अगर देखें तो यूएसए और यूएसएसआर जो है तो कोरिया में आमने सामने आए थे 1950 से 1953 के बीच में, बर्लिन में आमने सामने आए थे, और बर्लिन में तो ऐसा कि बार बार आमने सामने आए थे। ठीक है, और बर्लिन की बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी अभी बताता हूं। ठीक है, दी कॉन्गो क्राइसिस, तो Congo crisis of early 1960s and in several other places, तो अफगानिस्तान की बात कर लो आप, वियतनाम की बात कर लो आप, ठीक है, तो मल्टीपल ऐसे एरेनास थे, मल्टीपल ऐसे पॉइंट्स थे, मल्टीपल ऐसे इंस्टेंसेस थे जहां पर ये दोनों सुपर पावर्स आमने सामने आए थे। ठीक है, तो ये दर्शाता है कि कोल्ड वॉर में क्या है, कोल्ड वॉर में कोई एक बड़ा वॉर तो नहीं हुआ। ठीक, तो जैसे अगर आप देखोगे तो it's important to note that these crisis and wars did not led to another world war. कोई वर्ल्ड वॉर नहीं हुआ, लेकिन वर्ल्ड के अलग अलग पार्ट में स्मॉल वॉर्स या फिर कह सकते हैं रीजनल लेवल पे वॉर्स लड़ी गई थी during the period of cold war. और इस टाइम पीरियड पे अगर जैसे देखोगे ना तो वॉर अगर मान लो नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया लड़ रहा, but the interest of two major power blocs USA and USSR were involved in that. ठीक है, तो आपको यही चीज ध्यान रखना है कि ये जो अलग अलग जगह पे जैसे डायरेक्ट कन्फ्रंटेशंस आपको देखने को मिल रहा है रीजनल लेवल पे, तो
लोग लड़ रहे हैं, ठीक है, कंट्री के अंदर। जैसे आप कॉन्गो की बात करते हैं हम, चलो तो कॉन्गो को आज़ादी मिली थी बेल्जियम से, ठीक है, बेल्जियम की कॉलोनी थी, कॉन्गो को आज़ादी मिली। अब कॉन्गो को आज़ादी मिली तो बेल्जियम, बेल्जियन कॉन्गो जो था एक पार्ट, वो क्या चाह रहा, मतलब वहां पे सिविल वॉर टाइप से सिचुएशन डेवलप हो गई है। एक वॉर जो एक पार्ट जो था बेल्जियन कॉन्गो का, ठीक है, जो वाइट्स वाला था, तो वाइट्स के ऊपर हमले होना चालू हो गए थे। उन्होंने फिर क्या किया, उन्होंने यूएन की मदद ली। तो यूएन की जब मदद ली तो उससे क्या हुआ कि यूएन में आप जैसे देखोगे तो सोल्जर्स वगैरह डोमिनेशन किसका ज़्यादा था, यूएसए का। तो फिर वहां पे जो दूसरा पार्ट था, तो दूसरे पार्ट ने सोवियत यूनियन की मदद मांगी, तो सोवियत यूनियन ने अपने मिलिट्री जनरल्स और मिलिट्री ऑफिसर्स, इक्विपमेंट्स वगैरह को उतार दिया। तो इस तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्या है, कन्फ्रंटेशन हमें देखने को मिला कोल्ड वॉर पीरियड में अलग अलग जगह पे, वर्ल्ड में अलग अलग एरेनाज में आपको क्या देखने को मिलेगा, यूएसए और यूएसएसआर के बीच में आमना सामना देखने को मिलेगा, ठीक है। खैर, हमें मतलब खुशी किस चीज की बनाना चाहिए कि it is important to note that these crisis and wars did not lead to another world war. कोई बड़ी वॉर में कन्वर्ट नहीं हुए, छोटे मोटे क्राइसिस ही रहे हैं, ठीक है, इन्हें समझेंगे। तो When we talk about arenas of Cold War, we refer therefore to the areas where crisis and war occurred or threatened to occur between the alliance system but did not cross certain limit. तो आगे ना समझ में topic arenas of cold war क्या है, वो ये है सिंपल सी चीज कि different areas in the world where the crisis developed, ठीक है, वॉर भी हुए हैं, ठीक है, आ, लेकिन एक सर्टेन लिमिट तक और उसके ऊपर नहीं गए। अगर सर्टेन लिमिट के ऊपर जाते तो हो सकता था फिर जैसे अलायंस सिस्टम था, बड़ी बड़ी कंट्रीज जो थी तो यूएसए यूएसएसआर उतर आते मैदान में, तो फिर वर्ल्ड वॉर वाली सिचुएशन बन जाती है, लेकिन वो वहीं पे मैटर्स सुलझ गए। तो अब देखो जैसे आपको क्या बताया गया कि कोरिया में एक बार भिड़े ये, ठीक है, बर्लिन में एक बार भिड़े। तो अब आपको कुछ ऑफ the topic जाके चीजें समझाता हूं मैं। कोरिया की अगर हम बात करें तो ये कोरियन पेनिनसुला जो है, ठीक है, कोरियन पेनिनसुला, पेनिनसुला क्या होता है जियोग्राफी में पढ़ा है, ठीक है, landmass surrounded by water body from three side. तो अब जैसे अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो ये चाइना है, ठीक है, मैप को इमेजिन करना, वर्ल्ड मैप को। एक और चीज बता देता हूं, अभी चैप्टर स्टार्ट किया है, कुछ ही वीडियोस लेक्चर्स वीडियोस आपने देखे हैं। आप जब भी इस बुक को पढ़ रहे हैं तो अपने पास में वर्ल्ड मैप जरूर लेकर बैठना, ठीक है। उस वर्ल्ड मैप को क्या करना है, उस वर्ल्ड मैप पे जैसे आप क्या रहेगा कि सारी कंट्रीज वगैरह हम जब पढ़ेंगे ना तो आप कनेक्ट कर पाओगे कि कहाँ किस जगह की बात चल रही है, मतलब हवा में नहीं पढ़ोगे फिर आप, ठीक है, मैप पे रहकर पढ़ोगे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे अगर आप देखोगे कोरियन पेनिनसुला है, चाइना जो है ना, चाइना के नीचे देखो यहाँ पे, तो यहाँ जैसे अगर हम देखेंगे तो कोरियन पेनिनसुला जो है यहाँ से एक थर्टी एट्थ पैरेलल, ठीक है, थर्टी एट डिग्री वाला पैरेलल जो है वो निकला है, उसने डिवाइड करके रखा ऊपर नॉर्थ नीचे साउथ। कोरिया की अगर हम बात करें तो कोरिया पहले पूरा का पूरा Korean peninsula was under the Japan. कब? तो ये 1910 की बात करें, नाइनटीन टेन में जापान जो था तो जापान कब्जा करके रखा था। अब क्या होता 1945 में जापान के ऊपर तो सब बम बम गिरा दिए, तो जापान की जितनी भी एस्पिरेशन थी ना वो सब वहीं खत्म हो गई, जापान फिर सिमट के रह गया। फिर जापान ने सोचा भैया अपने देश को डेवलप करो, बहुत है उतना, ठीक है, तो जापान चले गया नाइनटीन में। अब जापान हार गया तो एक्सिस पावर से कोरिया जो है छुड़ा लिया गया। अब क्या होता है, एक्सिस पावर से कोरिया छुड़ा लिया गया और किसके बीच में बांट दिया गया, तो ये साउथ कोरिया जो था ये दे दिया किसको, साउथ कोरिया दे दिया था यूएसए को, और ऊपर का जो नॉर्थ कोरिया था ये दे दिया था रशिया को, ठीक है। और अच्छा आप देखोगे ना तो ऐसा ही जर्मनी के केस में भी हुआ था कि वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ
वर्ल्ड वॉर टू जर्मनी जो है हारने वाली टीम थी एक्सिस पावर, तो पूरा का पूरा जो जर्मनी था ना उसको चार हिस्सों में बांट दिया, एक सोवियत यूनियन को दे दिया और फिर एक इसको दे दिया, किसको, यूएस को दे दिया, एक ब्रिटेन को दे दिया, एक फ्रांस को दे दिया, तो इस तरह से बांट दिया, ठीक है। तो क्या हो रहा था, अभी बंटवारा क्यों हो रहा था पता है, ताकि यहाँ पे डेमोक्रेटिक ऑर्डर को स्टैब्लिश किया जा सके या फिर वॉर के बाद में डेवलपमेंट को इंश्योर करके प्रॉपर सिस्टम लाया जा सके, ठीक है। तो एक प्रॉपर सिस्टम को स्टैब्लिश करने की उम्मीद रखी गई थी। अब लेकिन दिक्कत क्या हुई है कि जैसे यूएस किसको दिया यहाँ पे आप देखोगे यूएसएसआर को नदर्न पार्ट दिया और सदर्न पार्ट जो है वो किसको दिया, सदर्न पार्ट जो दिया था वो यूएसए को दिया था। तो अब दिक्कत ये थी कि इन दोनों पार्ट्स को मिलाना था, मिलाना था लेकिन कभी मिलन हो ही नहीं पाया, आज तक नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया? तो जैसे अगर आप समझेंगे तो नॉर्थ कोरिया जो है, ठीक है, नॉर्थ कोरिया को यहाँ पे फिर चाइनीज सपोर्ट भी मिला, ठीक है, और ये it was under the rule of USSR. तो अब चाइना, नॉर्थ कोरिया, यूएसएसआर सबके बीच में कॉमन क्या हो गया, कम्युनिज्म, ठीक है। तो North Korea represents communist ideology, communist country, और साउथ कोरिया किसको दे दिया था, यूनाइटेड स्टेट्स को, तो ये कैपिटलिज्म को दर्शाता है। तो अब आइडियोलॉजिकल डिफरेंस के चलते, फिर आइडियोलॉजिकल डिफरेंस के बाद में कोल्ड वॉर वाले पीरियड में जो राइवलरी थी, उस राइवलरी के चलते क्या है, ऐसा हुआ है कि 1950 में जैसे अगर आप देखोगे तो नॉर्थ कोरिया जो है, ठीक है, सपोर्टेड बाय चाइना, चाइना के सपोर्ट से नॉर्थ कोरियन फोर्सेज जो है तो घुस गई थी कहां पे, साउथ कोरिया में। अब साउथ कोरिया जो है तो South Korea was supported by whom, South Korea किसको दिया था, अमेरिका को, यूएसए को। तो यूएसए ने फिर क्या किया, यूएसए ने भी अपनी, जैसे अगर आप देखोगे तो यूएन की मदद से, यूएसए ने डायरेक्ट अपनी फोर्सेज नहीं उतारी थी, यूएन की पीस कीपिंग फोर्सेज उतार दी। अब यूएन में किसकी फोर्स है देखोगे तो आप कंट्रीब्यूशन जो ज्यादा था उस समय पे 1950 में अगर हम बात करें तो यूएसए का। तो इस तरह से फिर क्या हो गया, यूएसए और यूएसएसआर फिर आमने सामने होगा यहाँ पे, ठीक है। बड़ा टेंशन रहा यहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे मीडिएट करवाने में यूनाइटेड नेशंस का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। यूनाइटेड नेशंस के साथ साथ में जैसे अगर आप देखोगे ना तो इंडिया का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। इंडिया नेगोशिएटिंग टेबल पे था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में, और हमने नेगोशिएट कराया था, बोलते थे लड़ो वड़ो मत, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू ने बिठाया, अच्छे से समझाया। तो उस तरह से क्या है, मतलब अपार्ट फ्रॉम जोक मैं बता रहा हूं आपको कि यहां पे आपको टेंशन देखने को मिला। तो Korea was one of the arena of Cold War, ठीक है। फिर अगली चीज जैसे कहां है, जर्मनी की अगर हम बात करते हैं तो वही जर्मनी में भी क्राइसिस देखने को मिले, और जर्मनी से स्पेसिफिकली क्या लिखा है, बर्लिन लिखा है, जर्मनी नहीं लिखा है। तो बर्लिन के क्राइसिस में समझाता हूं। देखो जर्मनी का केस बड़ा यूनिक था और ये कहानी बहुत लंबे समय तक चलती रही है। तो 1945 से 1990 तक, ठीक है, Berlin wall, fall of Berlin wall तक। अब बहुत सारे लोगों को अब ऐसा चीजें बताऊंगा जो पहली बार आपको पता चल रही होगी। जर्मनी आज जो हम देख रहे हैं ना, वो जर्मनी 1990 में बना है। उसके पहले क्या था पता है, तो उसके पहले इस तरह से विभाजित था वो। तो ईस्टर्न जर्मनी जो है किसको दे दिया था, सोवियत यूनियन को, वेस्टर्न जर्मनी इस तरह से बटा था। अब ये तीनों तो एक ही टीम में थे, ठीक है, वेस्टर्न अलायंस थे, तो ये तीनों आपस में जुड़ जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं जाती है, ठीक है। यहीं तक नहीं है, अब क्या हो रहा है कि इसकी कैपिटल सिटी जो है, कैपिटल सिटी कहाँ है, बर्लिन। तो जैसे ये बर्लिन है ना अगर, ठीक है,
जर्मनी की कैपिटल सिटी बर्लिन है। तो बर्लिन में भी पता क्या केस हुआ था, बर्लिन को भी दो भागों में बांट दिया, एक ईस्ट बर्लिन एक वेस्ट बर्लिन। तो वेस्ट बर्लिन जो है वो वेस्ट बर्लिन किसके पास था, वेस्टर्न अलायंस की कंट्रीज के पास में, मतलब उसमें भी तीन हिस्से थे वेस्ट बर्लिन में, ठीक है। और ईस्टर्न जो ईस्ट बर्लिन था तो वो किसके पास था, अगर जैसे देखोगे तो यूएसएसआर के पास था। अब क्या हुआ, यहाँ क्या दिक्कतें होना चालू हो गई है, तो एक बार तो पहले ही ब्लॉकेड होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे जैसे देखोगे तो वेस्ट बर्लिन ब्लॉकेड जो होता है उसमें फिर एयरलिफ्ट करके सामान पहुंचाया जाता है, ये कहानी आगे पढ़ोगे आप बुक में, ठीक है। और उसके अलावा ये स्पेसिफिक जो इस कन्फ्लिक्ट की बात की जा रही है यहाँ पे, ठीक है, जैसे अगर आप इस कन्फ्लिक्ट को समझोगे ना बर्लिन 1958 से 62, तो इसमें क्या हो रहा था कि इसमें वेस्ट बर्लिन के जो लोग हैं वो बहुत प्रताड़ित थे और वो कंट्रास्ट दिखता था कि वेस्टर्न बर्लिन के लोग जो थे ना उनका डेवलपमेंट बहुत ज्यादा हो गया था क्योंकि उनको सपोर्ट वेस्टर्न कंट्रीज कर रही थी फाइनेंशियली। लेकिन अब वो थे किसकी टेरिटरी में, अगर जैसे देखोगे तो चारों तरफ से वो एक आइलैंड है, ठीक है, आइलैंड ऑफ कैपिटलिज्म। स्टालिन जो था तो स्टालिन उसको आइलैंड ऑफ कैपिटलिज्म बोलता था कि चारों तरफ से वो यूएसएसआर के कंट्रोल में है, लेकिन बस वो बीच में इतना एक वेस्टर्न बर्लिन का इतना हिस्सा जो था एक, ठीक है, वेस्ट वेस्ट पार्ट का बर्लिन का, वो किसके पास है, वो यूएसए के पास है, ठीक है, मतलब वो वेस्टर्न अलायंस के पास में, तीनों का शेयर था उसमें। तो इससे क्या है, इससे कंफ्लिक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे यूएसएसआर और यूएसए के बीच में बर्लिन के ऊपर, ठीक है। तो ये इंस्टेंसेस थे, कॉन्गो का मैंने आपको बता ही दिया। तो मल्टीपल सेंटर्स में आपको क्या देखने को मिलेगा, मल्टीपल सेंटर्स में आपको शूटिंग वॉर, छोटी मोटी चुटपुट चुटपुट लड़ाई देखने को मिलेगी, लेकिन थैंकफुली वो क्या है, अनदर वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट नहीं होती है, ठीक है, समझ में आई इतनी चीजें। अब अगर जैसे देखें तो tensions in arena of cold war, a great many lives were lost in some of these arenas like Korea, Vietnam, Afghanistan, but the world was spared a spared a nuclear war and global hostilities, ठीक है। तो अब क्या है, यहाँ पे आपको एक चीज समझना होगा, तो ये जो अलग-अलग एरेनाज थे, अब जैसे इसमें वियतनाम के बारे में बताया गया, वियतनाम क्राइसिस के बारे में अभी आपको मैं Next Video में बताऊंगा कि वियतनाम क्राइसिस में क्या होता है। तो वियतनाम क्राइसिस में जैसे अगर आप देखोगे तो वियतनाम की भी वही कहानी है, और वियतनाम लेकिन एक सक्सेसफुल स्टोरी निकल के आई है कि वियतनाम जो है तो वियतनाम भी डिवाइड हो जाता नॉर्थ वियतनाम में, साउथ वियतनाम में। नॉर्थ वियतनाम में फिर जैसे आप देखोगे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट जो है तो वो साउथ वियतनाम में भी अपना कब्जा जमाती है, लंबे समय तक लड़ाई चलती है, पहले फ्रांस से जीतते हैं फिर यूएसए से जीतते हैं, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, ये जो अलग अलग जगह आपको अलग अलग एरेनाज ऑफ कोल्ड वॉर में टेंशन जो देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, तो वो टेंशन तो डेवलप हुए हैं, वॉर्स भी हुई है, but the world was spared a nuclear war and global hostilities, ठीक है। तो वो ग्लोबल हॉस्टिलिटी में कन्वर्ट नहीं हुआ, न्यूक्लियर वॉर नहीं हुई। तो इतने पे ही हमें क्या करना है, खैर मनाना है, ठीक है। अब क्या है, in some cases huge military buildups were reported. अब जैसे अगर आप देखोगे तो, um, huge military buildups were recorded, uh, reported में जैसे आप अफगानिस्तान की बात कर लो, आप वियतनाम की बात कर लो, तो यहाँ पे बहुत ज्यादा, uh, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का भी इस्तेमाल होने हो, होते होते रहा, जैसे और हुआ भी कहीं, जैसे कहीं कहीं देखेंगे तो हम केमिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया गया वियतनाम वॉर्स में, ठीक है, वो हो गया। In many cases diplomatic communications between the super powers could not be sustained and contributed to misunderstanding. तो अब जैसे मीटिंग्स वगैरह होती थी, अगर हम समझेंगे ना, तो जो बर्लिन क्राइसिस थे, ठीक, उस टाइम पीरियड पे मीटिंग्स होती थी, लेकिन जो अलग-अलग सुपर पावर्स की डिप्लोमेसी थी, बातचीत वो आपस में जो चला रहे थे, तो वो सस्टेन नहीं कर पाती थी।
सिचुएशन ऑफ मिसट्रस्ट या फिर डिस्ट्रस्ट कह लो, ठीक है, वो डेवलप ऐसी हो जाती थी कि उन रीजन्स में तो कंफ्लिक्ट देखने को मिल ही जाते थे, ठीक है, और लड़ाइयाँ हुई भी है वियतनाम वगैरह में जैसे खूब लड़ाई लड़ी है, ठीक। अब अगली चीज जैसे देखोगे ना तो sometime countries outside the two blocs, for example the non aligned countries played a role in reducing cold, uh, cold war conflicts and averting some grave crisis. अब एट टाइम्स क्या हुआ कि कभी-कभी देखो कंफ्लिक्ट अल्टीमेटली इन दोनों के बीच में इन दोनों को ही सॉल्व करना है, लेकिन जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज थी और यहाँ पे थर्ड वर्ल्ड की एक बहुत इंपॉर्टेंस, मतलब इंपॉर्टेंट रोल आपको निकल के आता है, उनकी इंपॉर्टेंस समझ में आती है। चैप्टर का आगे वाला जो पार्ट है ना वो आपको नॉन अलाइन कंट्रीज के बारे में ही बताता है, ठीक है। तो नॉन अलाइन कंट्रीज ने एक बहुत अच्छा काम किया कि एक बफर का काम किया। तो आप जैसे यहाँ पे देखोगे तो कोरियन क्राइसिस जो थे तो उसमें जवाहरलाल नेहरू ने बहुत टैक्टफुली एक नेगोशिएटिंग तरीके से क्या किया, दोनों पार्टीज के बीच में चीजों को रिजॉल्व करने की मदद करी with the help of UN, ठीक है। फिर आप जैसे देखोगे तो कॉन्गो क्राइसिस जो 1960s में हुए थे तो UN secretary general played a key mediatory role. तो यहाँ पे जैसे देखोगे तो he was from Sweden I guess, Dag ऐसे ही कुछ नाम था उनका, दाग हैम्सजोल्ड, ठीक है। तो स्वीडिश लैंग्वेज में उनका नाम लिखा रहता है, प्रोनाउंस ही नहीं होता है। तो उन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था कॉन्गो क्राइसिस के, मतलब कॉन्गो में जो क्राइसिस डेवलप हुए थे 1960s में, जिसमें फिर यूएसए और यूएसएसआर जो है सोवियत यूनियन आमने सामने आ गए थे, उन सारे कंफ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने में। As the cold war rolled from one arena to another, the logic of restraint was increasingly evident. और अब देखो एक चीज यहाँ पे समझना होगी आपको कि कभी क्राइसिस कहाँ हो रहे हैं, कभी क्राइसिस कोरिया में हो रहे हैं, कभी क्राइसिस कहाँ हो रहे हैं, कॉन्गो में हो रहे हैं, कभी क्राइसिस अफगानिस्तान में हो रहे हैं, कभी वियतनाम में हो रहे हैं। तो ये जो कोल्ड वॉर के एरेना थे ना, मतलब जो अलग-अलग क्राइसिस अलग-अलग जगह पे हो रहे हैं, तो वो बढ़ते ही जा रहे थे, ठीक है, कभी यहाँ कभी वहां। तो एक जो सवाल सबके मन में आ रहा था, ठीक है, तो अब जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे logic of restraint was increasingly evident, आपको लॉजिक ये समझ में आ रहा था कि डायरेक्ट तो नहीं लड़ेंगे, क्यों? क्योंकि इतने सारे एरेनाज में चुटपुट चुटपुट कंफ्लिक्ट देखे, लेकिन वो मेजर वॉर में एस्केलेट नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है कि हाँ मेजर वॉर तो नहीं होगी, ठीक है, तो मेजर वॉर तो नहीं होगी। तो यहाँ पे एक ये भी बात आ रही थी कि बस अब तो दिक्कत क्या है कि इनको चुटपुट चुटपुट लड़ने दो, लेकिन कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम तो डेवलप होगी नहीं, ठीक है, बड़ी प्रॉब्लम तो डेवलप नहीं होगी। लेकिन उसको अगर आप दूरदृष्टि से देखोगे ना, एक फॉरसाइट अगर रखोगे तो आपको चीजें समझ में आएगी। देखो, however since the cold war did not eliminate rivalry between the two alliance, तो कोल्ड वॉर का एरेनाज जो थे वो सीमित थे, ठीक है। आप जैसे देखोगे तो cold war rolled from one arena to different arena, ठीक है, अलग-अलग पार्ट्स में कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में ऐसे शूटिंग वॉर्स होती रही है। तो उससे आपको क्या देखने को मिल रहा है, उससे आपको देखने को लग रहा है ठीक है बड़ी वॉर नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कोल्ड वॉर ने मतलब जो राइवलरी थी वो खत्म नहीं करी पूरी तरह से, ठीक है। Mutual suspicion led them to arm themselves to the teeth and constantly prepare for war. अब ये चीज आपको यहां पे बहुत अच्छे से समझना होगी। क्या हो रहा है कि
बड़े बड़े पावर्स जो थे, जैसे यूएसए हो गया, यूएसएसआर हो गया, ये आमने सामने नहीं आए एक दूसरे के, आमने सामने नहीं आए। ये क्या कर रहे थे, एक तरह से डमी वॉर लड़ रहे थे। डमी वॉर कैसे लड़ रहे थे कि अब कोरिया में उन्होंने अब सपोर्ट कर दिया, इधर चाइना सपोर्ट कर रहा है, तो यूएस सपोर्ट कर रहा है साउथ कोरिया को, ठीक है। तो ऐसे सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन उन्हें ये चीज समझ भी आ रही थी कि हम अभी तो नहीं लड़ेंगे, लेकिन अगर फ्यूचर पॉसिबिलिटी हो गई कहीं लड़ लें गलती से, तो उसके लिए वो तैयारी जरूर कर रहे थे। देखो कंटेक्स्ट समझना, अब क्या होता है कि बहुत सारी चीजें जब आप, आपको मैंने इसमें कोरियन वॉर भी बता दिया, ठीक है, इसमें हमने देख लिया कि जर्मनी में क्या सिचुएशन थी, तो उसमें आप शायद कंफ्यूज हो जाओ, तो एक बार मैं सारे टॉपिक को समेटता हूं और फिर यहां से आपको एक नया नया डायमेंशन दिखाऊंगा। क्या हो रहा है कि Arenas ऑफ Cold War की अगर हम बात करें तो मल्टीपल एरियाज ऐसे थे जहां पे आपको क्या देखने को मिला, सुपर पावर्स के बीच में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कंफ्लिक्ट्स देखने को मिले, ठीक है, एग्री। अब क्या हो रहा है, डायरेक्ट कंफ्लिक्ट्स देखने को मिल रहे थे, तो इससे एक चीज समझ में आ रही थी कि चलो क्या है कि छोटे छोटे कंफ्लिक्ट्स हैं, बड़ी वॉर में कन्वर्ट थोड़ी ना हो रहे कोई, तो क्या दिक्कत है, चलने तो छोटे छोटे कंफ्लिक्ट्स है वो तो रीजनल लेवल पर होते रहेंगे। लेकिन नहीं, वो रीजनल लेवल पे जो कंफ्लिक्ट्स थे तो उसने राइवलरी को पूरी तरह से कभी खत्म नहीं होने दिया, ठीक है। राइवलरी जब पूरी तरह से खत्म नहीं हुई तो उसका इंपैक्ट क्या हो रहा था पता है कि यूएसए को भी समझ में आ रहा था, यूएस, यूएसएसआर को भी समझ में आ रहा था कि डायरेक्ट अभी तो नहीं लड़ेंगे हम, ठीक है, इतनी बुरी स्थिति नहीं हुई कि डायरेक्ट लड़ लेंगे, लेकिन अगर कल को पॉसिबिलिटी हो गई कि हमें लड़ना पड़े तो क्या करेंगे हम। तो वो सारी सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए क्या हो रहा था पता है, उन सारी सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए there was huge stock of arms being piled up, ठीक है। हथियार जरूर बना रहे थे सब, खाने को रोटी नहीं मिलेगी लेकिन हथियार जरूर बनाएंगे। देखो अब यूएसए की इकोनॉमी जो थी ना, एक चीज समझना बहुत अच्छी, यहाँ पे आपको एक इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव दे रहा हूं कि यूएसए की इकोनॉमी स्ट्रांग थी, ठीक है, US can afford to have weapons, लेकिन अब, अब यूएस के पास वेपन्स है तो यूएसएसआर चुप कैसे बैठेगा। तो यूएसएसआर क्या कर रहा था, अपनी रोटी काट के हथियार बना रहा था, ठीक है। और इसी कारण से कहीं ना कहीं कह सकते हैं हम कि जो उसका इकोनॉमिक डेवलपमेंट था उतना नहीं हो पा रहा था, क्योंकि अब अगर अपना वो पूरा का पूरा पैसा वो डेवलपमेंट में लगाता, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, लोगों के वेलफेयरमेंट में, तो यूएस, यूएसएसआर भी बहुत आगे ग्रो कर जाता। लेकिन यूएसएसआर को क्या करना था, मैच करना था आर्म्स रेस में, तो हथियार तो दोनों तरफ एकदम बहुत तेजी से बन रहे थे, ठीक है, वही हुआ यहाँ पे। तो however since the Cold War did not eliminate rivalry between two alliances, rivalry खत्म नहीं हुई थी, mutual suspicions led them to arm themselves to the teeth and constantly prepare for war. तो वो एक माइंडसेट पीछे ये चल रहा था उनका क्या कि तैयारी तो करते रहो, लड़ाई अगर होती है तो, ठीक है। तो उसका इंपैक्ट ये हुआ कि huge stocks of arms were made to prevent war from taking place, ठीक है। तो उसका उनको सोल्यूशन यही दिखा कि हथियार बनाए चलो बस। वो जो डेटरेंस वाला हमने इफेक्ट पढ़ा था ना, लॉजिक ऑफ डेटरेंस, तो उन्होंने सोचा क्या कि चाहे लड़ाई ना लड़े लेकिन वो हथियार देख के ही क्या रहेंगे, वो चुपचाप बैठे रहेंगे कि इनसे लड़ो मत, इनके पास हथियार है। तो वो लॉजिक ऑफ डेटरेंस, वो डेटरेंस इफेक्ट क्रिएट करने के लिए क्या है, huge stocks of arms were made to prevent war from taking place, ठीक है। The condition gave rise to multiple questions. और अब यहां पे देखो, यहां पे कैसे इंटरनेशनल रिलेशन मूव करता है।
वो चीजें समझने वाली है। अब यहाँ पे एक नया सवाल उठा, पता है, अब इतने जब हथियार बना रहे हो, ठीक है, तो किसी ने एक सवाल सीधा से उठ के पूछ लिया कि इतने हथियार जब बनाए जा रहे हैं हम, तो इन हथियार का होगा क्या, ठीक है, होगा क्या मतलब क्या है कि अब यूज तो कर नहीं रहे हो, अब रखे रखे क्या हो सकता है, रखे रखे एक्सीडेंट हो सकता है। एक्सीडेंट कैसे हो सकता है कि मान लो कोई सोल्जर, किसी सोल्जर की गलती से या फिर किसी सोल्जर की शरारत से अगर किसी एक स्टेट ने दूसरे स्टेट के ऊपर, दूसरे स्टेट के अलाइज के ऊपर, जैसे नाटो और वॉर्सा पैक्ट के हिसाब से मतलब देखिए अलाइज को भी कुछ होता है तो भी वो तो कलेक्टिव उन्होंने सिक्योरिटी अपनी बनाई थी। अगर मान लो खुदा ना खास्ता कहीं गलती हो जाती है, ठीक है, समझना कि ये जो piling up of nuclear weapons हो रहा था, ढेर लगा रहे थे ना, तो इसका इससे एक सवाल यही उठ रहा था कि अगर गलती से भी क्या हो गया कि किसी ने किसी के ऊपर लॉन्च कर दिया वेपन, ठीक है, या फिर एक्सीडेंट ही हो गया, मान लो कि यूएस ने क्या करा, यूएस ने यूएस चेक कर रहे थे अपना वेपन और वहां पे एक्सीडेंटली क्या होता है कि मिसाइल लॉन्च कर दी उन्होंने। अब तो यूएसएसआर को तो ऐसा लगा कि इन्होंने हमला कर दिया और वो उधर से रिटेलिएट कर देगा, और इतने में क्या है कि दो न्यूक्लियर वेपन में तो पूरा दुनिया खत्म हो सकती है, ठीक है। आप सोचो जब कुछ पांच किलोटन, कुछ बारह किलोटन, इतने कैपेबिलिटी वाले एटॉमिक बम्स ने पूरा का पूरा हिरोशिमा नागासाकी तबाह कर दिया था, तो अब तो हजार गुना ज्यादा कैपेबिलिटी थी, हाइड्रोजन बम्स थे उनके पास में, तो वो कितना नुकसान पहुंचा सकते थे। तो इस तरह से क्या है कि ये जो पूरी सिचुएशन डेवलप हुई तो उसमें कुछ क्वेश्चंस उठे गए, ठीक है, और इन क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, इन लॉजिक ऑफ रिस्ट्रेंस, तो ये तो चीज समझ में आई थी कि रिस्ट्रेन करके रखना है, लड़ना नहीं है, ठीक है, लेकिन in logic of restraints and the fear of unforeseen situation of war, ये जो अनफोर्सिन सिचुएशंस थी कि गलती से भी अगर
एक्सीडेंट भी हो गया तो क्या होगा, ठीक है, unforeseen situations of war at times brought leaders on negotiating tables. तो एट टाइम्स लीडर्स जो थे, चाहे कितनी दुश्मनी हो देशों के बीच में, ठीक है, लेकिन ये लीडर्स नेगोशिएटिंग टेबल पे आते थे और सोचते थे कि क्या किया जा सकता है। तो क्या किया उन्होंने, देखो, तो the US and USSR decided to collaborate in limiting और eliminating certain kinds of nuclear and non nuclear weapons. तो उन्हें समझ में आया कि नहीं यार, कुछ तरीके के वेपन्स जो है न्यूक्लियर वेपन्स, नॉन न्यूक्लियर, जैसे बायोलॉजिकल वेपन्स को यूज नहीं करना है, क्यों? क्योंकि वो तो ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट चले जाएगा, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, तो यूएस और यूएसएसआर ने डिसाइड किया कि हम कोलैबोरेट करें और कुछ ऐसी ट्रीटीज साइन कर लें, ठीक है। देखो हमारे बीच में राइवलरी तो खत्म नहीं होगी, उन्होंने भी मान लिया था, लेकिन हम क्या करें, हम कुछ ट्रीटीज साइन कर लें जिससे हम न्यूक्लियर नॉन न्यूक्लियर वेपन्स को लिमिट कर सकें या फिर एलिमिनेट कर सकें, ठीक है। A stable balance of weapons they decided could be maintain through arms control. अब ये चीज इंपॉर्टेंट है, देखो आप इस चैप्टर का लास्ट पेज देखोगे ना बुक में, तो आपको वहां पे कुछ ट्रीटीज के बारे में दिया है, ठीक है। यूजुअली उसको स्किप कर दिया जाता है, लेकिन हम पढ़ेंगे उससे, तो एक वीडियो उस पर बना दूंगा मैं आर्म्स कंट्रोल पे, चिंता मत करना, ठीक है। तो कुछ आर्म्स कंट्रोल वगैरह ट्रीटीज साइन की गई जिससे हथियारों को कंट्रोल किया जा सके, ठीक। फिर क्या है, starting in nineteen sixties to
Two side sign the significant agreement with a decade, ठीक है, विद इन अ डिकेड। तो 1960s से 70s तक अगर जैसे देखोगे तो मल्टीपल ट्रीटीज साइन की जाती है अलग अलग देशों के द्वारा, मल्टीपल ट्रीटीज साइन की जाती है। These were the limited test ban treaty, ठीक है, पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी जो थी, तो इससे क्या कर दिया गया, उन्होंने बोल दिया, ये लास्ट में पढ़ाऊंगा वैसे, लास्ट में जो आर्म्स कंट्रोल वाला एक्ट है ना, मतलब इसमें इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे। तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी जो साइन की गई थी, तो उसके चलते उन्होंने बोल दिया कि आउटर एटमॉस्फेयर में अंडर, मतलब अंडर वाटर, ठीक है, इन्वायरमेंट में हम क्या करें, न्यूक्लियर वेपन्स की टेस्टिंग ना करें, क्यों? क्योंकि उससे पोल्यूशन हो रहा है, एनवायरमेंट को नुकसान जा रहा है, समझ दिखाई, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या, क्या देखने को मिल रहा है कि कंट्रीज ने रिस्पॉन्सिबली एक्ट किया। अब उन्हें समझ में आ रहा था कि हाँ हम तो हमारी राइवलरी अपनी जगह है, ठीक है, और ये इस तरह से जो अलग अलग मल्टीपल एरेनाज में चुटपुट चुटपुट लड़ाई लड़ी जा रही है, वो लड़ने भी दो उन्हें, ठीक है, उससे हमें मतलब वॉर को रिस्ट्रेन करना है, मेजर वॉर में कन्वर्ट ना होने दे, लेकिन जो वॉर के अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस है उनके बारे में तो हमें सोचना होगा। तो यहाँ मैच्योरिटी दिखाते हुए कुछ ट्रीटीज साइन की गई, जैसे लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी का बताया था मैंने, अब ये न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की बात की गई है, तो इसको इंडिया डिस्क्रिमिनेटरी बोलता है, और जब आप पूरी बुक पढ़ोगे तो आपको इसके बारे में और जगह जगह जिक्र मिलेगा इसका। तो इसके थ्रू क्या कर दिया गया, बोल दिया गया कि भैया अभी तक जितने के पास वेपन्स आ गए आ गए, उसके बाद में अब आगे कोई वेपन्स नहीं बनाएगा न्यूक्लियर वेपन्स, और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा पीसफुल पर्पसेस के लिए, एनर्जी वगैरह के लिए। और इंडिया ने इसीलिए इसका साइन नहीं किया, क्यों? क्योंकि इंडिया को पता था अपने आजू बाजू दोनों तरफ क्या है, हॉस्टाइल नेबर्स है, तो हमारे पास तो न्यूक्लियर वेपन चाहिए, ठीक है। जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चीज़ को ध्यान रखना, ये जो non nuclear non proliferation treaty, proliferation मतलब ये होता है कि मल्टीप्लाई करना, तो वो न्यूक्लियर वेपन्स को रोकने के लिए ट्रीटी साइन करवाई गई थी। आर्म्स कंट्रोल वाले टॉपिक में और पढ़ेंगे इसको हम, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। फिर उसके बाद में क्या है, and the anti ballistic missile treaty. Anti ballistic missile मतलब क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल यानी वो मिसाइल्स जो अपने ऊपर क्या कर सकती है, वॉरहेड पे न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह कैरी कर सकती है। तो इस तरह की missiles, anti ballistic missile system आता है, तो उसको रोकने के लिए एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटीज वगैरह साइन की गई है, ठीक है। तो ये कुछ क्या है जो नेगोशिएटिंग टेबल्स पे एट टाइम्स आए हैं लीडर्स अलग अलग सुपर पावर्स, तो उनके बीच में इस तरह की ट्रीटीज साइन की गई है, ठीक है। Thereafter the super powers held several rounds of arms limitation talks and signed several more treaties to limit their arms. तो इसके बाद में जैसे देखोगे तो SALT one, SALT two, START one, START two, तो इस तरह से उन्होंने क्या किए और भी ट्रीटीज साइन करिए जो हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो this was all about the arenas of cold war. I hope you enjoyed it. अब देखो एक बार चैप्टर को थोड़ा सा रिकॉल करना, क्या है चैप्टर हमारा, the cold war and the non align movement, ठीक है। तो अब क्या है वो कोल्ड वॉर वाली जो पूरी सिचुएशन थी, क्या हुआ कोल्ड वॉर में, कोल्ड वॉर में किस तरह से दो पावर ब्लॉक्स इमर्ज हुए, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। अब एक टॉपिक और है जो शायद आपके लिए फैक्चुअल पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा, कहानियां सुनना हो तो। बुक का मतलब इस तरह से मेन कोर्स का नहीं है वो, लेकिन आपको पढ़ना चाहिए वो। तो जो कोल्ड वॉर टाइमलाइन करके बॉक्स दिया है ना, उसे हम Next Video में डिस्कस करेंगे, कुछ कार्टून्स भी डिस्कस कर लेंगे वहां पे हम, ठीक है। तो वो कोल्ड वॉर टाइमलाइन पढ़ लेंगे थोड़ा सा, और अभी तक की जो स्टोरी पढ़ी है तो उसमें जो जो इवेंट्स थे उनको कनेक्ट कर पाओगे आप उससे, ठीक है। और उसके बाद में हम फिर नॉन अलाइन मूवमेंट के बारे में भी और थोड़ा सा पढ़ना स्टार्ट करेंगे चैप्टर में आगे, क्लियर है।
तो किंडरगार्टन टू class 12th ये सभी क्लासेस के वीडियो लेक्चर्स इसी तरह से Magnet Brains पर अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the cold war timeline. The cold war timeline context समझो। देखो यह जो टॉपिक है ना आपका, यह टॉपिक आपको डायरेक्टली ऐसे सिलेबस में नहीं पूछा जाएगा कि इस साल में क्या हुआ बताओ, लेकिन जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं और class 12th के स्टूडेंट्स भी, आप सभी लोगों को अगर एक ओवरऑल कंटेक्स्ट समझना है ना कि अच्छा क्या-क्या इवेंट्स हुए, तो उस चीज को जानने के लिए, समझने के लिए यह टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उस पर्सपेक्टिव से पढ़ लो, समझ लो। मैं आपको कुछ इवेंट्स के बारे में बताऊंगा, एक, अ, कह सकते हैं कि सिस्टमेटिकली एक अरेंज क्रोनोलॉजिकल मैनर में हमें वो जानने को मिल जाएगा। अब हम देखते हैं 1945 के बाद से जो है तो वो टेंशन जो है बढ़ता चले जाता है, ठीक है। टेंशन और बढ़ता है कब? जब जो लीडर्स हैं अलग-अलग, ठीक है, मतलब यूएसए के और यूएसएसआर के, वो अपने अपने हिसाब से अलग-अलग पॉलिसीज लाते हैं जो एक दूसरे के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में दिखती है, नजर आती है, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ पे देखेंगे 1947 की अगर बात करें तो जो उस समय पे अमेरिकन प्रेसिडेंट थे कौन? हैरी एस टर्मन्स, ठीक है। तो हैरी एस टर्मन जो थे तो उन्होंने टर्मन्स डॉक्ट्रिन करके एक डॉक्ट्रिन लाए थे। Truman's doctrine was about the containment of communism. इस चीज को समझो, मतलब रूजवेल्ट की, आ, हाँ, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट की डेथ के बाद में हैरी एस टर्मन जो है, ठीक है, तो वो प्रेसिडेंट बनते हैं और उन्होंने अपनी पॉलिसी में सीधा कह दिया क्या कि अभी तक जो यूएसए, ठीक है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, मतलब जैसे देखा जाए तो सेकंड वर्ल्ड वॉर में भी लेट एंट्री लेता है यूएसए, कि जो हम, अ, यूएसए वर्ल्ड से अलग रहता था, आइसोलेशन की पॉलिसी में था, वो हम आइसोलेशन छोड़ते हैं और हम एक्टिव इन्वॉल्वमेंट रखेंगे वर्ल्ड पॉलिटिक्स में। और उन्होंने ये बोला कि कोई भी देश अगर किसी भी प्रकार से किसी भी, अ, अ, किसी भी तरह के प्रेशर के अंडर में है, तो ये इनडायरेक्ट एक मैसेज था कि कोई कम्युनिज्म से अगर डरा हुआ है ना तो वो हम, हम उसकी मदद करेंगे। तो जैसे ग्रीस वगैरह जो है तो इनकी मदद करी थी, टर्की की मदद करी थी। तो कंटेनमेंट ऑफ कम्युनिज्म मतलब एक तरह से, अ, यहां पे आप देख सकते हो कि टर्मन्स डॉक्ट्रिन ये थी कि कैपिटलिज्म को बढ़ाना है, कम्युनिज्म को रोकना है, ठीक है। फिर और जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मार्शल प्लान इंट्रोड्यूस करता है यूएसए, ठीक है, 1947 से 52 तक। तो टर्मन्स डॉक्ट्रिन का ही एक्सटेंशन कह सकते हैं कि उस समय पे जो अमेरिकन, अ, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, ठीक है, जॉर्ज मार्शल, तो जॉर्ज मार्शल के द्वारा मार्शल प्लान इंट्रोड्यूस किया जाता है, जिसके चलते यूएस क्या करता है, यूएस एड प्रोवाइड करता है for the reconstruction of western Europe. क्या हुआ था ना सेकेंड वर्ल्ड वॉर में सब एकदम नेस्तनाबूत हो गया था, बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था, फ्रांस फ्रांस की स्थिति बहुत खराब हो गई थी। तो अब उनका वापस से रिकंस्ट्रक्शन करना था और उस वापस से रिकंस्ट्रक्शन के लिए क्या है, ये मार्शल प्लान इंट्रोड्यूस करवाया जाता है, जिसमें वेस्टर्न यूरोप की मदद करता है फाइनेंशियली। कौन? यूएसए। यूएसए के पास बहुत पैसा था क्योंकि यूएसए ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से सेकंड वर्ल्ड वॉर के बीच में इतना हैवी इंडस्ट्रियलाइजेशन किया था जिससे उसने बहुत सारा पैसा इकट्ठा कर लिया था। तो वो क्या करता है, वेस्टर्न यूरोप की मदद करता है रिकंस्ट्रक्शन में। इससे वेस्टर्न यूरोप जो है तो वो यूएसए की तरफ वैसे ही टिल्ट हो जाते हैं। तो जो अलायंस बिल्डिंग का काम चल रहा था ना, इस तरह से होता था, ठीक है। फिर जैसे अगर आप देखोगे 1948 से 49,
अब क्या हो रहा है 48 से 49 बर्लिन ब्लॉकेड। अब बर्लिन की मैंने आपको कहानी पूरी समझा दी थी अच्छे से, ठीक है, पूरी कहानी अच्छे से समझा दी थी कि तो जो पूरा का पूरा जर्मनी था ना, इस पूरे के पूरे जर्मनी को क्या कर दिया गया था, ब्रिटेन को, फ्रांस को ऐसे बांट दिया था। फिर अगली चीज जिस देखोगे तो जो यूएसएसआर के पास था उसमें से भी बर्लिन जो है जगह, कैपिटल सिटी जो था ना, तो कैपिटल सिटी के साथ क्या कहानी थी कि ये अगर मान लो किधर गया, हाँ ये जैसे कैपिटल सिटी था तो कैपिटल सिटी का वेस्टर्न पार्ट जो था वो वेस्टर्न अलायंस के पास में था। अब हुआ क्या था कि यूएसएसआर ने यूएसएसआर ने ब्लॉकेड लगा दिया और बोल दिया कि जो वेस्टर्न ये पार्ट है, ठीक है, वेस्टर्न पार्ट है, इसको जो बेसिक सप्लाईज वगैरह है वो नहीं दी जाएगी, ये बेसिक सप्लाईज वगैरह को रोक दिया था यूएसएसआर ने। किसके लिए? वेस्ट बर्लिन के लिए। तो अब क्या होता है कि बर्लिन ब्लॉकेड होता है, ठीक है, 1948 से 49 तक। तो Berlin blockade by Soviet Union and the airlift of supplies to the citizen of West Berlin by US and its ally. अब क्या हो रहा था ना कि वेस्ट बर्लिन के जो लोग थे वो किसके कंट्रोल में थे, तो वेस्ट बर्लिन के लोगों को अगर जैसे आप समझोगे, ठीक, तो वेस्ट बर्लिन के जो लोग थे वो एक तरह से जो वेस्टर्न अलायंस थी यूएसए, यूएसए के साथ फ्रांस, ब्रिटेन, उनके कंट्रोल में थे, तो इन लोगों को तो उनकी मदद करना पड़ेगी, ठीक है। तो एयरलिफ्ट किया गया था। एयरलिफ्ट किसको किया गया था यहाँ पे, तो जो सप्लाईज रोक दी गई थी, जो ब्लॉकेड लगाया था सोवियत यूनियन ने, तो उस ब्लॉकेड के अगेंस्ट में सप्लाईज पहुंचाई किसने, उस ब्लॉकेड के अगेंस्ट में जैसे आप देखोगे तो सप्लाईज पहुंचाई गई जो वेस्टर्न अलायंसेस थी उनके द्वारा। तो ये सारे इवेंट्स हैं कि कैसे कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में, और this was the first instance, अगर आप समझोगे तो ये पहला इंस्टेंस था जहां पर क्या देखने को मिला, ये पहला इंस्टेंस था जहां पे हमें कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में टेंशन देखने को मिली, डायरेक्ट टेंशन, कि यूएसएसआर ने, सोवियत यूनियन ने ब्लॉकेड लगा दिया है और उनकी मदद के लिए कौन आ गया, उनकी मदद के लिए जैसे अगर आप देखोगे तो ये एयरलिफ्ट कर रहे थे वेस्टर्न अलायंस जो है, तो यूएस और यूएस के जो अलाइज है तो वो वेस्ट बर्लिन की मदद कर रहे थे, ठीक है, बर्लिन ब्लॉकेड वाली कहानी हो गई। फिर आप देखोगे तो अगला क्या है, कोरियन वॉर 1950 से 1953 कोरियन वॉर मैंने आपको समझाया अभी अच्छे से पिछले वीडियो में ही। तो कोरियन वॉर के टाइम पीरियड में भी क्या हो रहा था कि आमने सामने थे, ठीक है, कौन, यूएस और यूएसएसआर, ठीक है। तो उसमें चाइना बैक्ड था नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में यूएस बैक्ड फोर्सेस थी। फिर अगली चीज क्या है, 1954 defeat of French by the Vietnamese at Dien Bien Phu, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बहुत सारी चीजें हैं, क्या हो रहा है कि पहले जो वियतनाम था ना, it was under the France, तो इंडो चाइना वाला जो रीजन था, तो जैसे हम ब्रिटेन की कॉलोनी थे तो वैसे फ्रांस की कॉलोनी था वियतनाम। अब क्या होता है कि वियतनाम को आज़ादी मिलती है, किससे, फ्रांस से। कब मिलती है, तो वियतनाम को जैसे अगर हम आज़ादी की बात करें तो 54 में, ठीक है, 54 में वियतनाम को आज़ादी मिल जाती है। Signing of the Geneva Accord, division of Vietnam along the seventeenth parallel. तो कॉम्पिटिटिव की जो तैयारी करें आपको एक कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पैरेलल से ध्यान रखना, जैसे कि कोरिया जो था ना, कोरिया को नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया में डिवाइड कर दिया था along the thirty eighth parallel. Thirty eighth parallel मतलब 38 डिग्री का वो जो लाइन है, ठीक है, वो तो उस तरह से क्या है यहाँ पे आप जैसे देखोगे
किसकी बात की जा रही है? वियतनाम की। तो वियतनाम को भी इस तरह से डिवाइड कर दिया गया था, ठीक है। जेनेवा अकॉर्ड जो हुआ था साइन, तो उसमें एक नॉर्थ वियतनाम था, एक साउथ वियतनाम था। अब यहाँ पे भी क्या हुआ कि नॉर्थ वियतनाम जो था ना, तो Democratic Republic of Vietnam which was a communist country, and South Vietnam जो था तो स्टेट ऑफ वियतनाम, तो वो वहां के जो लोकल कह सकते हैं नगो दिंदिम, ठीक है, हाँ Ngo Dinh Diem, Ngo Dinh Diem was the ruler over here, ठीक है। तो उसको क्या कर दिया गया था, साउथ वियतनाम की वो दे दी गई थी पावर। अब देखो यहां इतने ही पे चीजें खत्म नहीं होती, ऊपर कम्युनिज्म कम्युनिस्ट कंट्री है, नीचे कैपिटलिज्म। अब क्या होगा दिखती बात, तो फिर आमने सामने कौन हो गए, यूएस और यूएसएसआर। तो इसी तरह से these these are the arenas of cold war, जो हमने अभी पिछले वीडियो में पढ़ के आए ना, कि इस तरह से कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड में क्या हो रहा था, इस तरह से कोल्ड वॉर के टाइम पीरियड पे अलग अलग जगह हमें कंफ्लिक्ट्स देखने को मिल रहे थे, ठीक है, अलग अलग जगह हमें कंफ्लिक्ट्स देखने को मिल रहे थे। ये हो गया। उसके बाद में अगर आप समझोगे तो फॉर्मेशन ऑफ सीटो, तो अब सीटो भी हमने पढ़ के आ चुके हैं कि जब वेस्टर्न अलायंस और ईस्टर्न अलायंस बन रहे थे, तो इन वेस्टर्न अलायंस और ईस्टर्न अलायंस में क्या देखने को मिलता है कि नाटो वॉर्सा पैक्ट हो गया, उसके बाद में जो नाटो नेशंस थे तो उन्होंने क्या किया, अपने रीजन से बाहर जाके भी क्या करना स्टार्ट किया, अलायंस बनाना स्टार्ट किया। तो यहाँ पे South East Asian Treaty Organisation जो बनी, ठीक है, तो इसमें अब क्या आ जाएगा, इसमें जैसे आप देखोगे ना तो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन सारे देशों को उन्होंने अपने साथ मिला लिया था। और साउथ ईस्ट में, ठीक है, साउथ ईस्टर्न साइड में आपको क्या देखने को मिलता है कि ग्रुपिंग बनती है। तो वो डेट मतलब एक क्रोनोलॉजी में बताया जा रहा है कि क्या हो रहा है, कैसे कोल्ड वॉर में टेंशन डेवलप हो रहे हैं। तो 1954 में सीटो बन जाता है, फिर फिर क्या होता है 1954 से 75 तक अगर आप देखते हैं ना, तो मैंने क्या बताया यहाँ पे कि फ्रेंच जो था तो फ्रेंच कॉलोनी से आजाद हो जाता है वियतनाम, ठीक है, वियतनाम को इंडिपेंडेंस मिल गई है, लेकिन प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई। क्या हुआ वियतनाम में, मैंने बताया कि आमने सामने आ गए, ठीक है, नॉर्थ और साउथ वियतनाम जो था डिवाइड हो जाता है अलॉन्ग सेवनटीन्थ पैरेलल, ठीक है, और यहाँ पे फिर क्या होता है, आमने सामने आ जाते हैं यूएस और यूएस। तो यहाँ क्या होता है, आप समझो चीजों को, देखो यूएस और यूएसएसआर कैसे सामने आते हैं। आपको पता है कि जो नॉर्थ वियतनाम था, तो नॉर्थ वियतनाम, देखो पहले पूरे वियतनाम ने आजादी ले ली किससे, फ्रांस से, तो फ्रेंच कॉलोनी था, आजादी मिल गई। अब आजादी मिलने के बाद जो इधर ऊपर नॉर्थ था ना वो कम्युनिस्ट था, नॉर्थ वियतनाम कम्युनिस्ट, और साउथ वियतनाम जो था तो यहाँ पे नॉन कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी अंडर नगो दिन्ह। अब क्या हो रहा था पता है कि यहाँ के जो लोग थे ना, तो यहाँ के जो कम्युनिस्ट लीडर थे, गवर्नमेंट नॉन कम्युनिस्ट थी, लेकिन जो कम्युनिस्ट लीडर थे वो ये चाह रहे थे कि साउथ वियतनाम नॉर्थ वियतनाम दोनों मिल जाए, ये जो डिवीजन है डिवीजन खत्म हो जाए, ठीक है। और अब इस चीज को सपोर्ट कौन कर रहा था, चाइना भी सपोर्ट कर देता था, ठीक है, यूएसएसआर क्योंकि कम्युनिस्ट स्टेट था उधर से भी सपोर्ट था। अब हुआ क्या, अमेरिका को बुरा क्या लगा कि ये यहां से अगर एक तरह से कम्युनिस्ट गवर्नमेंट हटती है, ठीक है, अब जो नगो दिन्ह के अंडर में गवर्नमेंट थी तो वो प्रो अमेरिकन थी, ठीक है, प्रो अमेरिकन थी, तो अगर यहां से कम्युनिस्ट गवर्नमेंट, यहां पे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट स्टैब्लिश हो जाती है, ठीक है, नॉन कम्युनिस्ट गवर्नमेंट हट जाती है, तो उसका डोमिनो इफेक्ट कंबोडिया में देखने को मिल सकता है, लाओस में देखने को मिल सकता है। यहां भी क्या होगा, यहां भी कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बन जाएगी, तो ऐसे तो वर्ल्ड वाइड कैपिटलिज्म की किरकिरी हो जाएगी, ठीक है, लिबरल डेमोक्रेसीज की किरकिरी हो जाएगी। तो उस चीज को चेक करने के लिए अमेरिका क्या करता है, उस चीज को चेक करने के लिए अमेरिका अपनी फोर्सेज उतार देता है, वही यहां पे लिखा है, ठीक है।
तो अमेरिकन इंटरवेंशन इन वियतनाम। और फिर जैसे अब क्या होता है, अमेरिकन इंटरवेंशन जो होता है तो उससे क्या होता है, बहुत सारे अमेरिकन सोल्जर्स की डेथ भी होती है, इस चीज को क्रिटिसाइज भी किया जाता है बैक होम, ठीक, वो सारा सब कुछ हुआ। फिर और कैसे कोल्ड वॉर में चीजें आगे बढ़ रही होती है, तो आप देखोगे 1955 में क्या होता है, साइनिंग ऑफ बगदाद पैक्ट और CENTO, eastern alliance western alliance, ध्यान है। तो सेंटो में क्या क्या जाएगा, अब जैसे अगर आप देखोगे तो उन्होंने टर्की वगैरह को अपने साथ जोड़ना चालू कर दिया था, ठीक है, पाकिस्तान सेंटो का पार्ट बन जाता है। अब पाकिस्तान सेंटो का पार्ट बन जाता है तो अब यहाँ पे एक पॉइंट आप देखोगे कहीं पे कि क्या हो रहा है कि अफगानिस्तान में फोर्सेस को उतार देती है कौन, सोवियत यूनियन, ठीक है, सोवियत इंटरवेंशन इन अफगानिस्तान। तो वो एक तरह से यही था, क्योंकि क्या है, अब सेंट्रल एशिया जो है तो सेंट्रल एशिया में क्या हो रहा है, इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है किसका, जैसे सेंटो वगैरह ये जो ऑर्गेनाइजेशंस बनाई, तो यूएसए का इंटरवेंशन जो है, यूएसए का इन्फ्लुएंस जो है वो सेंट्रल एशिया में बढ़ रहा था, उसको चेक करने के लिए फिर यूएसएसआर भी अपनी फोर्सेस अफगानिस्तान में उतारता है, ठीक है, पाकिस्तान को चेक करने के लिए, क्यों, क्योंकि पाकिस्तान यूएस का पार्टनर हो गया था, हम पार्टनर नहीं बने थे पाकिस्तान, लेकिन पार्टनर चल गया था किसका, कैपिटलिस्ट ब्लॉक में चले गया था वो यूएस के साथ, ठीक है। फिर क्या है देखो, तो सोवियत इंटरवेंशन इन हंगरी, अब ये चीज भी ध्यान रखना है, मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था और जब हमने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस किया था कि ईस्टर्न यूरोप जो है, Eastern Europe was the part of Soviet Union, USSR वाले ब्लॉक में चले जाएगा, ईस्टर्न अलायंस में चले जाएगा। अब क्या होता है कि स्टालिन के अंडर में ही उस टाइम पीरियड से अगर जैसे देखोगे ना, तो जो दूसरे देश थे जैसे हंगरी हो गया, ठीक है, चेकोस्लोवाकिया हो गया, इनके ऊपर एग्रेशन दिखाता था कौन, सोवियत यूनियन, ठीक, यहाँ की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करता था सोवियत यूनियन। तो वही चीज यहाँ पे हो रही है, क्या हो रही है वहां पे जैसे देखोगे तो Soviet intervention in Hungary, Hungary में इस तरह का इंटरवेंशन हुआ, ठीक है, US sponsored Bay of Pigs invasion of Cuba, construction of Berlin Wall. अब देखो ये ये वाला पॉइंट अगर समझोगे तो 61 में क्या हो रहा है, US sponsored Bay of Pigs invasion of Cuba. तो Cuban missile crisis में मैंने आपको बताया भी था और ये कि क्यूबा जो है तो क्यूबा में क्या होता है, क्यूबा में सबसे पहले जो फिदेल कास्ट्रो था, तो फिदेल कास्ट्रो ने क्या किया, बतिस्टा जो एक pro American government, pro American dictator था बटिस्टा, जो पहले रूल कर रहा था, तो उसको फिडेल कास्ट्रो ने तख्ता पलट कर दिया। Fidel Castro was influenced by Marxist, ठीक है, तो वो मतलब यूएसएसआर के साथ में कार्ल मार्क्स, कम्युनिज्म, इन आइडियोलॉजी के साथ में हो गया। तो अब क्या हो रहा है कि फिर अमेरिका को बुरा लगा कि हमारे पास में ही है, ठीक है, और Cuban missile crisis वाला पूरा वो सीक्वल चल रहा था। तो वहां पे क्या होता है कि यूनाइटेड स्टेट्स जो है हमला करती है यहाँ पे बे ऑफ पिग्स पे, ठीक है, बे ऑफ बे ऑफ पिग्स पे, लेकिन यूनाइटेड नेशंस को यहाँ पे क्या कर, ओ सॉरी यूनाइटेड नेशंस कह रहा हूँ, यूनाइटेड स्टेट्स जो है, यूनाइटेड स्टेट्स को यहाँ पर मुंह की खानी पड़ती है, ठीक है। तो फिडेल कास्ट्रो जो है तो अपने कुछ लोगों के साथ में और दो एयरक्राफ्ट थे उनके पास, थोड़े बहुत हथियार थे, उससे ही हरा देते यूएस फोर्सेस को, ठीक। ये सारे इवेंट्स हो रहे होते हैं। फिर क्या होता है, Cuban missile crisis होता है, वो पता है आपको 1962 में। फिर उसके आगे देखोगे तो 65 में क्या होता है, American intervention in Dominica Republic. तो डोमिनिका रिपब्लिक भी वही है। अब क्या हो रहा था ना, ये जो यहाँ पे जैसे देखोगे तो ये जो आइलैंड नेशंस थे, ठीक है, ये जो कैरेबियन सी में आइलैंड नेशंस थे, तो यहाँ पे आप देखोगे क्यूबा के बाजू में जो एक और आइलैंड है, तो वहां पे हाथी और उसके साथ साथ में डोमिनिका रिपब्लिक है। तो अमेरिका को यही डर रहता था कि कहीं उसके आसपास के आइलैंड को बेस की तरह इस्तेमाल ना किया जाए यूएस के ऊपर अटैक करने के लिए। तो अमेरिका यहां पे डोमिनिका रिपब्लिक में इंटरवीन करता है, ठीक।
वो हो गया। उसके बाद में अब आगे और समझना है कहानी, तो हाँ डोमिनिका रिपब्लिक में हो गया कंस्ट्रक्शन ऑफ बर्लिन वॉल, ये पॉइंट रहेगा हमारा। अब इस बीच में क्या हो रहा था, जैसे हमने आपको बताया कि बर्लिन जो है उसको भी डिवाइड कर दिया था, जर्मनी को तो करा ही करा था, कैपिटल सिटी को भी ईस्ट बर्लिन वेस्ट बर्लिन में। तो अब जो ईस्ट बर्लिन वेस्ट बर्लिन में डिवाइड किया गया था ना, तो यहाँ पे एक पॉइंट ये भी है कि यहाँ पे जो Democratic Republic of East Germany था, ठीक है, ईस्ट जर्मनी मतलब यूएसएसआर का जो पार्ट था, तो यूएसएसआर ने क्या देखा पता, यूएसएसआर को एक बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा था कि लोग जो है वो ईस्ट बर्लिन से भाग भाग के वेस्ट बर्लिन में जाते थे। क्यों वेस्ट बर्लिन में जाते थे पता है? जैसे जो पूरा जर्मनी था, पूरा जर्मनी को तो डिवाइड कर ही दिया था उन्होंने, तो इधर इनका तीनों का हिस्सा हो गया, फ्रांस का, यूके का, यूएस का, और जो यूएसएसआर का हिस्सा था उसमें बर्लिन था, बर्लिन को भी दो हिस्से में डिवाइड कर दिया था। तो लोग भाग भाग के यहां से इधर जाते थे, ठीक है, ईस्ट बर्लिन से वेस्ट बर्लिन में जाते थे। क्यों? क्योंकि वेस्ट बर्लिन में डेवलपमेंट अच्छा था, ठीक है। ईस्ट बर्लिन में लोग भूखे मर रहे थे और उल्टा स्टालिन के टाइम पीरियड में क्या हो रहा था कि यहाँ के सारे रिसोर्सेस रशिया के डेवलपमेंट के लिए ले जाए जाते थे, इनके पास कुछ नहीं बचता था। तो ये सारी सिचुएशंस जो डेवलप हो रही थी, इनसे चिंतित होकर क्या हुआ पता है, बर्लिन वॉल बनाई गई। बर्लिन वॉल क्या थी? तो बर्लिन में यहाँ पे ऐसी वॉल बना दी गई एक, ठीक है, इसको क्या कर दिया, और क्योंकि आजू बाजू का ये जो एरिया था पूरा ये वाला, तो ये ईस्ट जर्मनी जो था इट वॉज अंडर यूएसएसआर, तो चारों तरफ से क्या कर दिया गया, वेस्ट बर्लिन को बंद कर दिया गया, ठीक है। 1961 में दीवार बनाना चालू कर दी थी। तो अब क्या होता है कि यहाँ पे इसको जब बंद कर दिया गया था, ये इसलिए किया गया था ताकि लोग ना भागे कुल मिला के, ठीक है। तो वो शर्म की बात होती थी ना कि यूएसएसआर के अंडर में जो जर्मनी उसमें डेवलपमेंट नहीं, लोग इसलिए माइग्रेट करके चले जा रहे उधर। तो यहाँ पे बर्लिन वॉल बनाई गई और बर्लिन वॉल बहुत समय बाद गिरेगी, कब गिरेगी, 1990 में, ठीक है। ये सारे डेवलपमेंट्स हो रहे थे। तो बर्लिन वॉल का construction, Cuban missile crisis, Dominica Republic में हमला, सोवियत इंटरवेंशन इन चेकोस्लोवाकिया, तो सोवियत का इंटरवेंशन वही, तो चेकोस्लोवाकिया में भी इंटरवीन करता उसी तरह से जिस तरह से हंगरी में इंटरवीन करा था। तो वहां की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करके वहां पे कम्युनिस्ट गवर्नमेंट स्टैब्लिश करना, ये ऑब्जेक्टिव रहता था सोवियत यूनियन का। फाइन, फिर और क्या है, तो अब अगर जैसे देखेंगे 68 के बाद में 72, ये इवेंट बहुत इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखना, ठीक है। US president Richard Nixon visit to China. अब क्या हो रहा है देखो, चाइना जो है किसका अलाई माना जा रहा है, नेचुरल अलाई, मतलब अगर आइडियोलॉजिकली समझा जाए तो कम्युनिस्ट चाइना, कम्युनिस्ट यूएसएसआर, तो भाई भाई होना चाहिए। लेकिन अब हो क्या रहा था, मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में यह भी समझाया था कि एट टाइम्स वो जो अलायंस बन रहे थे तो उनमें भी स्प्लिट्स देखने को मिलते थे। चाइना और यूएसएसआर मतलब सोवियत यूनियन और चाइना ऐसे आइडियोलॉजिकली कम्युनिस्ट कंट्रीज थी, लेकिन वो कभी-कभी आपस में भी लड़ पड़ते थे टेरिटरीज को लेके, ठीक है, टेरिटरीज को लेके आपस में लड़ पड़ते थे। और इनफैक्ट चाइना और यूएस के बीच में भी लड़ाई थी, लेकिन उन सारी लड़ाइयों को भूलते हुए यूएस और चाइना ने अपने रिलेशंस को इंप्रूव करा। और 1972 में जो यूएस प्रेसिडेंट थे निक्सन, ठीक है, रिचर्ड निक्सन, तो रिचर्ड निक्सन चाइना जाते हैं, ठीक है, चाइना जाते हैं। और ये एक तरह से दिखाता है कि चाइना जो है तो धीरे-धीरे कैपिटलिस्ट हो रहा था। क्यों? क्योंकि चाइना में भी इंडस्ट्री वगैरह इन सारी चीजों को बढ़ाने की बात की जा रही थी और ये सब कुछ हो रहा है और इसमें यूएसएसआर को बताया ही नहीं था, ठीक है। तो अभी आप इंटरेस्टिंग कार्टून भी देखोगे एक आगे।
तो ये सारे डेवलपमेंट्स हो रहे थे, ठीक है। US president Richard Nixon visits to China 1972, एक इंपॉर्टेंट इवेंट है वर्ल्ड हिस्ट्री में। जब आप पैटर्न्स को समझते हो तो इस इंपॉर्टेंट है कि चाइना जो है तो कम्युनिस्ट से कैपिटलिस्ट की तरफ मूव कर रहा है। रिचर्ड निक्सन और यहाँ पे देखोगे तो माओ जेडोंग, ये दोनों मिल रहे हैं, ठीक है। फिर क्या हो रहा है, वियतनामीज इंटरवेंशन इन कंबोडिया। अब क्या हो रहा है, मैंने आपको जो बताया जैसे वियतनाम में वो तो चले गया था, कौन, यूएस, यूएस ने वहां पे हार भी खाई, हार ऐसी खाई कि जो वियतनाम था तो पूरा वियतनाम अल्टीमेटली कम्युनिस्ट बनता ही है, और वियतनाम कम्युनिस्ट बनता है वो बोलता है आजू बाजू में अभी रुको डोमिनो इफेक्ट दिखाते हैं हम आपको, ठीक है। तो जो चिंता थी किसको, यूएस को, वही हुआ। कंबोडिया में वियतनामीज इंटरवेंशन होता है 78 89 उस बीच में, ठीक है। 79 89 में फिर क्या होता है, सोवियत इंटरवेंशन इन अफगानिस्तान। जैसे मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान क्लोज अलाई होते जा रहा था किसका, यूएस का, तो उसको चेक करने के लिए उसके बाजू की टेरिटरी कौन सी, उसके बाजू की टेरिटरी थी अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान में फोर्सेस उतार देता है सोवियत, ठीक है, सोवियत इंटरवेंशन इन अफगानिस्तान। 85 आते आते क्या होता है यहाँ पे, अब अब देखोगे तो यूएसएसआर का इस समय पे लीडर कौन है, मिखाइल गोर्बाचेव, ठीक है। तो मिखाइल गोर्बाचेव जो था, तो Gorbachev becomes the president of USSR, begins the reform process. ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि अभी तक जो यूएसएसआर यूनियन था ना, अब वो चाहे बांध के रखा हो, ठीक है, कहने को यूनियन था लेकिन जबरन बांध के रखा था हंगरी, चेकोस्लोवाकिया, इन सारे देशों को। तो तो अब क्या होता है कि गोर्बाचेव जब क्या बनता है, प्रेसिडेंट बनता है यूएसएसआर का, मिखाइल गोर्बाचेव, तो वो अपनी पॉलिसी लाता है, और मिखाइल गोर्बाचेव की पॉलिसीज को दो नामों से जाना जाता है, इंपॉर्टेंट है, लिखना चाहो लिख लो, ठीक है। क्या है तो पेरेस्ट्रोइका एंड ग्लासनोस्ट, ठीक है। पेरेस्ट्रोइका मतलब क्या है, पेरेस्ट्रोइका, पेरेस्ट्रोइका का मतलब यह है कि धीरे धीरे पॉलिटिकल पार्टी, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स आएंगे यूएसएसआर की कंट्रीज में। तो उन्होंने बोला था कि अब आपको यूएसएसआर की कंट्रीज को ऑटोनॉमी दी जाएगी, पेरेस्ट्रोइका। ग्लासनोस्ट मतलब क्या है, ओपननेस। हम क्या करेंगे कि कम्युनिस्ट कंट्री क्लोज थी बहुत ज्यादा, अब क्या करेंगे, ओपन करेंगे अपनी इकोनॉमीज को। तो गोर्बाचेव की ये जो पॉलिसीज थी पेरेस्ट्रोइका की, ग्लासनोस्ट की, ठीक है, ये मिक्स्ड रिएक्शन लाती है और कहा जाता है कि इन्हीं पॉलिसीज के बाद से क्या होता है, डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट होता है, और वही होता है। तो 1989 आते आते क्या है, फॉल ऑफ बर्लिन वॉल। तो जो मैंने बर्लिन वॉल बताया था ना, तो अब क्या है, लोग बहुत परेशान हो चुके थे, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा था, वह कहां पे ईस्ट बर्लिन में, और ईस्ट बर्लिन के लोग माइग्रेट तो करते ही थे, उन्होंने देखा कि ये जबरन पार्टीशन करके रखा है, तो बर्लिन वॉल को गिरा दिया जाता है 1989 में, ध्यान रखना। Mass protest against government in Eastern Europe. तो ईस्टर्न यूरोप की जो कंट्रीज थी उनमें वहां की जो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट थी उनके अगेंस्ट में मास प्रोटेस्ट हुआ, बढ़ चढ़ के लोगों ने प्रोटेस्ट किया, और जो मास प्रोटेस्ट हुआ तो उस मास प्रोटेस्ट का नतीजा क्या निकला कि यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट होता है, ठीक है, यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट होता है। जर्मनी जो ईस्ट जर्मनी किसके अंडर में था, यूएसएसआर के अंडर में था, वो मिल जाता है वेस्ट जर्मनी से, जर्मनी का यूनिफिकेशन होता है, बर्लिन वॉल गिरा दी जाती है, ठीक है। तो disintegration of Soviet Union and the end of Cold War. Cold War था यूएसए यूएसएसआर के बीच में, यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ, सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हुआ, मतलब कोल्ड वॉर खत्म, ठीक है। तो I hope आप कनेक्ट कर पाए कितने सारे इवेंट्स जो थे जो शायद चैप्टर में स्पेसिफिक नहीं दिए लेकिन टाइमलाइन से हमने सीखा, ठीक है।
तो इस तरह से पूरा का पूरा जो एक सिस्टम था बना जो हमने वो डिस्कस किया है, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। तो ये क्लियर हुआ आपको। अब आगे क्या है, अब देखो ये तो बर्लिन वॉल को तोड़ रहे हैं, फिर अब जर्मनी जो है तो यूनिफाइड जर्मनी कुछ इस तरह से ऐसा एक साथ आ जाएगा, ये यूनिफाइड जर्मनी हमें देखने को मिलेगा, ठीक। अब यहाँ पे दो कार्टून है, तो कार्टून वाले जो क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है, उनको थोड़ा सा ध्यान देंगे हम। वैसे तो स्पेसिफिक वीडियोस बना सकते हैं कार्टून के लिए, चैप्टर के साथ में भी डील करते चलते हैं। पॉलिटिकल स्प्रिंग, अब क्या ये इंडियन कार्टूनिस्ट हैं कुट्टी, ठीक है, तो उन्होंने बनाया है, he was very famous cartoonist. तो अब अगर देखिए समझे तो उन्होंने वो जो मैंने आपको बताया 72 में निक्सन जो है, तो निक्सन की विजिट होती है चाइना, ठीक है, तो निक्सन और चाइना देखने को मिल रहा है, माओ जेदांग है, निक्सन है। तो उस समय पे क्या यूएसएसआर को अंधेरे में रखा गया, China makes over over times कह सकते हो, over times to the USA. तो यूएसए और चाइना पास आ रहे थे, नजदीक आ रहे थे, ठीक है। और यूएसएसआर जो है तो यूएसएसआर जो बिलीव में था किसके कि चाइना उसके साथ होगा, वो नहीं होता है, तो उस उस चीज को दर्शाया गया है इस कार्टून के थ्रू। फिर आप जैसे यहाँ पे देखोगे तो प्रेसिडेंट जॉनसन, ठीक है, तो जॉन एफ कैनेडी के बाद में ये बने थे, हाँ, जॉन एफ जॉन एफ कैनेडी के बाद में प्रेसिडेंट जॉनसन थे। तो president Johnson is in more troubles over Vietnam. तो वियतनाम में जो फोर्सेज उतारी गई थी ना 54 के बाद में अमेरिकन फोर्सेस, तो वो अमेरिकन फोर्सेस क्या है एक तरह से सेल्फ डिस्ट्रक्टिव थी। सेल्फ डिस्ट्रक्टिव कैसी थी कि लेना ना देना आइडियोलॉजी के चक्कर में उतर गए, नुकसान हुआ वहां पे बहुत। तो बैक होम क्या होता है कि अमेरिकन गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया जाता है। तो जैसे इन्होंने सोचा था क्या कि ये वियत कांग्रेस जो थे, वियत कांग्रेस मतलब वियतनाम की कांग्रेस की बात की जा रही है, वियतनाम की गवर्नमेंट की, कि वियतनाम को हम क्या कैपिटलिस्ट बना देंगे, प्रेसिडेंट जॉनसन ने सोचा था, लेकिन his attempt was a failure. तो उल्टा ये उनको भारी पड़ गया, ये उनको खाने गए थे, उसने उनको खा गया, ठीक है। तो कार्टून के थ्रू बड़ा बहुत अच्छी तरीके से डिपिक्ट किया उस चीज को, क्लियर। तो फूड फॉर थॉट ये कार्टून हो गया इंपॉर्टेंट, तो इन कार्टून्स को ध्यान रखना है आपको। क्लियर हुआ टाइमलाइन। तो अब हम कहां चलेंगे, अब देखो अगर हम समझे यहाँ पे तो हमने क्या देखा अभी तक चैप्टर में, थोड़ा सा रिकॉल करो कि हमने एक बार टाइमलाइन समझ ली, कोल्ड वॉर वाले पीरियड को समझ लिया, कोल्ड वॉर में जो जो इवेंट्स हुए सबको समझ लिया। अब चैप्टर का नाम जो नया बदला है वो चैप्टर का नाम क्या कर दिया है, ठीक है, जैसे आप ncert के आप सिलेबस में देखोगे तो अब जो चैप्टर का नाम ऐसा भी लिखा जाता है क्या कि cold war and the non aligned movement. तो ये नॉन अलाइन्ड मूवमेंट क्या है, क्या ये अल्टरनेटिव है ये जो दोनों पावर ब्लॉक्स लड़ रहे थे उसका, ठीक है। तो वो जो सारी चीजें हैं आपकी, सारे जो डाउट्स हैं वो हम Next Video से क्या करने वाले हैं, वो सारे डाउट्स हम Next Video से नॉन अलाइन्ड मूवमेंट वाले टाइप का जो हमारा टॉपिक है ना उसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलो, तो Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। जी हाँ, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे challenge to bipolarity. Challenge to bipolarity topic को समझो, आधा टॉपिक मतलब हेडिंग को समझोगे आधा टॉपिक यहीं समझ में आ जाएगा।
हमें पता है कि कोल्ड वॉर वाले टाइम पीरियड में वर्ल्ड जो है दो ब्लॉक्स में, दो सुपर पावर्स के बीच में क्या हो गया था, बट गया था, ठीक है। कैसे? तो एक तरफ यूएस, एक तरफ यूएस है जो कैपिटलिज्म को, लिबरल डेमोक्रेसीज को दर्शाता है, दूसरी तरफ यूएसएसआर है जो कम्युनिज्म को, सोशलिज्म को दर्शाता है। अब क्या है, अब हम जो थे, ठीक है, हम मतलब क्या, एज ए नेशन जब हम 1947 में आजाद होते हैं, मिठाई विठाई बंटती है, वो तो सब हो गया। उसके बाद में जैसे हमारे सामने चैलेंज क्या आता है पता है, हमारे सामने चैलेंज ये आता है कि आप किस टीम में जाओगे, ठीक है। तो यूएस के पास जाएंगे यूएसएसआर ना खुश, यूएसएसआर के पास जाएंगे मतलब इस ब्लॉक में जाएंगे तो ये वाला ब्लॉक ना खुश। तो उस पूरी सिनेरियो में, उस पूरी सर्कमस्टांसेस में हमें रास्ता ढूंढना था, ठीक है। तो जो वर्ल्ड उस समय पे बायपोलर था ना, दो पोल्स में डिवाइडेड था, हम वहां पे कैसे उस बायपोलर वर्ल्ड को चैलेंज करेंगे। इनफैक्ट यहां ऐसा भी लिखा जा सकता है सॉल्यूशन टू बायपोलैरिटी, कि बायपोलैरिटी जो थी, वर्ल्ड दो पोल्स में जो डिवाइडेड था, वहां पे आप क्या सॉल्यूशन निकालोगे, ठीक है। वही सारी चीजें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, मजेदार हैं। तो थोड़ा सा कनेक्टिविटी ऐसे डेवलप करो। देखो कोल्ड वॉर का कंटेक्स्ट आपने समझ लिया पूरा। अब उस कोल्ड वॉर में जो थर्ड वर्ल्ड नेशंस थे उनके लिए क्या प्रोस्पेक्टस था वो आपको यहां जानना है, फाइन। और एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या थी, हाँ, कि आप जैसे अब चैप्टर का जो नाम हुआ है नया सा, वो क्या है, cold war and the non align movement. तो हम वो नॉन अलाइन मूवमेंट जो है उसे यहां से समझते चल रहे हैं। क्लियर है? चलो ठीक है। तो वो जो पूरी सिचुएशन थी, जो पूरा कंटेक्स्ट था, तो it was in this context the non alignment offered a new non alignment offered the newly decolonized countries of Asia, Africa and Latin America a third option not to join either alliance. ठीक है, यहां पे ध्यान रखना क्या हो रहा है कि कंटेक्स्ट आपको समझ में आया। अब इस बुरी स्थिति में, ठीक है, इस, मतलब कह सकते हैं कि ऑप्शंस हार्ड होते हैं ना कभी-कभी, वही वाली सिचुएशन थी। और हमारे लिए नहीं सिर्फ, हमारे साथ साथ में और भी बहुत सारे देश थे। कौन कौन से? तो जैसे अगर आप देखोगे Asia, Africa, Latin America, world map लेकर बैठे हो, मैंने आपसे कहा है कि जब भी पढ़ो वर्ल्ड मैप जरूर लेकर बैठना। क्यों? क्योंकि अब एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका, हो सकता है कि आप कुछ लोगों को तो एकदम सारी चीजें क्या हो गई है, ध्यान हो गई है, कुछ स्टूडेंट्स को नहीं है ना, तो वो आप जब क्या है कि चीजों को रटने की जगह विजुअलाइज करते हो कि अच्छा वर्ल्ड में कहां क्या चल रहा है, ठीक है, वर्ल्ड मैप के हिसाब से, आप पिक्चर के हिसाब से जब पढ़ रहे हो तो वो आसान रहता है, सिंपल, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है कि एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका में जब जो नए नए देश आजाद हो रहे थे, जैसे हम आजाद हुए 1947 में, वैसे ये आप देखोगे तो अफ्रीका में बहुत सारी कंट्रीज आजाद हो रही थी, और इनफैक्ट अफ्रीका में तो लेट नाइन्टीज तक, 2000 तक देश आजाद होते रहेंगे। फिर आप देखोगे तो लैटिन अमेरिका जो है तो वहां पे देश आजाद हो रहे थे। तो इस कंटेक्स्ट में क्या है, इस कंटेक्स्ट में अगर आप समझेंगे वर्ल्ड वाइड सिचुएशन क्या थी कि आप आजाद हुए और गेट से बाहर निकल रहे हो, आपको लेने के लिए दो लोग खड़े हैं कि हमारे साथ चलो, हमारे साथ चलो। तो उस पूरे सिनेरियो में नॉन अलाइनमेंट जो था, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मतलब क्या होता है, नॉन अलाइनमेंट मतलब ना इसके साथ ना उसके साथ। थर्ड वे आउट क्या रहेगा हमारा कि not to join either alliance, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मतलब not to join either alliance. ये चीज एक अच्छा ऑप्शन प्रोवाइड कर रही थी जो न्यूली डीकोलोनाइज्ड नेशंस थे, और जरूरी भी था। देखो अगर हम क्या है न्यूली डीकोलोनाइज्ड नेशंस जो थे, अगर वो किसी एक ब्लॉक को ज्वाइन कर लेते, से
फॉर एग्जांपल यूएस को ज्वाइन कर लेते या फिर यूएसएसआर को ज्वाइन कर लेते। तो अगर हम यूएस के साथ जाते ना तो हम तो अभी क्या है, इन्फेंट है, मतलब जो न्यूली डिकोलोनाइज कंट्रीज थी उस समय पे वो तो इन्फेंट थी, अब वो बड़े बड़े जाइंट के साथ में हो गई, तो एक जाइंट के साथ जुड़ जाओगे तो आप अपने आप को बड़ा तो फील करोगे, लेकिन वो दूसरा जाइंट आपको खाने के लिए बैठा रहेगा, ठीक है, आप मतलब यहाँ दुश्मनी फिजूल की ले लोगे। तो उस कंटेक्स्ट में नॉन अलाइन मतलब जो न्यूली डिकोलोनाइज कंट्रीज थी जो नॉन अलाइनमेंट को फॉलो करने वाली, उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन था कि हाँ नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी को फॉलो किया जाए। नॉन अलाइनमेंट मतलब किसी के साथ नहीं होना, किसी के साथ अलाइन नहीं होना है, अपनी लाइन खुद बनाना है, ठीक है, नॉन अलाइन, ठीक, समझ में आया नॉन अलाइनमेंट क्या है। तो therefore the non alignment movement emerge. तो नाम, अब इसको नॉन अलाइनमेंट, नॉन अलाइनमेंट बहुत लंबा लगता है, ठीक है, और टंग ट्विस्टर सा भी है वो, तो उसको हम नाम बोलेंगे, नाम से समझ जाओगे ना आप, उसका नाम नाम है, ठीक। अब क्या हो रहा है आगे देखो, तो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ नाम, तो ये जो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट स्टार्ट हुआ या फिर जो नाम जो है इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया गया है, ये किसने स्टैब्लिश किया, कैसे स्टैब्लिश किया, आइडिया कहां से आया? तो तीन दोस्त हैं, ठीक है, तीन दोस्त की कहानी बताते हैं हम आपको। तो the roots of NAM went back to the friendship between three leaders. Yugoslavia के जो जोसेफ ब्रोज टीटो है, युगोस्लाविया मैंने आपको भी मैप पे बताया भी था ना प्रीवियस वीडियोस में, जिसमें समझाया था मैंने कि युगोस्लाविया की क्या कहानी है, ठीक है। तो युगोस्लाविया एक तरफ इधर आप देखोगे वेस्टर्न ब्लॉक, इस तरफ ईस्टर्न ब्लॉक, और बीच में वो जो ग्रीन कलर का शेडेड पार्ट था उसमें क्या है, उसमें था वो कम्युनिस्ट, लेकिन वो बोल रहा था कि नहीं फॉर्मली ना मैं वेस्टर्न ब्लॉक को ज्वाइन करूंगा ना ईस्टर्न ब्लॉक को ज्वाइन करूंगा मैं, ठीक है। वो जैसे आप देखोगे तो वो ना, नाम कंट्रीज जो है तो उसमें फाउंडिंग मेंबर्स में आएगा। तो युगोस्लाविया जो था तो headed by Josip Broz Tito, India Jawaharlal Nehru and Egypt's leader Gamal Abdel Nasser, ठीक है। तो ये तीन दोस्त जो थे, इन तीनों ने मतलब एक रफ आइडिया ऐसा तैयार किया कि हाँ एक ऐसा अल्टरनेटिव होना चाहिए कि ये जो देश हैं जो नए नए आजाद हो रहे हैं, इनको दोनों ही ब्लॉक में ना जाते हुए कोई अपना तीसरा रास्ता निकल के आ जाए, नॉन अलाइनमेंट का रास्ता निकल के आ जाए, ठीक है। तो मीटिंग हुई थी कहां पे, 1956 में, काई की मीटिंग थी, तो बैंडुंग कॉन्फ्रेंस थी इंडोनेशिया में, ठीक है। तो पहले क्या होता था, ए, एशिया अफ्रीका जो यूनिटी है, एशिया अफ्रीका यूनिटी को लेके बहुत वो चलता था कि हाँ एशिया और अफ्रीका जो है दोनों की स्थिति एक जैसी, क्योंकि आप देखोगे यूरोप और वो जो है अमेरिका वो तो लड़ाई में परेशान थे उधर सब, ठीक है। तो एशिया अफ्रीका जो नए नए देश उस समय उभर के आ रहे थे इंडिपेंडेंट नेशंस, तो उनके यूनिटी की बात की जाती थी। और एक बैंडुंग कॉन्फ्रेंस हुई थी, बैंडुंग कॉन्फ्रेंस इंडोनेशिया में हुई थी 1956 में। तो उस बैंडुंग कॉन्फ्रेंस में क्या होता है कि ये तीनों लीडर्स मिलते हैं, उनके साथ में इंडोनेशिया के जो लीडर थे सुकार्नो, ठीक है, ठीक, फिर फिर क्या है कामवे नुकुरमा, ठीक है, कामवे नुकुरमा, तो ये कुछ और लीडर्स थे। तो इंडोनेशिया के सुकार्नो और घाना के, ठीक है, घाना अफ्रीकन नेशन हो गया, घाना के कामवे नुकुरमा, तो ये सारे पांचों मेंबर्स जो थे, पांचों लीडर्स जो थे, ये पांचों लीडर्स इन्होंने भी मतलब इन दोनों ने भी क्या किया, उस आइडिया को स्ट्रांगली सपोर्ट किया कि हाँ यार बात तो सही बोल रहे हैं, ठीक है, कि एक नाम नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जैसा एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाना चाहिए जिससे क्या है कि प्रेशर ना हो। अब देखो प्रेशर क्यों ना हो वो भी मैं समझाता हूं कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के पीछे का आइडिया यही था। क्या होता था ना कि जो कंट्रीज थी, कंट्रीज अगर किसी एक सुपर पावर को ज्वाइन कर लेती थी तो they They just became the pawn of that, ठीक है, समझते हो ना, पॉन जो प्यादा होता है तो प्यादा बन जाता था देश, ठीक है, उसकी सॉवरेनिटी खत्म हो जाती थी। एक न्यूली इंडिपेंडेंट नेशन है, ठीक है, उसके एस्पिरेशंस है कि हमारा देश ऐसे बढ़े, आगे बढ़े, या हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन अब क्या हो रहा है कि उस सिनेरियो में वर्ल्ड वाइड उस समय जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स चल रही थी उसमें आप किसी भी एक ब्लॉक में जा रहे हो तो आप फिर उस ब्लॉक के प्यादे बन के रह जाओगे, वो ब्लॉक आपको आप उसके मोटिव्स के लिए इस्तेमाल करेगा, ठीक है। तो वहां पर एक अच्छा अल्टरनेटिव निकल, निकल के आ रहा था नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का। So these five leaders came to be known as five founders of NAM. अब एक इंपॉर्टेंट चीज, जैसे जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप भी आगे कोई एग्जाम देंगे क्लास इलेवंथ के स्टूडेंट्स भी, तो ये कुछ बेसिक कंसेप्ट्स हैं और क्या पूछा जाता है एग्जाम्स में, पॉलिटिक्स से, वर्ल्ड पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ चीजें जो पूछी जाती है, तो इसी तरह से कि ये प्रोमिनेंट मूवमेंट है, क्योंकि आप ह्यूमन हिस्ट्री को समझोगे, ठीक है, अब मतलब ह्यूमन हिस्ट्री तो बहुत बड़ी चीज होगी, मॉडर्न हिस्ट्री को जैसे समझते हो, वर्ल्ड पॉलिटिक्स को समझते हो, तो it is one of the most important event of world politics. तो उसके फाउंडर मेंबर्स कौन थे, पहली मीटिंग कहाँ हुई, बैंदुंग कॉन्फ्रेंस जो थी, फिर वो फॉर्मल मीटिंग नहीं थी एक तरह से देखा जाए तो वहां पे आइडिया डिस्कस किया गया था, आइडिया प्रेजेंट किया गया था। कब? 1956 में इस आइडिया पे काम किया गया और जो पहली मीटिंग होती है वो बेलग्रेड में होती है। बेलग्रेड कहाँ है? युगोस्लाविया में, ठीक है। और इसको लीड कौन ने किया था? जिसके देश में वो लीडर बनेगा, ठीक है, ऐसे बोलते हैं ना, मेरे घर क्रिकेट खेलने आया हूं, मेरा बैट है तो मैं कैप्टन बनूंगा, ठीक, वो सारी चीजें रहती है। तो उस तरह से युगोस्लाविया में जोसेफ ब्रॉज टीटो जो थे तो वो इस मीटिंग को हेड करते हैं। तो first non aligned summit was held in Belgrade, second Cairo में हुई थी, ठीक है, इजिप्ट। तो इस तरह से क्या होता है कि पहली मीटिंग कहां होती है? बेलग्रेड युगोस्लाविया में होती है। समझ में आया एस्टैब्लिशमेंट, बैकग्राउंड समझ में आ गया एस्टैब्लिशमेंट कैसे होता है नाम का, तो ठीक है, हीरोज। तो अब यहां पे देखोगे नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के लिए जोसेफ ब्रोज टीटो, ठीक है, और ये सब कैपिटल कर लेना। जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू की बात करें तो हम इंडिया, मतलब इंडिया के प्राइम, प्राइम मिनिस्टर और रिप्रेजेंट कर रहे थे फाउंडिंग मेंबर की तरह। फिर गमाल अब्दुल नसीर इजिप्ट, ठीक है, मतलब कह सकते हैं कैरिस्मेटिक लीडर ऑफ इजिप्ट। फिर क्वामे नुक्रुमाह, ठीक है, घाना से, और ये सुकार्नो इंडोनेशिया से। क्लियर है? तो ये पांचों लोग मिलके क्या करते हैं, पांचों लोग मिलके एक तरह से फाउंडिंग मेंबर बन जाते हैं ये। फिर establishment of NAM was the culmination of at least three factors. अब देखो, ये तो मैंने आपको कहानी बता दी पूरी अच्छी तरह से, लेकिन अगर आप नाम का एस्टैब्लिशमेंट को समझते हैं ना, तो तीन फैक्टर्स कहीं ना कहीं अंडर करंट बने हुए थे उस समय पे। क्या? पहला तो cooperation among these five countries. In five countries को ऐसा लग रहा था कि यार हमें तो ये जो क्या बोलते हैं लड़ाई हो रही है दोनों ब्लॉक्स के बीच में, उससे बच के रहना है। तो उन्होंने सोचा कि अपन उनसे बच के रहना, उनकी मदद मत लो, अपन आपस में कॉपरेट करके अपनी इकोनॉमी को, अपनी पॉलिटी को, ठीक है, अपनी सोसाइटी को डेवलप करने की बात करते हैं। तो cooperation among these five countries, तीन तो दोस्त थे, इनको भी दोस्त बना लिया, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो रहा है कि कॉपरेशन देखने को मिलता है इन फाइव कंट्रीज के बीच में वर्ल्ड लेवल पे। Fine, growing cold war tension and its widening area arenas, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि कोल्ड वॉर टेंशन, ये टाइम पीरियड को अगर देखोगे ना, फिफ्टी फोर सिक्सटी वन जब ये मीटिंग हो रही है, आइडिया डिस्कस किया जा रहा है, बेलग्रेड बंदुंग कॉन्फ्रेंस, तो इस टाइम पीरियड में ही क्या हो रहा है पता है, इस टाइम पीरियड में ही कोल्ड वॉर के टेंशन भी बढ़ते जा रहे हैं। जैसे सिक्सटी वन की बात करें तो उसी समय पे आप देखोगे तो
Cuban missile crisis के लिए बैकग्राउंड बन रहा है, ठीक है, बे ऑफ पिग्स पे हमला हो रहा है, तो कोल्ड वॉर टाइम पीरियड में जो टेंशन डेवलप हो रहा था ना, तो उस टेंशन से कुछ तो जो न्यूली डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे उनको टेंशन हो रहा था कि कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि हम भी चपेट में आ जाएं इनकी, ठीक है। तो उनको एक अच्छा अल्टरनेटिव मिल सकता था अगर नाम जैसे एक इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश किया जाए, एक ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया जाए तो, ठीक है। The dramatic entry of many newly decolonised African countries into the international arena, ठीक है। By 1960 there were 16 new African members in UN. अब जैसे देखोगे तो यूनाइटेड नेशंस बन चुका था। यूनाइटेड नेशंस में क्या हो रहा था कि नए नए, क्योंकि नए नए देश आजाद हो रहे थे, ये वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर टू के बाद में क्या धीरे धीरे जितनी भी यूरोपियन कंट्रीज थी ना, तो वो अपनी कॉलोनीज को डीकोलोनाइज करते जा रही थी, और जो न्यूली डीकोलोनाइज्ड नेशंस थे ना, ये सब यूएन यूनाइटेड नेशंस को ज्वाइन कर रहे थे। फिर उनके पास सामने वही ऑप्शन आ रहा था, बात वही फंस रही थी कि यूएस या यूएसएसआर। तो उस पूरे कंटेक्स्ट में नाम का एस्टेब्लिशमेंट बहुत सही बैठ रहा था, ठीक है, बहुत सूट हो रहा था, अप्रोप्रिएट लग रहा था, ठीक है। तो the first summit was attended by 25 member states, ठीक है। तो 25 मेंबर स्टेट्स के द्वारा पहली समिट जो है वो अटेंड की गई थी। उसके बाद में आप जैसे देखोगे तो over the years the membership of NAM has expanded, तो मेंबरशिप बढ़ती चली गई है और, ठीक है, तो मेंबरशिप बढ़ती चली गई। जैसे अगर अभी देखें तो it includes 120 member states and 17 observer countries, ठीक है, 17 ऑब्जर्वर कंट्रीज है, बहुत सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस भी ऑब्जर्वर स्टेटस लेके बैठी है नाम का। आज की स्थिति बता रहा हूं मैं आपको। फिर क्या है, दी लेटेस्ट मीटिंग की अगर बात की जाए तो एटीन्थ समिट जो हुआ था नाम का, वो कहां हुआ था? अजरबैजान में हुआ था इन 2019। अच्छा, नाम की सिग्निफिकेंस एक ये भी समझना कि यूनाइटेड नेशंस के बाद में ये एक ऐसी इंपॉर्टेंट दूसरी इंस्टीट्यूशन हो जाती है जहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, जहां पे आपको इतने सारे मेंबर नेशंस देखने को मिल रहे हैं, 120 मेंबर नेशंस है, और भी ऑर्गेनाइजेशन है। मतलब मैं एक बता रहा हूं कि यूनाइटेड नेशंस के बाद में जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस आती है उनमें एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कौन हो गई, नाम हो गई है। अब एक और चीज समझना कि ये जो बड़ी दिख रही है ना, इस बड़ी के साथ साथ में इसमें एक यूनिक फैक्टर पता क्या है, नॉन अलाइन मूवमेंट में या फिर नॉन अलाइन मूवमेंट से जो ऑर्गेनाइजेशन निकल के आई है, तो यहाँ पे developed countries sorry developing countries का जो प्रपोर्शन है वो ज्यादा है। तो डेवलपिंग कंट्रीज या फिर जिसे हम थर्ड वर्ल्ड नेशंस कहते हैं, वो थर्ड वर्ल्ड नेशंस की एस्पिरेशंस को बहुत अच्छी तरह से समझाया जाता है, ठीक है, आ, समेटे हुए हैं अपने अंदर, कैरी करके चलता है नॉन अलाइन मूवमेंट। अब अगर जैसे वाई what how समझे थोड़ा सा और नॉन अलाइन मूवमेंट का, तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि नॉन अलाइन मूवमेंट नाम जो है, NAM grew into a popular international movement, ठीक है, मेनी कंट्रीज ज्वाइंड इट। क्या होता जा रहा है कि नाम की मीटिंग स्टार्ट होती है जैसे 1961 में हम पहली बार देखते हैं, ठीक है, आ, फिर वहां से क्या होता है, वहां से आप आगे बढ़ोगे ना तो वो पॉपुलैरिटी बढ़ रही है। तो इनिशियली 25 मेंबर्स ने उसको पहली जो समिट थी वो अटेंड की थी, लेकिन अब क्या देख रहे हो आप कि आज की स्थिति में 120 मेंबर्स हैं। तो धीरे धीरे पॉपुलैरिटी बढ़ी है, पॉपुलैरिटी बढ़ने के साथ साथ में बेस्ट ऑप्शन भी लगा है जो न्यूली डिकोलोनाइज नेशंस थे, उन्होंने बोला कि कहाँ चक्कर में पड़ना है यूएस यूएसएसआर की लड़ाई के, ठीक है, ईस्टर्न अलायंस वेस्टर्न अलायंस से बेहतर क्या है कि नाम को ज्वाइन कर लो, फाइन। तो this made the movement less. अब देखो, हाँ, ये पॉइंट भी समझने वाला है कि जैसे जैसे नाम बड़ा होता चला गया ना और नॉन अलाइन मूवमेंट जब बड़ा होते चले गया तो उसका इंपैक्ट क्या हुआ पता है? उसका इंपैक्ट ये हुआ कि जो मूवमेंट था
वो लेस होमोजेनस होता चले गया। लेस होमोजेनस मतलब क्या है कि उसमें हेट्रोजेनिटी बहुत ज़्यादा आ गई है। अब क्योंकि अफ्रीकन नेशंस भी है, अफ्रीकन कोई नेशंस ऐसे जिनकी स्थिति बहुत बुरी है, इंडिया जैसी ए, मतलब एस्पिरेशनल कंट्रीज भी थी उसमें। फाइन, चीज़ें कनेक्ट कर पा रहे हो ना? तो ग्रुप बड़ा हो रहा है, ग्रुप बड़ा होने से क्या होते चला गया, मूवमेंट जो है, नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है वो लेस होमोजेनस होते चले गया, या फिर हम कह सकते हैं this made the movement heterogeneous. अब अलग अलग नेशंस हैं, ठीक है, and also made it more difficult to define it, define in very neat and precise terms. तो अब उससे हो क्या रहा था, उससे ये समझ नहीं आ रहा था कि किस किस के एस्पिरेशंस को दर्शा रहा है नाम, ठीक है। नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है तो वो इतने सारे लोगों, मतलब इतने सारे नेशंस को जब रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो उसका बेसिक आइडिया क्या है, उसको प्रिसाइजली नीटली डिफाइन करना मुश्किल हो रहा था कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो आप बोलोगे कि बिना ऑब्जेक्टिव के बना दिया क्या वो? नहीं, तो ऑब्जेक्टिव निकल के आता है, ठीक है। So what did it really stand for, सवाल ये आता है कि चैलेंजेस तो आप मतलब आपको वो दिख तो रहा है कि हाँ बड़ा होते जा रहा है जैसे जैसे हमारा मूवमेंट, तो उसमें ज्यादा लोग आ रहे हैं, हेट्रोजेनस होते जा रहा है मूवमेंट, तो उस हेट्रोजेनिटी के चलते सवाल ये निकल के आ रहा है कि अब वो आ, क्या दर्शाना चाह रहा है, ठीक है, what does it really stand for. तो increasingly NAM was easier to define in terms of what it was not, ठीक है। अब आप उसको ऐसे मत देखो, जैसे कभी कभी क्या होता है ना कि एक मैं आपको मतलब एक पेडागॉजी समझा रहा हूं कि हम जब पढ़ रहे होते हैं तो हमें ये बताया जाता है सर मुझे ये समझ नहीं आ रहा है, तो मैं आपसे क्या बोलूंगा, चलो वो समझ नहीं आ रहा मत समझो, उसका उल्टा समझ लो, ठीक है, उसका उल्टा समझ लो तो आधा काम आपका हो जाएगा। वही चीज यहां पे बताई गई है कि नाम क्या दर्शाना चाहता था, what does it really stand for, ये क्लियर नहीं हो रहा था, क्यों? क्योंकि वो बड़ा होते जा रहा है। तो it was increasingly NAM was not was easier to define in terms of what it was not. तो ये क्लियर हो गया था कि नाम क्या नहीं है, क्या है वो क्लियर नहीं हो रहा था, तो कम से कम ये तो क्लियर हो गया कि नाम का ऑब्जेक्टिव क्या नहीं है, क्या नहीं था और objective it was not about being a member of an alliance, मतलब हमें किसी भी अलायंस का मेंबर नहीं बनना है, दैट्स इट, ठीक है। हम डिस्क्रिमिनेशन के बारे में, अपार्थाइड के बारे में, मतलब जैसे अलग अलग कॉन्फ्रेंसेज होती जाती है ना, अलग अलग कॉन्फ्रेंसेज में अलग अलग आउटकम निकल के आते हैं। नाम में ये डिसाइड किया गया था, जैसे इंडिया का कंट्रीब्यूशन क्या था कि हमने पंचशील के प्रिंसिपल की बात की नॉन अलाइंड मूवमेंट में, हमने बोला कि हम क्या करेंगे, पीसफुल को एग्जिस्टेंस को इंश्योर करेंगे वर्ल्ड वाइड सारे मेंबर्स के बीच में, डिस्क्रिमिनेशन जो है, अपार्थाइड जो है उसको खत्म करने की बात की गई थी। तो ऐसे क्या है उसके ऑब्जेक्टिव जो है, ठीक है, वेरी नीट और प्रिसाइज टर्म्स उनको डिफाइन करना क्या है मुश्किल होते जा रहा था, क्योंकि उसमें आइडियाज एड ऑन होते जा रहे थे। लेकिन एक चीज ये क्लियर हो गई थी कि what it does not stand for, तो it was not about being a member of an alliance. ये चीज क्लियर थी कि नाम कंट्रीज जो है, नाम कंट्रीज किसी एक अलायंस का पार्ट नहीं है, वो अपने आप में एक अलायंस है, ठीक है। और खैर ये शब्द को भी कहना सही नहीं रहेगा कि वो अपने आप में एक अलायंस है, वो कुल मिला के वर्ल्ड को, वर्ल्ड के डिवीजन के ही अगेंस्ट था, ठीक है, डिवीजन के ही अगेंस्ट था। तो you are required to read between the lines, कहानी समझ में आ रही है ना। तो नाम क्या है, एक थर्ड अल्टरनेटिव निकल के आ रहा था, और वो थर्ड अल्टरनेटिव दो अल्टरनेटिव्स का कह सकते हैं अपोजिट नहीं था, ठीक है, दो अल्टरनेटिव्स के बीच में अकोमोडेशन, उसी के साथ साथ में ऑप्शन, इस तरह से निकल के आया था। आई मेरी बातें समझ में आपको, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं आगे, अब देखो
इतना सबको समझने के बाद में एक चीज ये भी एक मतलब डाउट आ सकता है, या फिर हम उस तरह से बोलेंगे डिफाइन नाम, तो आप ऐसे बोल सकते हो कि नाम का मतलब क्या है कि आइसोलेशन में चले जाना एकदम, नाम का मतलब है न्यूट्रलिटी। लेकिन ये दोनों ही शब्द नाम के लिए सूटेबल नहीं है। कैसे सूटेबल नहीं है अब समझ में आएगा आपको। देखो तो the policy of staying away from alliance should not be considered as isolationism, ठीक है, और न्यूट्रलिटी। ये दो शब्द समझ लेना, क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं कि डज नाम स्टैंड फॉर आइसोलेशनिज्म और न्यूट्रलिटी, ठीक है। तो आइसोलेशनिज्म को दर्शाता है नाम या फिर न्यूट्रलिटी को दर्शाता है क्या, तो दोनों ही कंटेक्स्ट में, मतलब दोनों ही केस में ये चीजें गलत है। ना तो नाम का मतलब ये होता है कि आइसोलेशन में चले जाओ, ठीक है, आइसोलेशन क्या होता है वो भी बताएँगे, और ना ही नाम का मतलब है न्यूट्रलिटी। कैसे समझो, देखो तो non alignment is not isolationism since isolationism means remaining aloof from world affair. Isolation का मतलब क्या होता है ना, जैसे ये शब्द से सब फेमिलियर हो गए होंगे आप, क्वारंटाइन, आइसोलेशन, ठीक है, इतना चला है दो साल की, बहुत अच्छे से अवेयर हो गए। तो आइसोलेशनिज्म में मतलब ये होता है कि आप अलूफ हो गए, आप वर्ल्ड से अलग हो, ठीक है, अलग थलग एक कमरे में आपको बिठा दिया आइसोलेशन में, ठीक है। लेकिन जो नाम कंट्रीज थी इसका मतलब ये था ना कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में किसी तरह से पार्टिसिपेट ही नहीं कर रही थी, ठीक है। अगर आइसोलेशनिज्म की बात की जाए तो isolationism sums up the foreign policy of US from the American war of independence in 1784 up to the beginning of the first world war. क्या होता है ना, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में अमेरिका आजाद हो जाता है ब्रिटेन से 1787 में। उसके बाद से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक अमेरिका है या नहीं है किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ता था, मतलब अमेरिका जो है वो वर्ल्ड पॉलिटिक्स में एंटर ही नहीं करता था, किसी तरह से पार्टिसिपेट ही नहीं करता था। तो इसे आइसोलेशनिज्म कहते हैं, इसे आइसोलेशन में होना कहते हैं, ठीक है। जो अमेरिका की पॉलिसी थी या फिर जो कह सकते हैं जो अमेरिका का नेचर था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के पहले तक का। क्या नाम कंट्री भी इसी तरह से नॉन अलाइन मूवमेंट का मतलब यह है कि हम वर्ल्ड के किसी भी अफेयर में हमें कोई लेना देना ही नहीं है, ठीक है, वर्ल्ड में क्या चल रहा है उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, लड़ते रहो हम तो बैठेंगे अलग, ऐसा नहीं है। नाम कंट्रीज जो थी ना, तो इनफैक्ट ये बताया गया in comparison the non aligned countries including India played an active role in mediating between two rival alliances in the cause of peace and stability. Underline करो दो बार पीस एंड स्टेबिलिटी को। तो एक ऑब्जेक्टिव नाम का आपको यहां पे यह भी ध्यान रखना है कि non aligned countries stand for peace and stability, और इस पीस और स्टेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए एट टाइम्स क्या है वो वर्ल्ड पॉलिटिक्स में मतलब पार्टिसिपेट करती है नॉन अलाइंड कंट्रीज। तो non aligned countries including India, जैसे इंडिया ने क्या किया था, दो पावर राइवल्स जो थे उनके बीच में मीडिएट, मीडिएटर का काम किया। तो कोरियन वॉर ध्यान आया, ठीक है। तो कोरियन वॉर 1950 53 उस टाइम पीरियड में क्या होता है, यूएन के मदद से इंडिया ने नेगोशिएट करवाया था, अ, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में। तो इस तरह से आइसोल-, अगर हम बात की जाए कि आइसोलेशनिज्म की बात की जा रही है क्या, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट मतलब या फिर नॉन अलाइनमेंट का मतलब आइसोलेशनिज्म होता है क्या, तो नो it is not. क्यों? क्योंकि we have seen that non aligned countries including India played an active role in mediating between two rival alliances. समझ में आ रही है ना कहानी? फिर क्या है, their strength was based on their unity and their, uh, and their resolve to remain non-aligned despite the attempt by two superpowers to bring them into their alliances. अब क्या होता है, दोनों ही सुपर पावर क्या करती थी,
सामने से भी ऑफर देती थी, पीछे से भी ऑफर देती थी कि हमारे साथ इस अलायंस में जुड़ जाओ। लेकिन नॉन अलाइन कंट्रीज की स्ट्रेंथ ही इसी चीज में थी कि they were determined to, they were determined to remain non aligned, ठीक है। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की पावर इस चीज में थी कि कंट्रीज ने तय कर लिया था हमें किसी अलायंस में नहीं जाके, जाके जुड़ना है, ठीक है। अब न्यूट्रलिटी, अब सवाल ये आता है, so non alignment means neutrality, मतलब कि वो किसी के साथ नहीं जाएंगे। नहीं, न्यूट्रलिटी का मतलब क्या होता है, न्यूट्रलिटी का मतलब भी समझो। Non alignment is also not neutrality. Why?
Because neutrality refers principally to a policy of staying out of war. देखो समझना, कंटेक्स्ट क्या बता रहा है हमारा, कंटेक्स्ट ये बता रहा है कि क्या non align countries neutral countries थी? नहीं, ठीक है। Non align countries, non alignment is not neutrality. Why? क्योंकि न्यूट्रलिटी के जैसे अगर डेफिनेशन को समझोगे ना आप, क्या कहती है न्यूट्रलिटी की definition? Neutrality refers principally to a policy of staying out of war. Out of war मतलब क्या है? तो जो स्टेट्स न्यूट्रल होंगे तो states practising neutrality are not required to help end a war, ठीक है। मतलब अगर कोई स्टेट न्यूट्रल है इसका मतलब वो वॉर से बाहर रहेगा, तो वो वॉर को खत्म करवाने नहीं जाएगा, चालू करवाने नहीं जाएगा, ठीक है। न्यूट्रल का मतलब यही होता है ना। They do not get involve in wars and do not take any position on the appropriateness और मोरालिटी ऑफ वॉर। वो ये नहीं देखते कि क्या सही है वॉर में, क्या गलत है। न्यूट्रल स्टेट तो चुपचाप बैठे रहते हैं, लेकिन क्या नॉन अलाइन कंट्रीज इस तरह से चुपचाप बैठे थे? नहीं। क्यों नहीं बैठे थे? तो हमने देखा कि at times non align countries participated in ending the war, ठीक है। अ, मतलब क्या कह सकते हैं, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस के ऑब्जेक्टिव के साथ में उन्होंने वॉर्स को खत्म करवाया है, ठीक है। तो non align states including India were actually involved in wars for various reasons, ठीक है। तो वॉर्स में for various reasons we were involved in wars. और इनफैक्ट यहां तक ऐसा होगा जैसे नॉन अलाइन कंट्रीज जो थी तो अपनी पीस कीपिंग फोर्सेस को पहुंचाती थी, ठीक है। कहीं लड़ाई चल रही है या फिर, अ, कहीं मान लो कि कहीं क्राइसिस है, किसी प्रकार के इंटरनल रिवॉल्ट हो रहे हैं, तो उसमें लड़ने के लिए नॉन अलाइन कंट्रीज अपनी, अ, अ, जो फोर्सेज रहती थी तो उसको यूनाइटेड नेशंस को पीस कीपिंग फोर्सेस को देती थी कि जाओ सोल्जर्स लड़ो, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, non align countries including India were actually involve in war for various reasons. और इनफैक्ट हमने खुद लड़ाइयां लड़ी है। कैसे लड़ाइयां लड़ी हमने? तो हमने देखो, आप जैसे देखोगे इंडो पाक वॉर लड़ा है, ठीक है, इंडो चाइना वॉर लड़ा है, ठीक। ये सारे कंटेक्स्ट को ध्यान में रखते हुए तो दे, अ, हम कहेंगे कि non align countries were not neutral, ठीक है। न्यूट्रलिटी को फॉलो नहीं करते थे, ना ही न्यूट्रल थे, ना ही आइसोलेशन में एक दलक अलग धड़क रखे हुए थे, ठीक है। They were, they also work to prevent war between others and try to end wars that had broken out, ठीक है। तो नॉन अलाइन कंट्रीज ने ये रोल प्ले करा कि they have prevented wars to, uh, from breaking out, और उसी के साथ साथ में जो वॉर्स चल रही थी उनको खत्म करने का प्रयास किया। तो in this context we can say that non align countries were not neutral, ठीक है, they were not neutral, they played active role in world politics. अब यहां तक आपको क्या समझ में आया? देखो एक बार समराइज करते हैं। हमने देखा कि वर्ल्ड बायपोलर हो चुका था, उस बायपोलैरिटी को खत्म करने के लिए या फिर कह सकते हैं उस बायपोलैरिटी को चैलेंज करने के लिए नॉन अलाइनमेंट का कंसेप्ट निकल के आया। नॉन अलाइन कंट्रीज का हमने कंटेक्स्ट पढ़ा, कौन कौन लीडर्स थे, क्या ये सारी चीजें। लीडर्स में से एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान आती है, तो एक टॉपिक हम क्या करते हैं कि शॉर्ट क्रिस्प पढ़ लेंगे, ठीक है। मुझे अभी ध्यान आया तो उस पर भी बताया जा सकता है, जो आपके बॉक्स हैं कि कौन कौन से जो मतलब फाउंडर्स थे, ठीक है। तो फाउंडर्स के बारे में एक डिटेल हम Next Video में पांचों फाउंडर्स के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। अ, फिर अगली चीज क्या है,
हाँ, फिर अगली चीज़ यह है कि आपने नॉन अलाइनमेंट के पर्सपेक्टिव को समझा कि आखिर नॉन अलाइनमेंट दर्शाता क्या था वो, ठीक है ना, वो आइसोलेशनिज्म की बात करता है ना ही वो न्यूट्रलिटी की बात करता है। इनफैक्ट नॉन अलाइनमेंट जो है, नॉन अलाइन कंट्रीज जो है, they played a active role in world politics, ठीक है। तो Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे founder figures of NAM, non align movement. पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि किस तरह से कोल्ड वॉर के बाद में वर्ल्ड जो है बायपोल्स में डिवाइड हो चुका था, वर्ल्ड बायपोलर बन चुका था। अब जो नए नए देश आजाद हो रहे थे, ठीक है, जो न्यूली डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे, उनके सामने चैलेंज था इस बायपोलर वर्ल्ड में अपने आप को अकोमोडेट करने का। तो उन लोगों ने, ठीक है, जो सारे डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे उन लोगों ने अल्टरनेटिव क्या निकाला, या फिर कह सकते हैं थर्ड वे आउट क्या निकाला था, नाम, ठीक है। तो यहां पर आपको कुछ डिटेल्स बताने वाला हूं मैं, ठीक है। शॉर्ट वीडियो होगा लेकिन इससे आपको क्या पता चल जाएगा कि अच्छा, जो हम पिछले वीडियो में पढ़ के आए हैं कि किस तरह से बैंगलोर कॉन्फ्रेंस के बाद में बेलग्रेड में पहली मीटिंग होती है, जो प्रोमिनेंट फाउंडिंग फिगर्स थे, ठीक है, तो जो फाउंडिंग फिगर्स हैं नॉन अलाइन मूवमेंट के, उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पांच लीडर्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो पांचों लीडर्स के बारे में आपको एक बेसिक डिटेल्स जो आपकी बुक में दी है, ठीक है, और कॉम्पिटिटिव्स के पर्सपेक्टिव से भी क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, थोड़ा सा आपके पास फैक्चुअल मटेरियल रहेगा। तो जैसे हम बात करते हैं किसकी, जोसेफ ब्रोज टीटो की, ठीक है। तो जोसेफ ब्रोज टीटो की अगर हम बात करते हैं तो ही वॉज फ्रॉम यूगोस्लाविया। अब यूगोस्लाविया से थे, he was the president of Yugoslavia from 1945 to 1980, fought against Germany in World War 2। अब जल्द, जैसे अगर आप देखोगे ना तो वर्ल्ड वॉर 2 में जो जर्मन एक्सपेंशन था, तो जर्मन एक्सपेंशन जो है यूगोस्लावियन बॉर्डर्स के आसपास हो रहा था, और जोसेफ ब्रोज टीटो जो थे ना, तो जोसेफ ब्रोज टीटो एक ऐसे कम्युनिस्ट लीडर थे जो, जो मतलब कह सकते हैं कि यूगोस्लाविया की मासेस जो है, जनता जो है उन्हें पसंद करती थी। क्यों? क्योंकि ही actively, he actively protested against, he actively fought against the German expansion in World War 2, ठीक है। यहां से उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा थी। तो यही चीज मैंने आपको मैप पर भी दिखाई थी कि जो वेस्टर्न अलायंस और ईस्टर्न अलायंस बने थे ना, यूगोस्लाविया के प्रेसिडेंट ने, टीटो ने अपना पॉइंट क्लियर कर दिया था, ठीक है। दो ही वाज कम्युनिस्ट, लेकिन उन्होंने अपना पॉइंट क्लियर कर दिया था कि मुझे ना ईस्टर्न ब्लॉक में जाना है ना वेस्टर्न ब्लॉक में जाना है, ठीक है, अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसीज को परस्यू करना है, ठीक। फिर उसके बाद में क्या, he was a communist, maintained some distance from the Soviet Union, forged unity in Yugoslavia, ठीक है, फोर्ज्ड यूनिटी इन यूगोस्लाविया। लेकिन ठीक है, इनके अटेम्प्ट फेल हो जाते हैं क्योंकि बाद में जैसे अगर आप देखेंगे तो यूगोस्लाविया जो है वो अलग-अलग नेशंस में क्या हो जाता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है। अभी एक पॉइंट नोट करते चलना कि आप देखोगे तो अधिकतर लीडर कम्युनिस्ट या फिर सोशलिज्म को पसंद करते हैं, तो आप उस पर्सपेक्टिव से कह सकते हो कि सर सभी तो टिल्टेशन दिखा रहे हैं किस तरफ, सभी तो टिल्टेशन दिखा रहे हैं ईस्टर्न अलायंस की तरफ। कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि सोवियत यूनियन वाले ब्लॉक से ना कुछ तो आइडियोलॉजिकली तो अलाइंड हो ही रहे हैं, क्योंकि इंडिया का भी आप जैसा अगर केस देखोगे ना तो इंडिया भी क्या है, ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन करता है यूएसएसआर के साथ में। तो उस कंटेक्स्ट में तो हम क्या है कि हम न्यूट्रल थोड़ी ना रह गए, न्यूट्रल और ऐसे समझो इसको, क्योंकि आप कह सकते हो कि उस कंटेक्स्ट में तो हम क्या हो गए कि ईस्टर्न अलायंस के साथ हो गए, कहने को नॉन अलाइंड कंट्रीज हैं लेकिन ईस्टर्न अलायंस के साथ हो गए, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। आइडियोलॉजिकली कम्युनिस्ट होना मतलब क्या है कि वो उनकी कंट्री में जो गोल्स होंगे, कह सकते हैं डेवलपमेंटल प्लान्स होंगे, तो वो कम्युनिज्म को दर्शाते हैं। लेकिन वो जो पावर टसल चल रहा था वर्ल्ड वाइड, उस पावर टसल में उन्होंने किसी अलायंस को ज्वाइन नहीं किया था। तो ये ऐसे नेशन है। अब वो अब और एक और पॉइंट भी आपको आगे क्लियर हो जाएगा जब आप सारे लीडर्स के बारे में पढ़ोगे, तो ये आया ना समझ में यहां तक, ठीक है। जोसेफ ब्रोज टीटो के बारे में। फिर क्या है, फिर जवाहरलाल नेहरू की बात करते हैं हमारे, ठीक है, पहले प्राइम मिनिस्टर, तो first prime minister of India 1947 to 64। फिर क्या होता है, made efforts for Asian unity. इन्होंने एशियन यूनिटी की बात करी, उन्होंने बोला कि एशिया में इतने सारे देश जो हैं आजाद हो रहे हैं, ठीक है, तो इन सारे देशों को क्या होना चाहिए, आपस में यूनाइटेड रहना चाहिए, तभी हम क्या कर पाएंगे वेस्टर्न कंट्रीज के साथ में आ, कह सकते हैं कि प्रॉफिटेबल वे में नेगोशिएट कर पाएंगे। फाइन। डीकोलोनाइजेशन किस किस चीज को सपोर्ट करते थे, एशियन यूनिटी, डीकोलोनाइजेशन। अब डीकोलोनाइजेशन को सपोर्ट करते हैं यूनाइटेड नेशंस के, कह सकते हैं कि यूनाइटेड नेशन के चार्टर के हिसाब से वो भी क्या कर रहे हैं, हाँ बोल रहे हैं कि जो कॉलोनी सिस्टम चल रहा है इसे खत्म करना चाहिए, हर कंट्री को अपनी सोवरेनिटी मिलना चाहिए कि वो अपने हिसाब से अपने देश को गवर्न कर सके, ठीक है, हर देश आजाद हो। तो डीकोलोनाइजेशन की बात की है। न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट, अब ये पॉइंट यहां पे ध्यान रखना, और मतलब ये अभी आप जब आपकी जो दूसरी बुक है, ठीक है, politics in India since independence पढ़ोगे तो वहां पे आपको थ्रेड्स को ऐसे कनेक्ट करना है। देखो क्या हो रहा है कि यहां आपको देखने को मिला है कि हमारे जो कह सकते हैं अर्ली लीडर्स थे, they completely they complete they were completely against the nuclear weapons, ठीक है, न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट डिसआर्मामेंट की बात करिए। लेकिन बाद में जब हम सिचुएशंस को देखते हैं कि हमें हमारे आजू बाजू में क्या है, पड़ोसी उतने अच्छे नहीं थे, तो बाद में हमारी पॉलिसी थोड़ी सी शिफ्ट भी होती है और हम क्या करते हैं, हम न्यूक्लियर एक्सप्लोजन की तरफ जाते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ जाते हैं। Though we did nuclear explosion under the name of peaceful explosion, ठीक है, मतलब हम, और जैसे जवाहरलाल नेहरू का भी अगर आप पॉइंट ऑफ व्यू देखेंगे तो वो न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट के अगेंस्ट थे, मतलब न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बनना चाहिए, ठीक है। Advocated peaceful coexistence for securing world peace. Peaceful coexistence की बात करते हैं कि सारे देशों को भी आपस में लड़ाई छोड़ देना चाहिए, और इन्हीं ऑब्जेक्टिव के साथ में हम चाइना के साथ में बहुत अच्छी कह सकते हैं कि पंचशील पॉलिसीज के थ्रू आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं कि नहीं, हिंदी चीनी भाई भाई उस विचार के साथ में। लेकिन मतलब देखो ये आइडियोलॉजिकल स्टैंड देखने को मिल रहा है आपको यहाँ पे कि इनिशियली जो इंडियन फॉरेन पॉलिसी थी, इंडियन लीडरशिप थी, वो आइडियोलॉजिकली कह सकते हैं आइडियोलॉजिकली बहुत स्ट्रांग थे, ठीक है। They believed in ideas but the world is, जैसे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को आप पढ़ते हो तो वहां पे एक स्कूल ऑफ थॉट है रियलिज्म का, ठीक है, तो world works on the realist ideas, ठीक, उस डिबेट में नहीं जाते तो मैं आपको फाउंडिंग फिगर जो Founder figures हैं, ठीक है, उनके बारे में बता रहा हूं। तो आपने जोसेफ ब्रोज टीटो का कंट्रीब्यूशन देखा, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के बारे में थोड़ा सा जाना, फाइन, जवाहरलाल नेहरू के बारे में थोड़ा सा जाना। और आगे जैसे देखते हैं तो गमाल अब्दुल नसीर की बात करते हैं हम। तो गमाल अब्दुल नसीर इजिप्ट के लीडर थे, ठीक है, तो ruled Egypt from 1952 to 1970, espoused the causes of Arab nationalism, socialism and anti imperialism. देखो अब यहाँ पे फिर सोशलिज्म वर्ड आया, ठीक है, आपने टीटो के केस में भी देखा, जवाहरलाल नेहरू के केस में भी देखा, यहां भी देख रहे हो। तो इसका मतलब ये नहीं कि कहीं से कहीं तक जो अलायंस दूसरी है, ईस्टर्न अलायंस, उसके तरफ टिल्टेशन दिखा रहे हैं, ठीक है, एक वे में इंटरप्रेट कर सकते हो टिल्टेशन दिखा रहे हैं, लेकिन सोशलिज्म को पसंद करने का कारण एक ये भी था कि कैपिटलिज्म जो है, ठीक है, कैपिटलिज्म और इंपीरियलिज्म जो है तो वो आपस में जुड़ा हुआ था। कैपिटलिज्म इंपीरियलिज्म आपस में जुड़ा हुआ था, इस कारण से बहुत सारे जो न्यूली इंडिपेंडेंट नेशंस थे और न्यूली इंडिपेंडेंट नेशंस जो थे ना, तो उनके सामने चैलेंज ये था कि एक मेजोरिटी सेक्शन जो था उनकी पॉपुलेशन का, it was under poverty, ठीक है, तो उसको अपलिफ्ट करना है। तो socialism was appealing at that time, लेकिन ऐसा नहीं है कि इन्होंने कैपिटलिज्म को नेग्लेक्ट किया है, तो वो बैलेंस करके चले दोनों चीजों को, ठीक है, दोनों चीजों को बैलेंस करके चले। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि सारे लीडर्स तो सर सोशलिज्म को एस्पाउस कर रहे हैं, ठीक है। फिर क्या है, नेशनलाइज, एक चीज ध्यान रखना, अरब नेशनलिज्म। तो अरब नेशनलिज्म की अगर हम बात करें तो जो अरब नेशन, ये सारे देश आ जाएंगे यहाँ पर, कौन कौन से अरब नेशंस में, तो आप देखो लेबनान वगैरह आ जाएगा, कुवैत आ जाएगा, कतर आ जाएगा, इजिप्ट आ जाएगा, ठीक है। तो जो यहाँ लगभग लगभग ये पूरा एरिया है ना रेड सी के आसपास का, यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी से लगा हुआ, ठीक है, ये रीजन जो है ये अरब नेशंस में आ जाता है। तो अब क्या हो रहा है कि गमाल अब्दुल नसीर को अगर आप जैसे देखोगे ना, तो गमाल अब्दुल नसीर ने बात करी कि जो वेस्टर्न इंपीरियलिस्ट पावर्स हैं उनसे आज़ादी चाहिए और जो सारी ये नेशंस है अरब नेशंस, इन इन्हें सेल्फ कह सकते हैं गवर्नेंस मिले, ठीक है, सेल्फ गवर्नेंस मिले, ये वेस्टर्न इंपीरियलिस्ट पावर के अंडर में जो पपेट रूल्स हैं यहाँ पे, ठीक है, पपेट रूल्स को हटाया जाए। और अरब स्प्रिंग अभी आप पढ़ोगे आपकी दूसरी बुक में, तब वहां और अच्छे से बताएंगे हम आपको, ठीक है। तो मतलब मिडिल ईस्ट की अगर हम बात करते हैं तो मिडिल ईस्ट में अपने अलग ही क्राइसिस चलते रहे हैं, मतलब ये एरिया बहुत पावर टसल से जूझता रहा है पूरा, अगर हम देखें तो second half of twenty century में, फाइन। तो अरब स्प्रिंग वाले टॉपिक में अच्छे से कवर करेंगे। तो उस अरब नेशनलिज्म का झंडा उठाया था किसने, गमाल अब्दुल नसीर ने। और इनफैक्ट क्या होता है, जैसे स्यूज कैनाल जो रहता है, तो ही nationalise Suez canal, Suez canal जो है तो स्यूज कैनाल 1956 के आसपास आते आते क्या होता है कि स्यूज कैनाल का कंट्रोल जो था ब्रिटिश के पास में था, तो ब्रिटिश लोगों को बोल दिया अब चलो जाओ, ठीक है, बाय टाटा, खाली करो यहाँ से। तो उस तरह से ही नेशनलाइज स्यूज कैनाल उन्होंने बोल दिया था कि इजिप्ट के पास होना चाहिए स्यूज कैनाल। ये स्यूज कैनाल का यहाँ पे मैंने आपको बताने के लगाया, ताकि क्या होता है जो मेडिटेरेनियन से शिप्स वगैरह जाती है, कार्गोस जाते हैं, तो वो इस तरह से रास्ते से निकलते हैं, तो उनसे हम टोल टैक्स वगैरह कलेक्ट करके इजिप्ट की इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए, इजिप्ट की इकोनॉमी के साथ साथ में जैसे देखेंगे तो उनका ऑब्जेक्टिव ये था कि नाइल रिवर पे डैम बनाना है, ठीक है, उसमें पैसा लगाया जाएगा, फाइन। तो अब क्या होता है कि लड़ाइयां भी होती हैं यहाँ पे, इसराइल, फ्रांस, ब्रिटिश जो है, ब्रिटिश फोर्सेज जो है, तीनों की फोर्सेज इकट्ठा होकर इजिप्ट से लड़ती है। 1956 में स्यूज क्राइसिस जो होते हैं, लेकिन अल्टीमेटली इजिप्ट जीतता है। इजिप्ट जीतता है तो क्या होता है, पॉपुलैरिटी, मतलब सारे जो अरब कंट्रीज थे, अरब कंट्रीज के जो लोग थे ना, तो वो इजिप्ट को अपना लीडर सा मानने लगे थे। इजिप्ट के साथ साथ में गमाल अब्दुल नसीर जो है तो उनकी बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी हो गई थी, ठीक है। तो गमाल अब्दुल नसीर के बारे में यहाँ पे बताया गया है, leading to the international conflict in 1956। और यहाँ पे 1956 में पहली बार जैसे अगर आप देखो तो यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस को उतारा गया था वर्ल्ड वाइड। जैसे देखा जाएगा ना कि पहली बार इस्तेमाल कहाँ किया गया था यूएन पीस कीपिंग फोर्सेस को। खैर वो सारी चीज हो गई। अब हम बात करते हैं सुकार्नो की, ठीक है। तो फाउंडर जो फिगर्स थे, फाउंडर फिगर्स में सुकार्नो एक और इंपॉर्टेंट नाम आता है। तो first president of Indonesia led the freedom struggle. अब जैसे अगर आप देखोगे तो फ्रीडम स्ट्रगल डच से आजादी मिलवाई दिलवाई, ठीक है, और एक तरह से कह सकते हैं कि इंडिपेंडेंस स्टैब्लिश करी इंडोनेशिया में। उसके बाद में ही espouse the cause of socialism and anti imperialism, फिर आपको वही देखने को मिलेगा। तो ये espouse the cause of socialism and anti imperialism. Imperialism मतलब क्या होता है? इंपीरियलिज्म अगर किसी को नहीं पता है तो जैसे अब क्या हो रहा है कि ब्रिटिश जो है तो वो क्या है, ब्रिटेन जो है, ब्रिटेन अपने डेवलपमेंट के लिए क्या कर रहा है, अपने इंपीरियलिस्ट टेंडेंसीज को लेके। इंपीरियलिस्ट टेंडेंसीज मतलब क्या है कि वो दूसरे देशों पे कब्जा करेंगे, दूसरे देशों पे कब्जा करेंगे, उन्हें कॉलोनी बनाएंगे, वहां से रिसोर्सेज जो है मतलब वहां से रिसोर्सेज ब्रिटेन ले जाएंगे उसके डेवलपमेंट के लिए। तो ये इंपीरियलिस्ट फोर्सेज होती है, ठीक है, इंपीरियलिस्ट फोर्सेज होती है। तो उन्होंने इस तरह के इंपीरियलिज्म को अपोज किया। सारे नाम कंट्रीज का कहना ही यही था क्या कि आजादी मिल गई है और आजादी मिल गई उसके बाद में अगर किसी ब्लॉक को ज्वाइन करेंगे ना तो वो ब्लॉक क्या करेगा, अपनी इंपीरियलिस्ट आइडियोलॉजीज को, अपने इंपीरियलिस्ट एस्पिरेशंस को हम पे इंपोज करेगा। इसलिए तो उन्होंने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट चालू किया था, ठीक है। Organise the Bandung conference, overthrown in military coup. अब क्या होता है इंडोनेशिया की भी, जैसे अगर आप देखोगे ना तो इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट जो हैं उनको मिलिट्री कूप में मतलब तख्ता पलट कर दिया जाता है। मिलिट्री लीडर जो होते हैं इनके ऊपर चार्जेस भी ऐसे लगे थे कि he was more tilting towards the left, मतलब जो ईस्टर्न अलायंस है ना, कहीं ना कहीं ईस्टर्न अलायंस की तरफ टिल्ट होते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट आप देखोगे तो अधिकतर नाम लीडर्स जो है आपको ईस्टर्न अलायंस की तरफ टिल्ट, टिल्ट होते हुए देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। ये, ये जो स्यूज क्राइसिस हुए थे तो वहां पे भी क्या है, मदद रशिया ने पहुंचाई थी, मतलब यूएसएसआर ने एक्सटेंड करी थी। तो खैर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से there are no free lunches in international relation, ठीक है, कुछ ना कुछ सब अपने मोटिव के साथ में काम करते ही हैं। फिर आप जैसे देखेंगे तो कामवे नकुरमा, ठीक है, he was from Ghana, the first prime minister of Ghana, led the freedom movement. और अगर आप जैसे देखेंगे तो अधिकतर जो नाम के लीडर्स थे, ठीक है, फाउंडिंग मेंबर्स जो थे पांचों, और पांचों फाउंडिंग मेंबर्स ने कहीं ना कहीं क्या कह सकते हैं कि उनकी कंट्री का ट्रांजिशन देखा है, फ्रीडम को देखा है। जवाहरलाल नेहरू की बात कर लो आप, सुकार्नो की बात कर लो आप, ठीक है, आप किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे, जैसे कामवे नकुरमा की बात कर रहे हैं तो ठीक। तो the first prime minister of Ghana led the freedom movement, advocated the cause of socialism and African unity. अब घाना कहाँ है? अफ्रीका में। आजादी किससे मिली? ब्रिटिश फोर्सेस से। Oppose neo colonialism. Neo colonialism मतलब क्या है, यहाँ पे कंटेक्स्ट समझना कि क्या होता है कि ऐसे तो आजादी मिल गई है फॉर्मली, लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब जैसे यहाँ पे गोल्ड वगैरह बहुत मिलता था घाना में, तो
ब्रिटिश फोर्सेस जो है, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है चले गई, लेकिन ब्रिटिश कंपनियां जो है तो अभी भी क्या है, घाना में चिपकी हुई थी, वो घाना से गोल्ड माइनिंग कर रही थी। जो रिसोर्सेज थे, जैसे हमने अभी, आप जैसे अभी आप आगे पढ़ोगे एक टॉपिक, ठीक है, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के बारे में, न्यू के बारे में, तो वहां पे समझ में आएगा कि जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज थी ना, ये सारी देश जो आजाद हुए थे लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज थे, इन्हें क्या चाहिए था पता है? इन्हें चाहिए था कि इनके रिसोर्सेज इनके पास खुद हो, और वही रिसोर्सेज जो है आजादी मिलने के बावजूद भी किसके पास थे? वेस्टर्न कंट्रीज के पास में, वेस्टर्न कंट्रीज की कंपनीज के पास में। तो इस तरह का नियो कॉलोनियलिज्म जो था, इकोनॉमिक कह सकते हैं प्रेशर बना के जो एक तरह से गुलाम बनाया जा रहा था, उस चीज को क्या किया, अपोज किया इन्होंने घाना में, removed in a military coup, लेकिन ये भी मिलिट्री कूप में रिमूव कर दिया गया इन्हें। अच्छा, अब एक पैटर्न ड्रॉ आउट करोगे, जैसे आपने देखा इंडोनेशिया में स्टेबिलिटी नहीं रही है, यूगोस्लाविया में स्टेबिलिटी नहीं रही है, मतलब 30 साल 50 साल में वहां पे चीजें गड़बड़ हो गई। लेकिन इंडिया एक ऐसा कंट्री है, ठीक है, इंडिया, घाना में भी आपने देखा कि जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लीडर थे, ठीक है, क्वामे नक्रुमा, तो he was removed in a military coup. लेकिन इंडिया का अगर आप देखोगे तो इंडिया की डेमोक्रेसी एक सक्सेसफुल डेमोक्रेसी क्यों कहा जाता है? तो देर वर इवेंट्स, ठीक है, इमरजेंसी का पीरियड आया, लोगों को डर लगा डिक्टेटरशिप ना आ जाए ये वो, लेकिन उन सारे अप्स एंड डाउन्स के बावजूद भी, ठीक है, still we are working, we are a working democracy, पता नहीं लेकिन है, ठीक है। तो उस तरह से आप देखोगे कि this was the legacy of Indian national movement कि हम एक लंबे समय तक क्या करते रहे, एक डेमोक्रेटिक नेशन, हमने जो डेमोक्रेसी को पाया था उसे चलाते रहे, हमने इंडिपेंडेंस को ट्रू सेंस में अचीव किया, ठीक है। So this was all about the founder figures of NAM. I hope you enjoyed it. छोटा सा वीडियो था, आपको कंटेंट मिल गया एक, ठीक है, इंपॉर्टेंट था इसलिए बता दिया। अब आगे क्या है, अब न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के बारे में हम Next Video में पढ़ने वाले हैं। Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के बारे में। न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर। अब देखिए, ये जो नियो है, ठीक है, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर, ये क्या चीज है, ठीक। अब इसकी आज रिलेवेंस कितनी है कितनी नहीं है वो एक डिबेटेबल इशू है। बाकी हम इसे किस कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, हम इसे कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं Cold War Era के, मतलब जो कोल्ड वॉर वाला टाइम पीरियड था, तो वहां पर देखा कि दो जो दो सुपर पावर्स थी उनके बीच में टसल चल रहा है। उस टसल में एक अल्टरनेटिव क्या निकल के आया था, नाम, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो था, तो नॉन अलाइन मूवमेंट क्या है कि एक नया अल्टरनेटिव निकल के आया था। तो वही जो नाम नेशंस थे, नाम कंट्रीज थी, उन्हीं की एक और then थी जो क्या थी, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर। तो ये क्या चीज थी वो समझते देखो। तो NAM countries, a majority of them were categorized as the least developed countries, ठीक है। अब ये जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज थी तो अधिकतर क्या है कि जो न्यूली डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे ना, तो उन्हें आजादी तो मिल गई थी, लेकिन आजादी सही मायने में नहीं मिली थी। क्यों? क्योंकि ड्यूरिंग दी कॉलोनियल पीरियड जब वो गुलाम थे तब उस समय उनका क्या हुआ, बहुत ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन हुआ।
वो जो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हुआ तो उस एक्सप्लॉयटेशन में क्या होता है कि वो जो सारे देश जो नए नए आज़ादी मिल रही थी, they were considered as the least developed countries, ठीक है, वो उनका डेवलपमेंट बहुत कम था। अब जब लीस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज थी, ये सारी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज एक साथ मिलती है, एक साथ मिलकर नॉन अलाइन मूवमेंट का पार्ट बनती है ना, तो उन्हें ये आइडिया भी आया कि जब हम वर्ल्ड में जो बाइपोलैरिटी का चैलेंज है उसे टैकल कर सकते हैं तो हमारी अपनी समस्याओं को भी तो मिलकर टैकल कर सकते हैं, ठीक है। तो the challenge for most of the non aligned nations was to was to be more developed economically and to lift their people out of poverty. ये चीज समझ में आई है ना। तो जितनी भी नॉन अलाइंड कंट्रीज थी जो कि लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की कैटेगरी में आ रही थी, उनके सामने पहला चैलेंज ही यही था कि वो अपने आप को डेवलप करें और उनकी पॉपुलेशन को पॉवर्टी से बाहर निकालें। अब अगर आप इस पे भी सोच रहे हो कि ऐसा क्यों, तो ये कोई पूछने वाली बात नहीं है। हर नेशन की एक एस्पिरेशन क्या होती है, हर नेशन की एस्पिरेशन यही होती है कि वो डेवलप हो, ठीक है। तो और वो डेवलप हो उस कंटेक्स्ट में सारी जो लीस्ट डेवलप्ड नेशंस थे, जो नॉन अलाइंड मूवमेंट का पार्ट थे, उन्होंने अपने प्रायोरिटी सेट करे कि क्या उनको अपनी इकोनॉमी को डेवलप करना है, अपनी पॉपुलेशन को पॉवर्टी से बाहर निकालना है, ठीक है। तो और मतलब अगर आप पूछ भी लिया जाए कि why they desired to bring their people out of poverty, तो उसमें हम लिख सकते हैं कि economic development was also vital for independence of the new countries. देखो ऐसे तो इंडिपेंडेंस मिल गई उन्हें आज, लेकिन अगर वो इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट नहीं होंगे ना, आप पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस ले चुके हो लेकिन आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट नहीं हो, तो क्या होगा कि कल को आपको अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा। तो जो नॉन अलाइंड कंट्रीज, जो न्यूली डिकोलोनाइज कंट्रीज थी, उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज था कि आज़ादी ऐसे मिल गई है कि हाँ पॉलिटिकली आपको फ्रीडम मिल गई है, पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस मिल गई है, लेकिन इकोनॉमिकली भी अपने आप को डेवलप करना होगा। इसे हम इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस के कंटेक्स्ट में भी देख सकते हैं, तो वो भी बहुत ज़्यादा जरूरी थी। ठीक है, तो economic development was also vital for independence of new countries. Without sustain development a country could not be truly free. ठीक है, वही चीज बताई गई कि सस्टेन डेवलपमेंट नहीं होगा, लोग गरीबी के नीचे जी रहे हैं, मतलब जो पॉवर्टी लाइन है गरीबी रेखा के नीचे जी रहे हैं, तो वो आपका विकास किस तरह का, ठीक है, आप आजाद नहीं हो, तो उस कंटेक्स्ट में उनको अपने आप को इकोनॉमिकली भी डेवलप करना था। फाइन, तो it would remain dependent on the richer countries including the colonial powers from which political freedom has had been achieved. तो अगर इकोनॉमिकली डेवलप्ड नहीं होंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा, तो अल्टीमेटली घूम के बाद वही आ जाएगी जो लीस्ट डेवलप्ड नेशंस थे, जो न्यूली डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे, ये जो नॉन अलाइंड कंट्रीज थी, इन्हें अपने जो कॉलोनियल मास्टर्स थे पहले, उनसे आजादी मिलने के बावजूद भी उनके ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा मदद के लिए। तो इन सारी समस्याओं का समाधान क्या दिख रहा था पता है कि जो उन्होंने पॉलिटिकली एम्पावरमेंट किया है ना अपना वर्ल्ड पॉलिटिक्स में, जैसे एक जो बाइपोलरिटी का चैलेंज था उसको ओवरकम किया, तो वैसे ही इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस की जो उनके सामने चैलेंज थी उसे भी वो ओवरकम कर सकते थे। ठीक है, therefore the idea of new international economic order, new international economic order was proposed by the non aligned countries. ये चीज ध्यान रखना है। न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जो है, तो आपने अपनी छोटी क्लासेस में भी कहीं इसका जिक्र पाया होगा। तो ये अल्टरनेट, मतलब ये अगर इसको इन शॉर्ट समझाया जाए तो it was an alternative model of the western
इंपीरियलिज्म, ठीक है, जो वेस्टर्न इंपीरियलिज्म था या फिर वेस्टर्न इकोनॉमिक डोमिनेंस थी, उसका एक alternative model third world countries ने प्रेजेंट किया, ठीक है, कि हम भी अपने अपनी इकोनॉमी को अपने हिसाब से डेवलप कर सकें। ठीक, यहाँ तक चीज समझ में आई है। अब देखो न्यू इकोनॉमिक इंटरनेशनल ऑर्डर की जो सोच थी ना, इसने और जोर कब पकड़ा पता है, और जोर कब पकड़ा, तो जो United Nations Conference on Trade and Development, ठीक है, यूएनसीटीएडी जो था, तो इस कॉन्फ्रेंस में पता है क्या आउटकम निकल के आया, तो United Nations Conference on Trade and Development brought out a report in 1972 entitled towards the new trade policies for development, ठीक है। तो यूएन ने अपनी रिपोर्ट निकाली, उसमें बताया कि नई ट्रेड पॉलिसीज क्या होना चाहिए डेवलपमेंट के लिए। अब देखो यूएन डेवलपमेंट की जब बात करता है ना, तो यूएन कॉम्प्रिहेंसिवली सोचता है कि वर्ल्ड वाइड कैसे डेवलपमेंट हो। अब वर्ल्ड वाइड कैसे डेवलपमेंट हो, तो यूएन ने जो अपनी रिपोर्ट निकाली 1972 में, ठीक है, इस रिपोर्ट में क्या था, the report proposed a reform of the global trading system so as to, ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन ने ऑब्जर्व किया कि ग्लोबल लेवल पे रिफॉर्म की जरूरत है। किस चीज में, ग्लोबल लेवल में, ग्लोबल लेवल पे वर्ल्ड ट्रेडिंग सिस्टम में रिफॉर्म की जरूरत है। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड ट्रेडिंग सिस्टम इस तरह से चल रहा है कि एडवांटेज जो है तो डेवलप्ड कंट्रीज जो है वो ज्यादा एडवांटेज ले रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज जो उनके पास में उतना एडवांटेज नहीं मिल पाता है, ठीक है। ये यूएन ने ऑब्जर्व किया। तो अब यूएन ने क्या रिकमेंडेशंस दी, अगर यूएन रिपोर्ट की हम बात करते हैं, ठीक है, 1972 की, तो जो यूएनसीटीएडी रिपोर्ट थी, ठीक, इस रिपोर्ट के आउटकम क्या निकल के आए, तो give the least developed countries control over their natural resources exploited by the developed western countries, ठीक है। तो देखो अच्छे से समझना इस चीज को कि जो रिपोर्ट प्रपोज की गई थी तो उसने ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम में कमियां ढूंढी, और वो कमियों को ढूँढने के बाद में, उन कमियों को ऑब्जर्व करने के बाद में, ये लिमिटेशंस थी, इन लिमिटेशंस को ऑब्जर्व करने के बाद में क्या रिकमेंडेशन निकलती कि मतलब कैसे इस अनइक्वल ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम से ऊपर उठा जा सकता है। यूएन क्या कहती है कि जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, जो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर बनाने की बात कर रही है, इन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को क्या दिया जाना चाहिए, उनके रिसोर्सेज के ऊपर खुद कंट्रोल मिलना चाहिए। मतलब कि जैसे लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की बात करते हैं, अफ्रीकन कंट्रीज है कुछ, तो उन अफ्रीकन कंट्रीज को उनके रिसोर्सेज खुद दे दिया जाए। अफ्रीका में सोना है, चांदी है, मतलब बहुत सारे मिनरल्स हैं, लेकिन वो मिनरल्स जो है तो वो कौन एक्सट्रैक्ट कर रहा है, तो वेस्टर्न कंट्रीज एक्सट्रैक्ट कर रही है। तो यूएन की ये रिपोर्ट क्या कहती है, कहती है कि उनके जो रिसोर्सेज है उसका अधिकार उनको खुद दे दो, क्योंकि वो अपने रिसोर्सेज का इस्तेमाल करेंगे तभी तो ग्रो कर पाएंगे। आया समझ में? तो उन्हें कहा गया है कि उनके रिसोर्सेज का इस्तेमाल उन्हें खुद करने दो, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को, ठीक है, least developed countries who were the part of non aligned movement, fine. फिर क्या है, obtained access to western market so that the least developed countries least developed countries could sell their products and therefore make trade more beneficial for the poorer countries. अब क्या होता है पता है, एक चीज ये भी समझना कि जो डेवलप्ड कंट्रीज होती है ना, वो डेवलप्ड कंट्रीज क्या करती है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज जो होती है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को एक मार्केट की तरह इस्तेमाल करती है कि हाँ भैया हमने टोपी बनाई है तो हम टोपी हमारे लोगों को तो सबको पहना दी हमने, ठीक है, अब टोपी किसको बेचेंगे, तो अब टोपी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज के लोगों को पहुंचाया जाएगा। और ये आज से कल से नहीं चल रहा है, ये बहुत पुराने समय से, जब
British colonial forces, imperialist forces colonies बना रही थी वर्ल्ड में, तब से सिस्टम चल रहा है ये, ठीक है। और होता क्या है कि बदले में जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज है वो अगर अपने प्रोडक्ट्स पहुँचाने की बात करती है ना, वो सोचती है कि चलो हमने भी क्या करा है, हमने भी कुछ प्रोडक्ट बनाया है, आप टोपी बना रहे हो तो हमने हमने भी एक टोपी बनाई है, हमारी टोपी भी खरीद के देखो। लेकिन क्या होता है, डेवलप्ड कंट्रीज जो रहती है तो डेवलप्ड कंट्रीज अपना मार्केट जो अपने मार्केट की एक्सेस नहीं देती लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को। और इस तरह का जो ट्रेडिंग सिस्टम था इसको ऑब्जर्व करा किसने, यूनाइटेड नेशन ने, और उन्होंने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा कि डेवलप्ड कंट्रीज को अपने मार्केट को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है, obtain access to western markets, मतलब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को कहां एक्सेस मिलना चाहिए, वेस्टर्न मार्केट की एक्सेस मिलना चाहिए, ताकि वो अपने प्रोडक्ट बेच के जो कह सकते हैं कुछ बेनिफिट्स जो है वो पुअरर कंट्रीज को भी मिल सके, ठीक है। फिर क्या है, reduce the cost of technology from the western countries. Western countries से ये कहा गया जो डेवलप्ड कंट्रीज है कि भैया अब आप तो ग्रो कर चुके हो, आपके पास टेक्नोलॉजी है, सब कुछ है, आपको अपनी उस टेक्नोलॉजी की कॉस्ट को कम करना होगा ताकि उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो भी ग्रो कर पाए, ठीक है, वो भी ग्रो कर पाए। फिर अगली चीज क्या है, provide the least developed countries with greater role in international economic institution. International economic institution जैसे क्या है, वर्ल्ड बैंक हो गया, ठीक है, वर्ल्ड बैंक के बाद में जैसे अगर देखोगे आईएमएफ हो गया, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर्स हो गए, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तो डब्ल्यूटीओ वगैरह। तो इन सारे इंस्टीट्यूशंस में लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को एक ग्रेटर रोल मिले ताकि क्या हो कि वो अपने इंटरेस्ट को प्रेजेंट कर सके, अपने इंटरेस्ट के बारे में सोच सके, ठीक है। देखो कहानी अच्छे से समझ लेना, कंफ्यूजन होता है क्योंकि क्या होता है कि लीस्ट न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर क्या है, तो जिस तरह से जो चैलेंज था बाइपोलैरिटी का उसको ओवरकम करते हुए जो न्यूली डीकोलोनाइज्ड नेशंस थे उन्होंने एक अल्टरनेटिव निकाला था, तो वैसे उनकी इकोनॉमिक कह सकते हैं कि सिचुएशन उतनी अच्छी नहीं थी, लीस्ट डेवलप्ड नेशंस थे सारे के सारे नॉन अलाइन मूवमेंट में, तो उन्होंने अपने आप को इकोनॉमिकली सशक्त करने के लिए, ठीक है, आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए उन्होंने एक न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर का अरेंजमेंट किया, ठीक है। और ये this was in consonance with the report of United Nations, ठीक है, United Nations Nations Conference on Trade and Development जो कॉन्फ्रेंस होती है तो उसमें जो रिपोर्ट निकल के आती है उसके साथ में कॉन्सोनेंस में थी, उसने भी मतलब यूएन रिपोर्ट ने भी ऑब्जर्व किया कि लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को कुछ एडवांटेज दे, दिए जाना चाहिए, ठीक है। तो gradually the nature of non alignment change, तो जो नॉन अलाइनमेंट किस पर्सपेक्टिव के साथ स्टार्ट किया था, जैसे आप देखोगे कोल्ड वॉर पीरियड में जो सिचुएशन थी तो वो पावर राइवलरी से जुड़ी हुई ज्यादा थी, ठीक है। तो जिस कंटेक्स्ट में नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट स्टार्ट किया गया था ना, तो ग्रेजुअली उसका नेचर बदलता हुआ देखने को मिला। कैसे देखने को मिला नेचर बदलता हुआ? देखो तो अब क्या है, अब इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस जो है या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है उसका मुद्दा भी नॉन अलाइन कंट्री के सामने रखा गया, ठीक है। It started to give greater importance to economic issues. तो जो अब जो नॉन अलाइन कंट्रीज थी जो स्टार्ट किस पर्सपेक्टिव के साथ में हुई थी, तो हमने आपको बताया था कि उसको नीटली प्रिसाइजली डिफाइन करना मुश्किल है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है नॉन अलाइन कंट्रीज का। बाकी क्या ऑब्जेक्टिव नहीं है कि किसी भी एक अलायंस के साथ जाके नहीं जुड़ना है, ठीक है। तो पहले जो अलायंस पॉलिटिक्स जो थी या फिर कह सकते हैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स में जो राइवलरी थी, पावर राइवलरी, उससे
दूर रहना जो ऑब्जेक्टिव था, ठीक है, अब वो ऑब्जेक्टिव धीरे धीरे क्या है, इकोनॉमिक इश्यूज को भी इंपॉर्टेंस देने लगा। गलत कुछ नहीं था, इकोनॉमिक इश्यूज को भी इंपॉर्टेंस देने लगा। और फॉर इंस्टेंस जैसे यहाँ पे बताया गया है कि 1961 की जो कॉन्फ्रेंस थी, अब आपको एक होमवर्क देता हूं, अभी बताया पिछले वीडियोज में, 1961 की जो non alignment non align movement की जो मीटिंग हुई थी पहली, ठीक है, वो कहाँ हुई थी आप मुझे बताएंगे, ठीक है, कहाँ हुई थी, किसने लीड किया था, ये सारी चीजें कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे, आपको होमवर्क है, ठीक है। तो जो 1961 में जैसे जो फर्स्ट समिट, अच्छा यही लिखा है, ठीक है, फर्स्ट समिट जो बेलग्रेड में हुआ था, चलो कंट्री बताना, कंट्री बताना और लीडर कौन था ये बताना। तो 1961 की जो पहली समिट थी बेलग्रेड में, वहां पे इकोनॉमिक इश्यूज जो थे बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं थे। ये दर्शा रहा है कि कैसे जो नेचर है नॉन अलाइनमेंट का वो चेंज हुआ है, ठीक है। तो पहली मीटिंग में economic issues were not very important, ठीक है। By the mid nineteen seventies they had become the most important issues. और मिड नाइनटीन सेवेंटीज आते आते क्या होता है कि economic issues non align movement की जो मीटिंग्स होती थी, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट जो नेशंस थे नॉन अलाइंड, उनकी मीटिंग्स में ये जो इशू था इकोनॉमिक इशू, ये इंपॉर्टेंट हो गया। कब? नाइनटीन सेवेंटीज आते आते। तो ये दर्शाता है कि कैसे nature of non alignment changed, ठीक है। अब इसका इंपैक्ट क्या हुआ और ये भी समझना, इंपैक्ट ये भी हुआ कि NAM जो है, NAM became an economic pressure group. तो अब NAM एक तरह से एक इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप का काम करने लगा, जो सारे देश आपस में मिलकर वेस्टर्न इकोनॉमीज को प्रेशराइज कर सकते थे। कह सकते हैं वो इंस्टीट्यूशंस जो जैसे वर्ल्ड बैंक वगैरह, जो इंस्टीट्यूशंस क्या थे पहले वेस्टर्न इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करते थे, तो उन, उनके साथ में नेगोशिएट करने के लिए एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम करने लगा नॉन अलाइन मूवमेंट, ठीक है। नाम नेशंस जो थे तो वो एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम करने लगे। अब ये कितने सक्सेसफुल रहे उस चीज को भी समझो। देखो क्या होता है, बाय दी लेट 1980s, ठीक है, लेट 1980s का अगर आप टाइम पीरियड देखोगे तो इस टाइम पीरियड तक क्या होता है, however the new initiatives had faded. क्यों? क्योंकि जो नियो के इनिशिएटिव्स थे, एक प्रेशर ग्रुप का काम कर रहा था ना, वो धीरे धीरे फेड होने लगे। कैसे? Mainly because of the stiff opposition from the developed countries who acted as a united group. अब क्या हो रहा है ना, तो जैसे ब्रिटन वुड्स वगैरह ये देखोगे इंस्टीट्यूशन जो थे, तो अब सारे डेवलप्ड नेशंस जो थे, डेवलप्ड नेशंस अब एक साथ आ गए, समझना, हाँ, डेवलप्ड नेशंस एक साथ आ गए। और जो जो लीस्ट डेवलप्ड नेशंस का ऑब्जेक्टिव था कि हम भी एक साथ आके एक प्रेशर ग्रुप बनाएंगे, इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप, तो अब क्या होता है कि डेवलप्ड नेशन का जो इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप था वो भारी दिख रहा था, ठीक है। तो by the late 1980s new initiative had faded mainly because of the stiff opposition from the developed countries who acted as a unified group, while the non aligned countries struggle to maintain their unity in the face of this opposition, ठीक है। तो जो डेवलप्ड कंट्रीज ने अपोजिशन किया, डेवलप्ड कंट्रीज के आगे कहां लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की चलने वाली थी, तो इस तरह से लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का जो ऑब्जेक्टिव था, उनका जो इंटरेस्ट था, वो धीरे धीरे फेड होने लगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखोगे तो इकोनॉमिकली हमेशा से ही डोमिनेट करती आई है डेवलप्ड कंट्रीज, आज भी वही डिबेट है, आज भी मतलब ये एक एवरग्रीन डिबेट टाइप से चलता रहता है, और ठीक है। बाकी हमने ये non new international economic order वाला टॉपिक क्यों पढ़ा है, क्योंकि हम इसको कनेक्ट कर पाएंगे किसके साथ में, कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो था, नॉन अलाइन मूवमेंट जो था हमारा, तो उसका सिर्फ
ऑब्जेक्टिव यहाँ तक सीमित नहीं था कि वो जो दो सुपर पावर्स के बीच में राइवलरी है उसका एक अल्टरनेटिव निकल के आएगा, ठीक है। उसने अपने इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को भी क्या किया, इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को, अपने मेंबर्स के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को भी क्या किया, आगे की तरफ धकाया है और कोशिश की है कि वो इकोनॉमिक, एक इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप की तरह काम कर सके, ठीक है। अब देखो लास्ट टॉपिक हमारा क्या है, तो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि हर चैप्टर को आपको इंडिया के कंटेक्स्ट में पढ़ना है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, इंडिया और नॉन अलाइन मूवमेंट को समझेंगे, इंडिया और नाम को समझेंगे, क्या सिचुएशन रही है, ठीक है। तो I hope you enjoyed it, यहां तक आपको चीजें समझ में आई है। Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे India and the cold war. Cold war का कंटेक्स्ट आप बहुत अच्छी तरह से समझ चुके हैं, पूरे चैप्टर में हमने कोल्ड वॉर को बहुत अच्छे तरह से डिस्कस भी किया है। अब देखिए क्या है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आप इस बुक में जो भी चैप्टर पढ़ेंगे आपको उसको इंडियन कंटेक्स्ट में पढ़ना है, मतलब इंडिया का क्या रोल रहा है, इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट रहा है, वो सारी कहानी। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो चैप्टर में दो पार्ट्स थे जो हमने डिस्कस किए अभी तक। आपने कोल्ड वॉर वाले टाइम पीरियड को समझा, कोल्ड वॉर में क्या सिचुएशंस थी, क्या प्रॉब्लम्स थी, किस तरह से डेवलपमेंट्स हुए, वो सारा सब कुछ। साथ ही साथ आपने ये भी देखा कि कोल्ड वॉर में जब वर्ल्ड दो पोल्स के बीच में डिवाइड हो चुका था तो उस बाइपोलैरिटी को चैलेंज करते हुए नाम जो है, नॉन अलाइन मूवमेंट जो है, अ, कह सकते हैं कि कुछ कंट्रीज के द्वारा स्टार्ट किया गया, और जो ग्रुप ऑफ कंट्रीज थी उनमें India was one of the country. Fine, so we have discussed these topics. अब हमें इंडियन कंटेक्स्ट में इन सारी चीजों को समझना है। फाइन, तो as a leader of NAM, India's response to the ongoing cold war was twofold. अब देखो इंडिया को हमें क्यों और पढ़ना है, स्पेशली नाम के केस में, कोल्ड वॉर के केस में, ये भी आपको समझना होगा कि India was one of the leader of NAM, ठीक है। तो नॉन अलाइन मूवमेंट का एक लीडर था, तो इंडिया जैसे बिहेव करेगा वो मतलब वर्ल्ड में जो दूसरी कंट्रीज इंडिपेंडेंस डिकोलोनाइज हो रही थी, जो नाम, अ, को ज्वाइन करने का सोच रही थी, विचार बना रही थी, कहीं ना कहीं उनके एक्शंस को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। तो उस कंटेक्स्ट में इंडिया का क्या रोल था, इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन था, इंडिया ने किस तरह से बिहेव किया नाम में, वो सारी चीजें पढ़ना, जानना, समझना जरूरी है, ठीक है। India's response to the ongoing cold war was twofold. अब वो नाम जो है नॉन अलाइन मूवमेंट वो जो चल रहा है, ठीक है, तो it was parallel to the cold war period, ठीक है। अब कोल्ड वॉर पीरियड के पैरेलल था, तो कोल्ड वॉर में नाम के साथ में इंडिया का क्या रिएक्शन था वो यहाँ पे समझना है। कहानी कनेक्ट कर पा रहे हो? देखो मल्टीपल डायमेंशन दिखाने की जब कोशिश की जाती है तो उसमें एट टाइम्स कंफ्यूज हो जाते हो, तो उस चीज को सिंपल रखते हैं कि कोल्ड वॉर पीरियड चल रहा है, पैरेलल में ही नाम कंट्रीज जो है अपने अपने आप को सशक्त कर रही है, ठीक है। तो अब ये जो नाम कंट्रीज अपने आप को सशक्त कर रही है, तो यहाँ पे इंडिया का क्या कंट्रीब्यूशन था, इंडिया किस तरह से पार्टिसिपेट कर रहा था नॉन अलाइन मूवमेंट में, वो समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे देखोगे तो it was two fold action. क्या था कि एक लेवल पे इंडिया क्या कहता था, देखो it took particular it took particular care in staying away from two alliances, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर केयर इस चीज की ध्यान रखा इंडिया ने कि यार मैं लीडर हूं, मैं जैसा करूंगा वैसा फॉलोअर्स भी करेंगे, ठीक है, फाउंडर मेंबर्स हूं, फाउंडर मेंबर हूं मैं, ठीक है। तो उस कंटेक्स्ट में इंडिया ने क्या क्या इस चीज का विशेष ध्यान रखा कि वो किसी भी एक अलायंस में जाके ना जुड़े, ठीक है। तो it took particular care in staying away from the two alliance, दोनों ही अलायंस से क्या करने की, दूरी बनाए रखने की उसने आ, इस मतलब जवाबदारी ली अपने आप पे, ठीक है। फिर अगली चीज क्या है, और एक दूसरी चीज का जो ध्यान रखा इंडिया ने वो ये था, it raised its voice against the newly decolonised countries becoming a part of these alliances, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि अब जैसे और भी जो दूसरे देश आजाद हो रहे थे ना, तो जो दूसरे देश आजाद हो रहे थे तो उन दूसरे देशों की आजादी के साथ में अगर वो किसी दूसरे अलायंस को ज्वाइन कर लेने, चाहे वो वेस्टर्न अलायंस, ईस्टर्न अलायंस, किसी भी अलायंस को ज्वाइन कर रहे थे, तो इंडिया वहां पे आवाज भी उठाता था, बोलता था कि ये गलत करा आपने, ठीक है। तो इंडिया इस तरह से क्या है कि ये कह सकते हैं कि ट्रूली नाम नेशन का रोल प्ले कर रहा था इनिशियल लेवल पे, जैसे अगर आप देखोगे कोल्ड वॉर पीरियड में, ठीक है। इनिशियल लेवल क्यों कह रहा हूं अभी आगे समझ में आ जाएगा। तो यहां पे समझ में आया कि इंडिया की क्या अप्रोच थी during the period of cold war, ठीक है, when it comes to NAM, fine. फिर आगे जैसे देखें तो इंडिया इंडियन पॉलिसी जो थी, Indian policy was neither negative nor passive. अब देखो here comes the question, question इसी तरह से आ सकता है कि ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर, ठीक है, in context of NAM, Indian policy was neither negative nor passive. तो जैसा हमने देखा था ना कि नाम मूवमेंट अपने आप में ही क्या था, जैसे आप नॉन अलाइन मूवमेंट की बात करेंगे तो स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था कि नॉन अलाइन मूवमेंट कोई न्यूट्रलिटी की बात नहीं करता था, वो एक्टिव इन्वॉल्वमेंट की बात कर रहा था, ठीक है। तो वैसे ही इंडियन पॉलिसी भी जो थी कोल्ड वॉर पीरियड में इन कंटेक्स्ट ऑफ नाम, तो वो क्या है, नेगेटिव और पैसिव नहीं थी, ठीक है। India at times actively involve in the politics during the cold war, ठीक वही चीज है। तो जैसे अगर आप देखोगे तो in the words of Nehru, Nehru Jawaharlal Nehru जो थे, तो ही हिमसेल्फ सेड क्या कि non alignment was not a policy of fleeing away. मतलब ऐसा नहीं नॉन अलाइनमेंट का मतलब ये है कि हम उड़ के कहीं दूर बैठ जाएं, किसी से हमें कोई लेना देना ही नहीं है, as it was in the case of America after the independence, जो आपने बुक में एग्जांपल देखा था ना, कहेगा कि अमेरिका जो है वो अपने ए, मतलब एक आइसोलेशन में ही चले गया था, ठीक है। तो यहां पे जवाहरलाल नेहरू उसी चीज को बताते हैं कि हम नेगेटिव या फिर पैसिव रोल पे नहीं आ जाएंगे, वर्ल्ड पॉलिटिक्स में एक्टिव रोल प्ले करेंगे, फाइन। तो On the contrary, India was in favor of actively intervening in world affairs to soften Cold War rivalries, ठीक है। और ऐसा हुआ भी है। तो जैसे अगर आप देखोगे तो इंडियन डिप्लोमेट्स जो थे, ठीक है, बहुत सारे आप जैसे देखोगे तो इंडियन ऑफिशियल्स जो थे, तो they played an active role in softening the Cold War rivalries. कहीं वो कोल्ड वॉर हॉट वॉर में एस्केलेट ना हो जाए, मुद्दों को सुलझाना, मीडिएट करवाना, ठीक है। मीडिएशन मतलब क्या है कि दोनों के बीच में रजामंदी करवाना, या फिर कह सकते हैं कि एक बीच का रास्ता निकाल के देना, ठीक है। तो मीडिएशन का रोल किया इंडिया ने, ठीक है। India tried to reduce the difference between the alliances and thereby prevent differences from escalating into the full scale war. Example, example जैसे अगर आप देखोगे तो आपको कोरियन वॉर का एक क्लासिकल एग्जांपल है। मतलब जैसे अगर आप देखोगे 1950-53 के टाइम पीरियड में जब क्या हो रहा था कि कोरिया में, नॉर्थ कोरिया में, साउथ कोरिया में दिक्कतें आ रही थी, तो बहुत सारे इंडियन डिप्लोमेट्स ने, ठीक है, इंडियन ऑफिशियल्स ने यूएन की मदद से नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में पीस को स्टैब्लिश करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। फाइन, तो ये चीज ध्यान रखना कि Indian policy during the Cold War period in context of NAM was neither negative nor passive. समझ में आया ये, ठीक है। इनफैक्ट क्या करता था इंडिया, इंडिया जो दूसरे नेशंस थे जिन्हें आजादी मिल रही थी, जो दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस थे, ठीक है, तो उन सारे ऑर्गेनाइजेशंस को भी साथ में लाता था ताकि दोनों अलायंस जो है, दोनों अलायंस के साथ में और मतलब दोनों अलायंस के साथ में जब और ग्रुप्स जुड़ते जाएँगे, कंट्रीज जुड़ते जाएँगे, ऑर्गेनाइजेशन जुड़ते जाएँगे ना, तो दोनों अलायंस और क्या होते जाएँगे, मजबूत होते जाएँगे और पॉसिबिलिटी और बढ़ती चली जाएगी। तो in fact India as a nation ये चाहता था कि एक तीसरा अल्टरनेटिव, मतलब पावर ब्लॉक ऐसा नहीं कि इन दो के साथ रेस में एक और तीसरा अल्टरनेटिव चालू हो जाए। तीसरा अल्टरनेटिव ऐसे कि जो पीस को स्टैब्लिश कर सके। ये दोनों अल्टरनेटिव जो थे ये पीस को स्टैब्लिश नहीं कर रहे थे, ये तो राइवलरी बढ़ा रहे थे। तो एक थर्ड अल्टरनेटिव नाम इंडिया, मतलब एक थर्ड अल्टरनेटिव नाम निकल के आया, उसमें इंडिया का रोल ये था कि ज्यादा से ज्यादा ऑर्गेनाइजेशंस को, नेशंस को जोड़ा जाए ताकि पीस और पीस और स्टेबिलिटी को इंश्योर किया जा सके, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे कुछ ये जो आपको आगे आने वाली स्लाइड्स मिलने वाली, आगे आने वाले जो पैराग्राफ्स हैं आपकी बुक के, तो वो एक तरह से दर्शाते हैं कि नाम जो है, ठीक है, तो नाम कोई एक ऐसा मतलब ऐसा नहीं कि बहुत नोबल कॉज था, हर जो देश उसमें जुड़ा था सब अपने अपने इंटरेस्ट के बारे में सोच रहा था। और इनफैक्ट इंडिया को इस चीज के लिए एट टाइम्स क्रिटिसाइज भी किया गया है कि नॉन अलाइनमेंट, नॉन अलाइंड होने के बावजूद भी उसने पॉलिसी ऑफ कह सकते हैं कि मतलब जो कह सकते हैं ना कि एकदम आपको क्या रहना होगा, आपको दो इंपार्शियल रहना होगा, वो इंपार्शियलिटी की पॉलिसी को उसने ब्रीच भी किया है। कैसे वो समझ में आएगा देखो, ठीक है। तो non alignment was not as some suggest a noble international cause which had no which had little to do with India's real interest, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक बहुत नोबल इंटरनेशनल कॉज है, देश अपने बारे में तो कुछ नहीं सोचते हैं। नॉन अलाइनमेंट के नाम में, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट का कह सकते हैं कपड़े पहन के हर देश ने अपने इंटरेस्ट के बारे में भी सोचा, और वही इंडिया के कंटेक्स्ट में भी कहा गया क्या कि कोल्ड वॉर पीरियड में इंडिया ने, जैसे आप देखोगे तो फाउंडिंग figures में से एक है इंडिया, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के लिए। लेकिन उस नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के आड़ में इंडिया ने अपने इंटरेस्ट को भी प्रायोरिटी दी। कैसे? ठीक है, तो non align, non align posture also served India's interest very directly in at least two ways. तो वो कैसे, अगर आप क्वेश्चन ये आता कि how, how the non align movement served India's interest, ठीक है, इंडिया के इंटरेस्ट को नॉन अलाइन मूवमेंट ने कैसे सर्व किया। फर्स्ट तो जैसे अगर हम दो तरीके, दो पॉइंट्स देखें कि कैसे इंडिया ने अपने इंटरेस्ट को सिक्योर किया under the name of non alignment, तो non alignment allowed India to take international decisions and stances that served its interest rather than the interest of super power and their allies. तो सबसे पहली चीज तो क्या है कि अगर मान लो नॉन अलाइनमेंट नहीं होता तो फिर क्या होता, किसी एक अलायंस के साथ चले जाते, किसी एक अलायंस के साथ चले जाते तो फिर उन अलायंस के इंटरेस्ट को हमें क्या करना पड़ता, फॉलो करना पड़ता। लेकिन नॉन अलाइनमेंट की मदद से क्या हुआ कि अब ना इस अलायंस के इंटरेस्ट को मानना है हमें, मतलब ना इनके भले के लिए कुछ करना, ना इनके भले के लिए कुछ, अपने भले के लिए सब कुछ करना है, ठीक है। तो इस तरह से पहला एडवांटेज तो क्या रहा है, या फिर कह सकते हैं कि नॉन अलाइनमेंट ज्वाइन करने से वर्ल्ड का जो इंटरनेशनल कॉज देखने को मिल रहा है, ठीक है, नोबल इंटरनेशनल कॉज की स्टेबिलिटी आएगी, पीस आएगी, दोनों राइवलरीज जो है उनकी खत्म हो जाएगी, वो तो था ही। उसके साथ साथ में इंडिया ने अपने इंटरेस्ट को कैसे फुलफिल किया, तो पहला पॉइंट ये दर्शाता है कि नाम को ज्वाइन करने से ये इंडिपेंडेंस, ये लिबर्टी मिल गई इंडिया को कि इंडिया क्या कर सकती है, ठीक है, किसी भी सुपर पावर और उसके अलाइज के इंटरेस्ट को ना फॉलो करते हुए अपने इंटरेस्ट को फॉलो करे, पहली चीज, ठीक है, डिसीजंस ऐसे ले कि वो जो उसके इंटरेस्ट में हो। दूसरी चीज क्या है, India was often able to balance one super power against the other. और अब क्या है, जब दोनों की टीम में नहीं है ना तो दोनों से फायदा लिया जा सकता था। इंडिया ने अपने इंटरेस्ट को कैसे सिक्योर किया under the name of non alignment movement कि हम दोनों टीमों में नहीं है, ठीक है। अब जब हम दोनों टीमों में नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम अपने मतलब दोनों ही टीम से अपने इंटरेस्ट के काम करवा सकते हैं। कैसे कि if India felt ignored और unduly pressurised by one super power it could tilt towards the other, ठीक है, neither alliance system could take India for granted और बुली इट. तो मतलब क्या है कि जैसे मान लो कि ऐसा लग रहा है कि हमें यूएस इग्नोर कर रहा है तो हम थोड़ा सा किस तरफ टिल्ट कर जाएँगे, यूएसएसआर की तरफ, तो यूएस, यूएस को ऐसा लगेगा कहीं इंडिया उधर ज्वाइन ना कर ले, ठीक है। तो neither alliance could take India for granted और बुली इट. तो मतलब हमें कोई भी अलायंस, अगर मान लो यही अपोजिट होता कि यूएसएसआर हमें बुली कर रहा होता तो हम इंडिया की तरफ टिल्ट हो जाएँगे, तो यूएसएसआर हमें बुली कर रहा होगा तो हम यूएस की तरफ टिल्ट हो जाएँगे, तो उससे यूएसएसआर को लगा कि इंडिया कैपिटलिस्ट कंट्री ना बन जाए, ठीक है। तो उसके चलते क्या होगा कि फिर यूएसएसआर बोलेगा कि नहीं नहीं डराओ धमकाओ मत, प्रेशराइज मत करो, ठीक है, तो कोई फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकता था। तो इस तरह से इंडिया ने अपने इंटरेस्ट को सिक्योर किया, ठीक है। No doubt non align movement was a noble international cause, but we can say that there were guided interest of the nations, uh, under the name of non-aligned movement, ठीक है। तो नॉन अलाइन मूवमेंट के नाम के अंदर में क्या है, सब अपनी अपनी रोटी सेक रहे थे, ठीक। फिर और क्या चीज है, जैसे अगर आप यहाँ पे क्रिटिसिज्म देखा जाए कि India's policy of non alignment जो थी, इंडिया ने क्या किया, आ, आ, मतलब एट टाइम्स इंडिया को इस चीज के लिए क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि नॉन अलाइनमेंट के नाम पे इंडिया ने क्या किया है, आ,
जो प्रिंसिपल था, जैसे हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया था कि किसी भी अलायंस के साथ नहीं जाना है, उस प्रिंसिपल को ही एट टाइम्स ब्रीच किया है। कैसे, यहां समझो जरा, ठीक है। तो क्या क्रिटिसिज्म है of India's policy of non alignment? First, India's non alignment was said to be unprincipled, ठीक है, in the name of pursuing its national interest India it was said often used to take firm stand on crucial international issues. अब क्या होता है कि क्रूशियल इंटरनेशनल इश्यूज की अगर हम बात करें, जैसे वियतनाम वॉर की बात हो गई, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस में कुछ ऐसे मुद्दे हो जाते हैं, सिक्योरिटी काउंसिल के ऐसे मुद्दे हो जाते हैं, तो जहां पे क्या है कि इंडिया ने बोल दिया कि हमें अपने इंटरनेशनल मतलब अपने नेशनल इंटरेस्ट को प्रिजर्व करना है और जो इंटरनेशनल इश्यूज थे उन पे कुछ नहीं कहा। तो इससे एट टाइम्स ऐसा भी रिफ्लेक्ट हुआ कि कुछ डिसीजंस इंडिया के जो थे वो यूएस के फेवर में गए, कुछ डिसीजंस इंडिया के जो थे वो यूएसएसआर के फेवर में गए। तो अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करने में वो अलायंस को कभी-कभी इनडायरेक्टली सपोर्ट कर जाता था, ठीक है, अलायंस को कभी-कभी इनडायरेक्टली सपोर्ट कर जाता था। जैसे आप देखोगे तो जो यूएसएसआर के एक्शंस थे क्रीमिया में, ठीक है, वहां पे जो उसने किया, मतलब अब खैर वो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का पार्ट हो जाता है, लेकिन आप समझो तो यूएसएसआर में क्या हो रहा था उनकी इंटरनल पॉलिटिक्स पे, जहां इंडिया को क्रिटिसाइज करना चाहिए था वहां नहीं किया। क्यों? क्योंकि इंडिया को ऐसा लगता था अगर हम बोलेंगे तो फिर वो भी कश्मीर इशू पे बोलेंगे, ठीक है। तो इस कंटेक्स्ट में क्या है कि क्रिटिसिज्म क्या है, तो क्रिटिसिज्म यही है कि इंडिया ने अपने नेशनल इंटरेस्ट को बचाने के चक्कर में क्या है कि often refuse to refuse to take firm stand on crucial international issues. समझ में आया ये पॉइंट? फिर क्या है, second, it suggest, suggested that India was inconsistent and took contrary postures, ठीक है। कॉन्ट्ररी पोस्चर्स कैसे लिए इंडिया ने, तो उसका एग्जांपल ये है क्या कि 1971 में हमने एक ट्रीटी साइन कर ली, किसके साथ में हमने ट्रीटी साइन करी, यूएसएसआर के साथ में। अब देखो यहां पे, अगर आप यहां पे चीजों को समझोगे, ठीक है, for instance having criticise other for joining alliance, India signed a treaty of friendship in August 1971 with USSR for 20 years, ठीक है। तो यहां पे जैसे देखोगे ना, तो ये वाला पॉइंट देखो, हाँ, ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप 1971, इंदिरा गांधी उस समय प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, और लियो, लियोनार्ड ब्रिजनेव उस समय पे यूएसएसआर के लीडर थे। तो इंडिया और यूएसएसआर के बीच में क्या होता है, फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन होती है। अब ये क्या दर्शाता है कि हमने जब स्टार्टिंग में मेरी वीडियो में क्या बताया कि इंडिया की जो पॉलिसी थी तो वो टू फोल्ड पर बेस्ड थी। पहला तो ये कि हम किसी अलायंस को ज्वाइन नहीं करेंगे, और दूसरा अगर कोई नेशन जो है, न्यूली इंडिपेंडेंट नेशन जो है, वो अलायंस को ज्वाइन करेंगे तो हम उन्हें क्रिटिसाइज करेंगे। मतलब दूसरों के लिए क्या है, क्रिटिसिज्म है, और खुद इंडिया ये जो स्टैंड ले रहा है 1971 में ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप साइन कर रहा है यूएसएसआर के साथ में 20 सालों के लिए आने वाले, तो वो क्या दर्शाता है, वो ये दर्शाता है कि इंडिया तो टिल्ट हो रहा है, किस तरफ, ईस्टर्न अलायंस की तरफ। तो इंडिया ने क्या कहा, तो इंडिया का भी स्टैंड था अपना खुद का, तो इंडिया का अपना स्टैंड था। इंडिया ने क्या कहा कि 1971 के टाइम पीरियड में जैसे देखोगे तो इंडिया बांग्लादेश, मतलब इंडिया पाकिस्तान वॉर हो रही थी, बांग्लादेश को आज़ादी मिली थी उस समय पे, ठीक है। और बांग्लादेश के सपोर्ट में क्या होता है, बांग्लादेश के सपोर्ट में जैसे अगर आप देखोगे ना तो यूएस ने अपने आ, कह सकते हैं शिप उतार दिए थे इंडियन ओशियन में, ठीक है। तो एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो थे तो यूएस के कहाँ आ गए थे, इंडियन ओशियन में आ गए थे। तो अब इंडिया को तो ऐसे ही लगेगा ना कि अगर
अब यूएस ने अपने एयरक्राफ्ट कैरियर क्यों उतारे थे ये भी समझ लेना, क्योंकि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान किसके अलायंस में था, वेस्टर्न अलायंस में था। तो उस समय पे सिचुएशन ऐसी हो गई थी, इंडिया ने बोला कि अगर हम यूएसएसआर की मदद नहीं लेते तो हम बैलेंस नहीं कर पाते, जिसमें मैंने आपको बताया ना क्या कि इंडिया ने अपने इंटरेस्ट को भी फुलफिल किया। तो एक आ, अगर ब्लॉक क्या हो रहा है, हावी हो रहा है, तो दूसरे ब्लॉक की तरफ टिल्ट होना जरूरी था। तो इंडिया ने अपना स्टैंड ये दिया कि 1971 में जो पीस ट्रीटी साइन करी थी उसके पीछे कारण था क्योंकि बांग्लादेश के साथ जो हमारी वॉर हो रही थी, ठीक है, तो we were in the need of diplomatic and military support, ठीक है। अब डिप्लोमेटिक और मिलिट्री सपोर्ट आप किस ब्लॉक से लेंगे, तो जो ब्लॉक हमारे अगेंस्ट में हावी हो रहा है, जैसे यूएस ने अपने शिप उतार दिए थे बांग्लादेश, या फिर कह सकते हैं कि जो बांग्लादेश आजाद होने से पहले पाकिस्तान था, क्योंकि पाकिस्तान यूएस के ब्लॉक का पार्ट था, तो उसको बचाने के लिए जब उन्हें अपने शिप उतार दिए तो हमने फिर यूएसएसआर से मदद मांगी। आगे समझ में, तो इंडिया ने अपना आर्ग्यूमेंट भी दिया, रखा अपना आर्ग्यूमेंट क्या कि बांग्लादेश क्राइसिस जो थे और उस क्राइसिस के समय पे आ, हमें जरूरी था कि हम क्या करें, दूसरे ब्लॉक के साथ में अलायंस बनाएं ताकि हम बैलेंस कर पाए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम ईस्टर्न अलायंस को ज्वाइन कर रहे हैं, वो सिर्फ एक फ्रेंडशिप ट्रीटी थी, ठीक है, फ्रेंडशिप ट्रीटी थी और उससे हमारे कोई दूसरे देशों के साथ रिलेशंस खराब नहीं हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह से इंडिया ने अपना आर्ग्यूमेंट दिया। समझ में आ रही है ना चीजें आपको? तो देखो अब आपको इसके लिए एक पॉइंट यहाँ ये हो सकता है कि आपको बहुत सारे इवेंट्स जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में जो हुए हैं, इंटर थोड़ी सी वर्ल्ड हिस्ट्री, ये सारी चीजों का नॉलेज होना चाहिए। नहीं भी है तो कोई नहीं, मैं आपको एक बेसिक कंटेक्स्ट बताते चल रहा हूं उस चीज का। आया समझ में? तो अब आपको देखो एक बार हम रिकैप कर लें तो एट टाइम्स क्या होता है कि इंटर ना, नाम जो है नॉन अलाइन मूवमेंट जो है तो उसे एक इंटरनेशनल कॉज बताया गया, लेकिन नेशंस ने इंक्लूडिंग इंडिया अपने इंटरेस्ट को भी सिक्योर करा। तो यहाँ पे हमने वो पॉइंट्स देखे कि कैसे अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करा। फिर दूसरी चीज, इंडिया को एट टाइम्स क्रिटिसाइज भी किया जाता है उसकी पॉलिसी के लिए इन नॉन अलाइंड मूवमेंट, ठीक है। तो क्या पॉलिसीज थी, तो जैसे अगर हमने देखा क्या कि India was inconsistent and took contradictory postures, ठीक है। तो कॉन्ट्राडिक्टरी पॉस्चर्स लिए कि दूसरों को क्या बोल रहा है कि अलायंस ज्वाइन नहीं करना है, खुद ने ज्वाइन कर लिया, मतलब खुद ने अलायंस कैसे ज्वाइन किया, तो फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन करी, ठीक है। उसके बाद में जैसे देखेंगे तो अनप्रिंसिपल्ड अनप्रिंसिपल्ड भी बताया गया इंडिया नॉन अलाइनमेंट को। क्यों बताया गया, तो अपने इंटरेस्ट को सिक्योर करने के नाम पे एट टाइम्स क्या है वो इंटरनेशनल इश्यूज पे फर्म डिसीजन नहीं ले पाया। फाइन, तो these are the points. अब अगर जैसे अगर आप समझोगे ना तो नॉन अलाइन मूवमेंट जो है तो it evolved in the context of cold war. जो भी हो रहा था सब कुछ कोल्ड वॉर के कंटेक्स्ट में हो रहा था, लेकिन 1991 आते आते कोल्ड वॉर तो खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया बर्लिन वॉल वगैरह तोड़ दी, जर्मनी मिल गया, ठीक है। और यूएसएसआर जो था तो वो यूएसएसआर अलग अलग जिन सारे देशों से मिलकर यूएसएसआर बना था ना, वो जो पूरा का पूरा ईस्टर्न अलायंस जो था वो ईस्टर्न अलायंस ही टूटता चला गया। कजाकिस्तान, ठीक है, किर्गिस्तान, ये सारे देश आजाद होते चले गए यूएसएसआर से, ठीक है। और फिर क्या है, रशिया एक बड़ा मेजर कंट्री बच गया था, जो कह सकते हैं कि एक तरह से हायर बना किस चीज का, यूएसएसआर के बाद में, यूएसएसआर के बाद में जो यूएसएसआर की लेगेसी को लेकर आगे चलता है, यूएसएसआर के बाद में यूएसएसआर की पोजीशन को होल्ड करता है, रशिया बनता है वो, ठीक है। तो
1991 में कोल्ड वॉर तो खत्म हो गया, वाई और कैसे खत्म हुआ कोल्ड वॉर वो भी मैंने आपको समझा दिया हो, डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर के साथ में। तो इसका इंपैक्ट क्या होगा कि जो नॉन अलाइनमेंट है, नॉन अलाइनमेंट था क्यों? क्योंकि कोल्ड वॉर में वर्ल्ड बटा हुआ था, अब वर्ल्ड बटा हुआ है ही नहीं, अब तो वर्ल्ड यूनिपोलर हो गया, अब तो वर्ल्ड में एक ही कह सकते हैं उस टाइम पीरियड में 1991 में नाइंटीज़ के एरा में अगर जैसे देखोगे तो एक ही सुपर पावर दिख रहा था सभी को, और वो कौन था? वो यूएसए था, ठीक है। तो non alignment both as an international movement and as the core of India's foreign policy lost some of its earlier relevance and effectiveness. तो अब, अब ऐसा है ही नहीं कि अगर हम यूएस के साथ दोस्ती करेंगे तो कोई दिक्कत है, यूएसएसआर के साथ दोस्ती करेंगे तो कोई दिक्कत है। अब तो वर्ल्ड में यूएसए ही बचा, तो यूएस एक अकेला सुपर पावर बचा, तो उसके साथ तो सभी को अच्छे रिश्ते रखना पड़ेंगे, ठीक है। तो जो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी थी, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का जो कोर था, वो अपनी रिलेवेंस खोता चला गया। तो अब सवाल यही आता है कि इज नाम इररिलेवेंट टुडे, ठीक है। तो 1991 के बाद से अगर ये सवाल पूछा जाए रोज भी कि नॉन अलाइन मूवमेंट क्या आज इररिलेवेंट है, तो आपको एक चीज तो समझ में आ गई कि इररिलेवेंट तो नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने अभी प्रीवियस वीडियोस में क्या पढ़ा कि आज भी मीटिंग्स तो होती हैं, ठीक है, आज भी मीटिंग्स तो होती है नॉन अलाइन मूवमेंट की, तो इररिलेवेंट नहीं है वो पूरा, ठीक है। तो कैसे नहीं है, अब उस चीज को समझते हैं। अगर क्वेश्चन ऐसे आ गया कि is NAM irrelevant today, if not justify, ठीक है, तो अगर नहीं है तो जस्टिफाई करो कैसे नहीं है, तो वही चीज समझाते हैं। मैं आपको एक क्रक्स बता देता हूं पहले। देखो क्या है कि non align movement cold war period में बना जरूर था, लेकिन उसकी सिग्निफिकेंस कोल्ड वॉर पीरियड के बाद में भी है। क्यों? क्योंकि नॉन अलाइन मूवमेंट में आप जैसे देखोगे ना, तो क्या है कि सारी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, वो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज जो है तो वो एक साथ क्या कर सकती है, डेवलप्ड कंट्रीज के साथ बार्गेन कर सकती है, ठीक है। फिर अगर आप जैसे देखोगे तो नॉन अलाइन मूवमेंट में क्या दर्शाया जा रहा है, और नॉन अलाइन मूवमेंट में जैसे अगर आप देखोगे तो, अ, अ, जो यूनाइटेड नेशंस है, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस में जो कह सकते हैं कि सारी लीस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज की बार्गेनिंग पावर भी ज्यादा रहेगी, ठीक है। तो अब कहीं ना कहीं क्या हो रहा है कि अलायंस सिस्टम जब था तब तो चलो वर्ल्ड डिवाइडेड था कि एक ब्लॉक, दो ब्लॉक, तीसरा ब्लॉक, लेकिन अभी क्या है, अभी, अभी सारी डेवलप्ड कंट्री एक तरफ, नॉन डेवलप्ड या फिर डेवलपिंग लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज एक तरफ। तो लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज का यूनाइटेड होना बहुत ज्यादा जरूरी है। कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो least developing countries, least developed countries में ज्यादा प्रेसिंग है। कौन-कौन से मुद्दे? पॉवर्टी से जुड़े हुए, डिसीजेस से जुड़े हुए। तो इन इश्यूज को नाम as an, as an organisation properly address कर सकता है, इसके लिए वो इररिलेवेंट तो नहीं है, ठीक है। तो is NAM irrelevant today? Non alignment contains some core values and enduring ideas, ठीक है। It was based on the recognition that decolonized states, uh, share historical affiliation and become a powerful force if they come together. अब और अगली चीज क्या है कि नाम में जितने भी स्टेट्स थे वो सारे डीकोलोनाइज्ड नेशंस थे, तो एक हिस्टोरिकल, uh, कह सकते हैं लिंकेज देखने को मिल सकती है कि सारे लोग, अ, सारे नेशंस जो उनकी हिस्ट्री एक जैसी है, तो वो हिस्ट्री उनको जोड़ के रखे हुई है, ठीक है, और हिस्ट्री जोड़ के रखे हुए है और वो हिस्ट्री से ही अगर जुड़े रहेंगे, बोलेंगे कि हम सब एक समय में एक्सप्लॉइट हुए थे, आज सब एक साथ आते हैं तभी हम पावरफुल रहेंगे, संगठन में शक्ति है, ठीक है। तो यहाँ पे उनका संगठन बहुत ज्यादा जरूरी है। फिर क्या है, it meant that the poor and often very small countries of the world need not become followers of any big powers, ठीक है, that they could pursue an independent foreign policy. अब क्या होता है कि अगर आ, मैंने जो बताया ना संगठन में शक्ति है, तो अब क्या होता है अगर नाम जैसा ऑर्गेनाइजेशन ना रहे, ठीक है, आज अगर उसकी रिलेवेंस को खत्म कर दो, बोल दो कि कोल्ड वॉर खत्म, नाम भी खत्म, तो उससे होगा क्या कि जो पुअर और जो डेवलपिंग लीस्ट डेवलप्ड नेशंस हैं उन्हें डेवलप्ड कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा। डेवलप्ड कंट्रीज के ऊपर डिपेंडेंट होगा तो वो वापस से वही साइकिल चालू हो जाएगा कि पहले डायरेक्ट कंट्रोल था डेवलप्ड कंट्रीज का, अब इकोनॉमिकली कंट्रोल करेंगे, नियो कॉलोनियलिज्म आ जाएगा, ठीक है। तो उस चीज से अगर बचना है तो साथ में रहना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि डेवलपिंग कंट्रीज क्या कर सकें, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज क्या कर सकें, अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी को परस्यू कर सकें, ठीक है। It was also based on a resolve to democratize the international system by thinking about an alternative world order to readdress existing inequities. अब no doubt there are inequities, ठीक है, इस चीज को ध्यान में रखना होगा आपको कि एग्जिस्टिंग वर्ल्ड में इनिक्विटी, इनिक्विटीज, इनइक्वालिटीज तो है। कैसी इनइक्वालिटीज हैं आप देखोगे कि कॉन्ट्रास्ट है, बहुत बड़ा कॉन्ट्रास्ट है। वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो कितनी डेवलप हो चुकी है, ठीक है, या फिर यूरोपियन कंट्रीज की बात करोगे, मार्केट, ह्यूमन डेवलपमेंट की बात कर लो, कुछ भी, ठीक है। और जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो नाम कंट्रीज हैं, वो नाम कंट्रीज क्या है, उनके वहाँ देखोगे तो बीमारियाँ, गरीबी, प्रॉब्लम्स है, टेररिज्म है, इंसर्जेंसीज हैं, ये सारी समस्याएं हैं, एजुकेशन नहीं है, ठीक है। तो उस कंटेक्स्ट में क्या है कि बहुत रिलेवेंट है कि सारी आ, मतलब ये पूरे के पूरे इंटरनेशनल सिस्टम में जो इनिक्विटीज़ है इनको खत्म किया जाए। फिर अगर आप जैसे देखोगे तो बड़े बड़े जो इंस्टीट्यूशंस भी है, वर्ल्ड बैंक भी है, ठीक है, आईएमएफ की बात कर लो आप, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस की बात कर लो, तो वहां पे सिक्योरिटी काउंसिल की जैसे बात करें तो ये लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इनका रिप्रेजेंटेशन जब साथ में रहेंगे तो ही हो पाएगा, वो बात हो गई है, ठीक है। These core ideas remain relevant even after the cold war has ended. तो इन कंटेक्स्ट में, इन आइडियाज में अगर हम बात करें तो ये कोर आइडियाज आज भी रिलेवेंट है। अब देखो क्वेश्चन आता है इस पे कि इज नाम इरिलेवेंट टुडे, ठीक है, इफ नॉट जस्टिफाई, तो आपको जस्टिफाई करते आना चाहिए, आप लिखना ये सारे पॉइंट्स लिखना है क्या कि स्ट्रेंथ लाइज इन यूनिटी, इस तरह से स्टार्ट कर सकते हो अपने अपने तरीके से, ठीक है। हिस्टोरिकल एफिलिएशन दर्शा सकते हो कि सारे नाम कंट्रीज की हिस्टोरिकल एफिलिएशन है, कुछ ऐसे इश्यूज हैं जो साथ में रह के क्या है एक अच्छी बार्गेनिंग पोजीशन पे आ सकते हैं, फाइन। उसके बाद में डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन अगर चाहिए आपको तो उसमें नाम नेशंस का स्ट्रेंथन होना, ठीक है, नाम नेशंस का या फिर लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का एक साथ आना जरूरी है। So this was all about the chapter. अगर आप जैसे देखेंगे तो ये चैप्टर का आपका लास्ट टॉपिक था, ठीक है, लेकिन एक टॉपिक और पढ़ेंगे हम, कौन सा, तो वो जो आर्म्स कंट्रोल वाला लास्ट में आपको ट्रीटी दी गई है, तो कुछ ट्रीटीज के बारे में हम क्या करेंगे, डिस्कस कर लेते हैं Next Video में। यहां तक हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। मैं आपको अच्छा सा एक मिनट के अंदर पूरा समराइज करके दे देता हूं कि कोल्ड वॉर वाला जो चैप्टर था, तो आपने कोल्ड वॉर वाले चैप्टर में पढ़ा क्या क्या आखिर। देखो तो आपने कोल्ड वॉर और नॉन अलाइन मूवमेंट दो कोर इश्यूज को पढ़े। इन दो कोर इश्यूज में एक अंडर करंट किस चीज का पढ़ा, अभी जो टॉपिक पढ़ा आपने कि इंडिया का क्या रोल रहा कोल्ड वॉर पीरियड में, ठीक है, ये आपने अंडर करंट पढ़ा। अब अगर हम चीजों को समझते हैं ऐसे, तो नॉन अलाइन मूवमेंट में हमने क्या क्या पढ़ा था, non align movement, oh sorry cold war वाले पीरियड में हमने पढ़ा कि कैसे टेंशन डेवलप हुआ, कोल्ड वॉर क्या है, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के एग्जांपल से पढ़ा, what were the different arenas of cold war.
These were the things which we have discussed in the topic Cold War, मतलब ब्रॉड टॉपिक अगर समझे हम। फिर अगर हम नॉन अलाइन मूवमेंट की बात करें तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो था, non align movement was a way out, ठीक है, in a situation when the world was divided into the two power blocks, ठीक है, तो it was a challenge to bipolarity, challenge to bipolarity. Founders के बारे में हमने कुछ थोड़ा सा जाना समझा, उसी के साथ साथ में हमने ये भी देखा कि नॉन अलाइन मूवमेंट जो था तो एक पॉलिटिकल ऑप्शन तो था ही था, उसी के साथ साथ में इकोनॉमिकली अपने आप को डेवलप करने के लिए भी एक ऑप्शन था, तो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के बारे में भी हमने पढ़ा। और लास्ट में फिर हमने यही पूरी कंटेक्स्ट पढ़ा कि इंडिया का पोजीशन क्या, इंडिया को क्यों क्रिटिसाइज किया जाता है, इंडिया ने नॉन अलाइन मूवमेंट को कैसे यूज किया, इंडिया का क्या स्टैंड था, and all those stories ending with the question, is NAM irrelevant today? If not, justify, we have justified. ठीक है, तो ये सारी चीजें हमने क्या करी है इस चैप्टर में पढ़ी है। लास्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, आर्म्स कंट्रोल के बारे में पढ़ेंगे। Magnet brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में, till then stay connected, keep learning, thank you. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज के बारे में। Arms control treaties last topic है आपका। प्रीवियस वीडियोस तक आप लोगों ने चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया, सारे टॉपिक्स पढ़े, Cold War Era वाला जो पूरा डेवलपमेंट था वो समझा, और उसी के साथ साथ में किस तरह से जो वर्ल्ड बायपोलर हो चुका था उसे चैलेंज करते हुए नॉन अलाइन मूवमेंट, इंडिया का क्या पोजीशन है नॉन अलाइन मूवमेंट में, ये सारी चीजें आप इस चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अब ये जो लास्ट टॉपिक है आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज, इसे समझिए। देखिए थोड़ा सा कंटेक्स्ट जानो तो ज्यादा मजा आएगा। हमने क्या देखा था कि कोल्ड वॉर पीरियड में दोनों ही ब्लॉक्स जो थे, दोनों ही कह सकते हैं कि जो ईस्टर्न अलायंस था, वेस्टर्न अलायंस था, वो आर्म्स रेस में लग चुके थे। ठीक है, आर्म्स रेस मतलब क्या है, हथियार इकट्ठे किए जा रहे थे। मैंने आपको बताया था कि वर्ल्ड वॉर टू जब एंड हुआ था उस समय पे जो न्यूक्लियर वेपन यूज किए गए थे, ठीक है, हिरोशिमा नागासाकी पे, उसकी क्वांटिटी और 1950 आते आते तक 1000 गुना ज्यादा न्यूक्लियर वेपन इकट्ठा किया जा चुका था। ठीक है, तो आप सोच सकते थे कि किस क्वांटिटी में न्यूक्लियर वेपन जो है, हाइड्रोजन बॉम्ब जो है वो इकट्ठे किए गए थे और उससे कितना ज्यादा डिस्ट्रक्शन हो सकता था। तो और फिर आप जैसे देखेंगे तो इवेंट्स किस तरह से एस्केलेट होते चले गए कि कोल्ड वॉर जो टाइम पीरियड था तो there were different arenas of cold war. ठीक है, कोरियन वॉर में हमने देखा कि आमने सामने आ गए थे दोनों ब्लॉक्स। उसके बाद में जैसे आप देखोगे तो Cuban missile crisis जो था वो that was a high time. अब Cuban missile crisis के बाद में समझ में आया दोनों ही ब्लॉक्स को कि ऐसे काम नहीं चलेगा। ठीक है, और आप एक और चीज जो पढ़ोगे, पढ़ के आए हो क्या, कि डेटरेंस का एक रिलेशनशिप डेवलप हो चुका था।
यूएसएसआर को भी पता था कि यूएसए के पास न्यूक्लियर वेपन है, यूएसए को भी पता था कि यूएसएसआर के पास में न्यूक्लियर वेपन है। और इस रिलेशनशिप का इंपैक्ट क्या हुआ कि एक डेटरेंस लाइक सिचुएशन क्रिएट हो गई थी कि दोनों ही एक दूसरे से डरे हुए थे, ठीक है। तो वॉर लाइक सिचुएशन थी, लेकिन दोनों को यह डर था कि अगर वॉर एक भी स्टार्ट करता है तो दूसरे को भी सफर करना पड़ेगा, ठीक है। तो उस डेटरेंस के चलते उन्हें भी समझ में आ रहा था कि जो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन हमने इकट्ठा किया है, ये वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जो है हमारे लिए क्या करने वाला है, ये जो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है ये हमारे लिए बहुत बड़ी कह सकते हैं आफत बन सकती है अगर सही तरीके से इसे क्या किया गया, संभाला नहीं गया। तो अब क्या है, इस बैकग्राउंड में, इस कंटेक्स्ट में दोनों ही ब्लॉक्स ने आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी साइन करी। कंटेक्स्ट समझ में आया कि उन्हें पता था नुकसान हो सकता है और उस नुकसान से बचने के लिए उन्होंने आपस में संधियाँ साइन करना चालू कर दी कि चलो अपन ऐसा करते हैं कि तुम भी ये वेपन यूज मत करना, हम भी ये वेपन यूज नहीं करेंगे। आया समझ में? वो चीज रहती है। तो limited test ban treaty, LTBT या फिर पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी भी कहा जाता है इसे, ठीक, ये साइन की गई सबसे पहले। अब जो लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी थी इसे समझो ये क्या थी। तो जो लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी थी इसमें क्या, देखो वर्ड ही समझा रहा है लिमिटेड, तो they ban nuclear weapon test in the atmosphere, in outer space and under water. तो इस तरह से क्या कर दिया कि बोल दिया न्यूक्लियर वेपन जो अपन टेस्ट कर रहे हैं, हम तो हथियार बनाए जा रहे हैं, लेकिन उसका एनवायरनमेंट के ऊपर क्या हो रहा है, एक नेगेटिव इंपैक्ट हो रहा है। तो अंडर वाटर, आउटर स्पेस और एटमॉस्फेयर, फिर कहां बचे, तो अंडरग्राउंड कर सकते हो आप। तो इस तरह से क्या है, न्यूक्लियर वेपन्स का जो टेस्टिंग है ना वो आउटर स्पेस में, अंडर वाटर में और एटमॉस्फेयर में बंद कर दी है। सुनो मेरी बात, ये जो टॉपिक है जैसे आप देखोगे तो चैप्टर पूरा जो बुक में दिया उसके बाहर है। तो सर क्यों पढ़ रहे हैं हम? पहली चीज तो सबसे पहले आपको एक नॉलेज, एक कह सकते हैं एक डायमेंशन समझ में आएगा उस पीरियड का, कोल्ड वॉर पीरियड का। दूसरी चीज, कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं ईयर या फिर ट्रीटी का पर्पस पूछते हुए, वो ध्यान रखना। तो जो लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी थी तो वो लिमिटेड स्केल पे न्यूक्लियर वेपन्स का जो टेस्ट है उसको बैन कर रही थी in outer outer space, under water और एटमॉस्फेयर, ठीक है। It was signed by US, UK and USSR in Moscow on fifth of August 1963। Cuban missile crisis के बाद में उन्हें समझ में आया कि नहीं, अगर मान लो गलती से अगर कोई भी एक साइड मिस इंटरप्रेट कर लेता मैसेज को या फिर कोई एक्सीडेंट हो जाता तो कितना बड़ा हादसा हो सकता था ना। तो उसी केस में उन्होंने सोचा कि नहीं नहीं, अब न्यू क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बाद में उन्होंने सोचा कि हमें क्या करना चाहिए, आर्म्स मतलब आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज को साइन करना चाहिए, और पहली ट्रीटी ये निकल के आई थी, ठीक है। Entered into force on tenth of October 1963। Year ध्यान रखना काफी रहेगा। तो 1963 में limited test ban treaty sign की गई। फिर आगे बढ़े तो nuclear non proliferation treaty sign की गई। एनपीटी, एनएनपीटी, इस दोनों तरह से नाम आ सकता है। अब देखो नाम को समझो, नाम समझ लोगे आधा काम हो जाएगा। प्रोलिफरेशन का मतलब क्या होता है? प्रोलिफरेशन का मतलब होता है मल्टीप्लाई होना किसी भी चीज का। तो हमें पता है कि न्यूक्लियर वेपन जो है वो बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ रहे थे, सभी देश न्यूक्लियर वेपन बना, बनाते जा रहे थे। तो उस केस में क्या है कि न्यूक्लियर वेपन जो है, न्यूक्लियर वेपन का प्रोलिफरेशन रोकने के लिए, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन का प्रोलिफरेशन रोकने के लिए एनपीटी साइन की गई थी, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। तो इस ट्रीटी के प्रोविजन क्या थे? देखो
ऑब्जेक्टिव भी ध्यान रखना, लिमिटेड टेस्ट बैन का ऑब्जेक्टिव क्या था कि आउटर स्पेस, एटमॉस्फेयर और अंडर वाटर जो न्यूक्लियर टेस्ट है वो नहीं किया जाएगा, 63 ईयर। अब अगर हम एनपीटी की बात करते हैं तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? It allows only the nuclear weapon states to have nuclear weapons and stop others from acquiring them. अब आप पढ़ोगे कि ये कैसा ऑब्जेक्टिव है कि जिसके पास है न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स, मतलब जिनके पास पहले से न्यूक्लियर वेपन थे वो न्यूक्लियर वेपन रखेंगे, दूसरे स्टेट जो है वो न्यूक्लियर वेपन नहीं रख सकते। ये ऑब्जेक्टिव था। जी हाँ, साउंड्स फनी लेकिन यही ऑब्जेक्टिव था और साउंड्स डिस्क्रिमिनेटरी ऑल्सो। इंडिया ने एनपीटी को साइन नहीं किया, एक चीज इंपॉर्टेंट बताते हैं। और आप आए दिन न्यूज में देखते होंगे ये कि, अ, जो इंडिया है तो इंडिया ने नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी को साइन क्यों नहीं किया है। इंडिया क्या कहता है, इंडिया का हमेशा से स्टैंड रहा है कि ये जो ट्रीटी है डिस्क्रिमिनेटरी है। ये ट्रीटी क्या कहती है देखो, for the purpose of NPT a nuclear weapon state is one which has manufactured and exploded a nuclear weapon और the other nuclear explosive device prior to 1 January 1967। 1967 के पहले जिन जिन देशों ने न्यूक्लियर वेपन का टेस्ट कर चुके हैं या फिर किसी भी तरह से न्यूक्लियर वेपन को एक्सप्लोड कर चुके हैं, तो जैसे United States of America, USSR, France, China, ठीक है, फ्रांस, चाइना, उसके बाद में यूनाइटेड किंगडम, तो ये सारे देश आ गए। देखो यूएस, यूएसएसआर, ब्रिटेन, फ्रांस, चाइना, अ, इतने देश जो थे ना, तो इन्होंने क्या कर लिया था, 1961, फर्स्ट ऑफ जनवरी 1961 से पहले न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया था। तो एनपीटी ये कहती है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी ये कहती है कि इतने देशों के पास में क्या रहेगा, हक है कि आप ये न्यूक्लियर वेपन रख सकते हो। इसके बाद में जो देश आएँगे तो वो ये ट्रीटी साइन करेंगे और इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग वो न्यूक्लियर वेपन नहीं रख सकते हैं, ठीक है। तो क्या देशों ने साइन करी? तो बहुत सारे देशों ने, लगभग लगभग जैसे अगर आप देखोगे सभी देशों ने, India, Pakistan, Israel, North Korea और साउथ सूडान, इन देशों ने नहीं करी है एनपीटी को साइन, बाकी सभी देशों ने एनपीटी को साइन कर लिया। अब बोलोगे इतनी डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटी है फिर भी, अब देखो कोई छोटे-छोटे देश है मान लो, ठीक है, कुछ छोटे देश हैं, अब कोई आइलैंड कंट्रीज हैं, तो उन्हें न्यूक्लियर वेपन से क्या लेना देना, उनको लगता है कि फिजूल का खर्च हमारे ऊपर कोई हमला करेगा नहीं, और करेगा भी तो न्यूक्लियर वेपन से करेगा नहीं, हम तो छोटे मोटे बम से उड़ जाएँगे। तो उसके चलते क्या है कि उन छोटे देशों को उससे फर्क नहीं पड़ता था। और फिर उसके अलावा यह था कि न्यूक्लियर वेपन हर स्टेट बना भी नहीं सकता था। और इसके साथ साथ में एनपीटी जो है, nuclear, uh, non proliferation treaty sign करने में फायदा था क्या कि आप वेपन्स का टेस्ट, uh, मतलब वेपन्स का टेस्ट नहीं कर सकते हैं, वेपन्स का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, लेकिन आपको न्यूक्लियर एनर्जी जो है ना उसके लिए सपोर्ट कौन प्रोवाइड करेगा, न्यूक्लियर एनर्जी के लिए सपोर्ट ये नेशन प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो एक तरह से एनपीटी साइन कर लो तो आपको एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है आपकी, वो आपकी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स के लिए जो भी आपको मटेरियल चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, वो सारा सब कुछ कौन देगा, वो सारा सब कुछ न्यूक्लियर नेशंस दे देंगे, न्यूक्लियर वेपन नेशंस दे देंगे। तो दूसरे नेशंस ने साइन कर लिया लेकिन इंडिया ने साइन नहीं करा। अच्छा आप देखो कि इंडिया ने साइन क्यों नहीं करा, ये चीज भी समझना।
इंडिया के अपनी आर्ग्यूमेंट थी, चाइना के पास में न्यूक्लियर वेपन था, ठीक है, 1962 में हमारी चाइना से लड़ाई हुई थी और हमने वहां पे देखा था कि चाइना कितना एग्रेसिव, मतलब एग्रेसिवली मूव कर रहा था। पाकिस्तान के साथ 65 में वॉर हुआ था, हमें यह समझ में आ गया था कि हाँ ये हमारे नेचुरल एनिमीज हो गए आजू बाजू दोनों तरफ। और इस कंडीशन में जब हमारे आजू बाजू दोनों तरफ हमारे एनिमी स्टेट्स हैं, एक एनिमी स्टेट न्यूक्लियर वेपन लेकर बैठा है और हम अगर एनपीटी साइन कर लेंगे तो एक तरह से क्या है, हम तो उस पोजीशन में जाएंगे कि हमें जीवन भर फिर क्या करना पड़ेगा, दब के रहना पड़ेगा। तो इंडिया ने अपने आर्ग्यूमेंट्स दिए और साथ ही साथ ये कहा कि आप करो तो सब कुछ, हम करें तो कुछ भी नहीं, ठीक है। तो उस चीज के चलते क्या है, उन्होंने बोला कि ये जो ट्रीटी है ना, जो पहले से न्यूक्लियर वेपन स्टेट है उनको भी या तो न्यूक्लियर वेपन खत्म करवा दो, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन हो ही ना वर्ल्ड में तो कितना अच्छा है। तो इस तरह से एनपीटी का मतलब एनपीटी को डिस्क्रिमिनेटरी बताते हुए कि कुछ नेशंस को तो रखने दे रहे हैं न्यूक्लियर वेपन और जिनके पास नहीं है उनको बोल रहे कि अब आगे आप रख नहीं सकते हो, तो डिस्क्रिमिनेटरी नेचर बताते हुए इंडिया ने साइन करने से मना कर दिया। अब इंडिया ने साइन करने से मना करना, इसके कारण पाकिस्तान ने भी साइन करने से मना बोल दिया। पाकिस्तान के पास कोई आर्ग्यूमेंट नहीं था, अब क्योंकि इंडिया नहीं कर रहा है एनपीटी को साइन तो पाकिस्तान भी नहीं करेगा, पाकिस्तान ने कह दिया, ठीक है। फिर अगली चीज क्या है, फिर अगली चीज जैसे देखोगे नॉर्थ कोरिया, तो नॉर्थ कोरिया में जो मोमोज हैं, ठीक है, कौन समझ गए, तो नॉर्थ कोरिया में उनका अलग ऑब्जेक्टिव था, उनको तो उनके खेल खिलौने दिवाली के फटाके न्यूक्लियर वेपन, इस कारण उन्होंने साइन नहीं किया। इसराइल का भी वही आर्ग्यूमेंट था कि उसके चारों तरफ हॉस्टाइल नेबर्स हैं, इसराइल ने भी साइन नहीं किया था। साउथ सूडान की अगर बात करते हैं तो साउथ सूडान को आज़ादी ही बाद में मिली थी, शायद 2000 के आसपास, तो पहले वो पूरा सूडान का पार्ट था, वो तो कंट्री ही बाद में जन्मा है जब ये ट्रीटी वीटी का सब काम हो गया था, तो उसने अभी तक साइन नहीं करा है साउथ सूडान ने, ठीक है। इस तरह से कुछ नेशंस हैं जिन्होंने साइन नहीं करा है एनपीटी को। बाकी कहां से कहां चलेगी हमारी डिबेट, जो बताना था नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का ऑब्जेक्टिव क्या है कि न्यूक्लियर वेपन्स के प्रोलिफरेशन को रोका जाए। किसके द्वारा साइन की गई थी, तो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी जो है, तो मतलब जैसे अगर आप देखोगे तो मतलब उसका ऑब्जेक्टिव क्या था, ऑब्जेक्टिव ये था कि प्रोलिफरेशन को रोका जाए और जो न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स हैं उनके अलावा कोई दूसरे स्टेट जो है न्यूक्लियर वेपन को टेस्ट नहीं करेंगे इस ट्रीटी को साइन में कर, इस ट्रीटी को साइन करने के बाद में, ठीक है। तो सिर्फ पांच देश जो हैं तो एनपीटी के अकॉर्डिंगली ये ही लेजिटिमेट देश है जिनके पास न्यूक्लियर वेपन होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने टेस्ट कब कर लिया था 1967 के पहले। और ये जो ट्रीटी है ये कब फोर्स में आती है, 1970 में, ठीक है। तो signed in Washington, London and Moscow on first July 1968, 1970 में ये फोर्स में आ जाती है, एक्सटेंडेड इनडेफिनेटली इन 1995। तो शुरुआत में उसको 25 सालों के लिए लाया गया था और 1995 में जैसे 25 साल कंप्लीट हुआ तो फिर से मीटिंग करके देशों ने बोल दिया इनडेफिनेटली एक्सटेंड कर दो, ये सिस्टम हमेशा चलता रहना चाहिए कि कोई दूसरा देश न्यूक्लियर वेपन ना बनाए। तो न्यूक्लियर वेपन वाले ज्यादा देश नहीं है, जैसे अगर आज देखोगे आप, ठीक है, ज्यादा देश नहीं है, पाकिस्तान भी हो गया, इंडिया भी हो गया, नॉर्थ कोरिया भी हो गया, इसराइल भी हो गया, तो इनके पास है न्यूक्लियर वेपन, ठीक है। इसराइल का डाउटफुल है, तो ये सारे देश हो गए। साउथ सूडान के पास नहीं है न्यूक्लियर वेपन, ठीक।
तो यहाँ पे नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी भी हमने आपको बता दी, जैसे ट्रीटी साइन हो रही थी उस टाइम के फोटोग्राफ्स को रिक्रिएट किया गया। अब देखोगे तो और भी इसके अलावा कुछ ट्रीटीज थी, आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज, समझ में आया? देखो हमने एक पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी, एक नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी देख लिया। अब क्या है, स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन टॉक्स, ठीक है, वन, तो दो राउंड थे इसके, सॉल्ट वन और SALT two. Strategic arms limitation, strategic arms limitation क्या है? तो स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन मतलब क्या होता है, जैसे आप देखोगे इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल होती है, क्या होती है समझाऊंगा अभी। तो इस तरह के जो ऐसे वेपन्स थे जो कि स्ट्रेटेजिकली बहुत घातक साबित हो सकते थे, उन सारे वेपन्स के कह सकते हैं एक्सपेंशन को रोकने के लिए, ठीक है, इस तरह के सॉल्ट और स्टार्ट दो दो राउंड ऑफ टॉक्स थे, दो ट्रीटी साइन की गई थी, दोनों बताते हैं। तो the first round of strategic arms limitation talks began in November 1969। नवंबर 1969 में स्टार्ट होता है, सॉल्ट वन के टॉक्स स्टार्ट होते हैं। दी सोवियत लीडर, ठीक है, लियोनार्ड ब्रेजनेव, ये ध्यान रखना, Leonid Brezhnev and the president Richard Nixon, ठीक है, sign the following in Moscow on 26 मई 1972। अब जैसे देखोगे ना तो यूएसए, ठीक है, रिचर्ड निक्सन, और उसके बाद में रिचर्ड निक्सन चाइना से जाके मिलते हैं। रिचर्ड निक्सन ने एक समय पे कह सकते हैं कि दोनों पोल्स को पास में लाने के अच्छे प्रयास किए थे। फिर आप जैसे देखोगे लियोनार्ड ब्रेजनेव तो यूएसएसआर, ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि दोनों ही न्यूक्लियर वेपन है और दोनों ही दो अलायंस को दर्शाते थे। उन दोनों ने मिलकर तय किया कि हमें क्या करना चाहिए, आर्म्स को थोड़ा लिमिट करना चाहिए। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, तो फर्स्ट राउंड ऑफ जो सॉल्ट वन की हम बात कर रहे हैं, तो treaty on the limitation of anti ballistic missile system, ठीक है, तो एबीएम ट्रीटी भी के नाम से भी जाना जाता है। एंड एंड और दूसरा ऑब्जेक्टिव था interim agreement on the limitation of strategic offensive arms. आपको क्या ध्यान रखना, क्वेश्चन कहां से बनते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में। ऑब्जेक्टिव क्या मतलब जो ट्रीटीज थी, सॉल्ट वन था, सॉल्ट वन का ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, ठीक है, एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स के ऊपर लिमिटेशन लगाया जाए। और दूसरी चीज interim agreement on limitation of strategic, limitation लगाना है किस चीज पे, strategic offensive arms. And this treaty came into force on 1972 और इसका राउंड टू जो हुआ था 1979 में हुआ था। ईयर्स ध्यान रख लो, अभी समझाऊंगा सारी चीजें, घबराना मत, ठीक है। 1972 और 79। अब जैसे यहां पे देखेंगे ऑब्जेक्टिव क्या था, सबसे पहला limitation of anti ballistic missiles. Anti ballistic missiles की क्या कहानी समझो जरा, ठीक है। तो अगर हम एंटी बैलिस्टिक मिसाइल्स को समझते हैं, ठीक है, तो बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल, दो तरह की मिसाइल्स होती है। बैलिस्टिक मिसाइल्स क्या बोलती है, देखो बैलिस्टिक मिसाइल्स पता है, ऐसा समझो बैलिस्टिक मिसाइल्स पुराना तरीका होता है, पुराना तरीका जो मिसाइल्स को लॉन्च करने का था। आज जो आप समझते हो ना कि मिसाइल का मतलब ये होता है, तो वो आपका कंसेप्शन गलत है, वो थोड़ा सा कंसेप्शन आपका गलत है, समझाता हूं मैं। जैसे हम रॉकेट लॉन्चर रखते हैं ना, एक रॉकेट लॉन्चर होता है, ठीक है, रॉकेट लॉन्चर होता है, रॉकेट लॉन्चर में रॉकेट रखा जाता है, फिर उसको क्या किया जाता है, रॉकेट को लॉन्च किया जाता है तो ये रॉकेट ऊपर जाता है, ठीक है, आउटर एटमॉस्फेयर में ये एटमॉस्फेयर है, फिर यहाँ पे क्या होता है, रॉकेट ग्रेविटी के बाहर, मतलब एटमॉस्फेयर के बाहर चले गया, ग्रेविटी खत्म, तो वहां पे क्या हो जाएगा, ये स्टेशन हो जाता है रॉकेट, ठीक है। तो रॉकेट जैसे ही काम करती है बैलिस्टिक मिसाइल जो क्या होती है, जिसके लिए जिस मतलब डिफरेंस आपसे पूछा जाए ना कोई भी, तो ऐसे समझा देना कि बैलिस्टिक मिसाइल्स वो मिसाइल्स होती है जिनके लिए लॉन्चर की जरूरत होती है, ठीक है। लॉन्चर से इसको लॉन्च करोगे, ये लॉन्च पैड से लॉन्च होगा, ऊपर जाएगा, अब ऊपर में जाने के बाद में फिर से री एंटर करता है। अब क्या होता है कि आप यहीं पे आप हो, ठीक है, आप पूरा उसको कमांड दे दोगे कि ये मिसाइल हमें कहाँ छोड़ना है, ये मिसाइल हमें यहाँ पे एनिमीज है, ठीक है, एनिमीज के ये मतलब कह सकते हैं कि जो ठिकाना है उसके ऊपर मारना है मिसाइल। तो बैलिस्टिक मिसाइल्स को इस तरह से टारगेट यहाँ सेट कर दिया जाता था और एक बार छुटी यहाँ से कि ये जाती है एटमॉस्फेयर में और री एंटर करती है और यहाँ पे आके आती है, ठीक है। तो इस तरह से बैलिस्टिक मिसाइल का ये पूरा का पूरा कह सकते हैं बैलिस्टिक मिसाइल जो इस तरह से मैन्यूवर करती है। समझ में आया? लॉन्चर की जरूरत होती है, आउटर स्फीयर एटमॉस्फेयर में जाती है, आउटर एटमॉस्फेयर में जाने के बाद में जो टारगेट रहता है उस पर हिट करती है, और एक बार लॉन्च करने के बाद इसे कंट्रोल नहीं किया जा सकता है बैलिस्टिक मिसाइल्स को, ठीक है। अब जैसे आपने देखा होगा एक तिरंगा मूवी आती थी, बहुत पुरानी है, तो उसमें वो क्या मतलब जो गेंडा स्वामी था एक, तो वो मिसाइल विसाइल तैयार कर रहे थे, तो वो वो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल की एक बार कमांड दे दिया तो वो जहां मारोगे वहीं जाके लगेगी, ठीक है। और अब वहीं पर जैसे दूसरी तरह की मिसाइल्स देखोगे जो अभी लेटेस्ट एडिशंस आना चालू होते हैं ना, मतलब पहले बैलिस्टिक मिसाइल्स बनती थी, अब क्या है, अब क्रूज मिसाइल्स बनती है। क्रूज मिसाइल्स क्या होती है पता है? क्रूज मिसाइल्स में लॉन्चर वॉन्चर की जरूरत नहीं है। आज जो आपका मिसाइल का कंसेप्ट है ना कि मतलब बस ये कंधे पे रख के मार देंगे, कुछ मूवीज में दिखाते हैं, वैसी वाली मिसाइल्स क्रूज मिसाइल्स की कैटेगरी में आती है। क्या हो सकते हैं, आपका वॉरशिप है, ठीक है, तो एयरक्राफ्ट कैरियर है, एयरक्राफ्ट कैरियर पे आपने क्या करके रखा है, क्रूज मिसाइल लगा के रखी, बस आपको टारगेट पता करना है और यहाँ से सुई करके जाके सीधे बैलिस्टिक मिसाइल मतलब क्रूज मिसाइल जो होती है वो टारगेट को हिट करती है, इसे कंट्रोल किया जा सकता है। और ठीक है, तो ये खैर हम कहाँ चले गए डिफेंस पे जो बता रहे थे हम आपको। तो जो ऑब्जेक्टिव था किस चीज का, सॉल्ट वन का, सॉल्ट वन का ऑब्जेक्टिव क्या था कि इस तरह की जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होती है, तो इन बैलिस्टिक मिसाइल्स का को इंटरसेप्ट करने वाला जो सिस्टम होता है एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम। अब क्या होता है ना, ये जो बैलिस्टिक मिसाइल्स रहती थी इनकी खासियत क्या रहती है कि जैसे ऊपर जाएगी बहुत, लॉन्चर से यहाँ से क्या होगा, लॉन्च करेंगे, एटमॉस्फेयर में जाएगी, तो इतने समय में उसे इंटरसेप्ट किया जा सकता है, ठीक है। अब आपके पास में जैसे हम हमारी डिश टीवी की छतरी आती ना, उस तरह से ऐसे बहुत सारे इंटरसेप्टिंग इक्विपमेंट्स भी आते हैं जो क्या कर सकते हैं, जो पता लगा सकते हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल जो आ, क्या कह सकते हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो अगर लॉन्च की गई है तो वो कहाँ गई है और कब आएगी, किस टारगेट पे आने वाली है। तो उस तरह से बैलिस्टिक मिसाइल को इंटरसेप्ट करके अब मिसाइल अगर आ रही है तो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो होता है, तो आपने यहाँ पे क्या करके रखा है, एक छोटा आपका वेपन रखा है, तो वो मिसाइल को आती मिसाइल को हिट कर देगा। क्यों? क्योंकि आपने इंटरसेप्ट कर लिया था। तो इस तरह के जो एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम थे उन सबको लिमिट करने के लिए क्या की ट्रीटी साइन की गई थी, ठीक है। मतलब उन्होंने मिसाइल खत्म नहीं करेंगे, लेकिन हाँ ये एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो इसको खत्म कर देते हैं हम, वो हो गया। फिर दूसरी चीज क्या है,
Weapons of strat strategic strategically offensive weapons जो होते हैं, स्ट्रेटेजिकली ऑफेंसिव वेपन्स क्या होते हैं तो वो भी हम समझा देता हूं। उसमें जैसे आप देखोगे तो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल एक तरह का वेपन होता है। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल क्या होता है, तो बैलिस्टिक मिसाइल तो समझ में आ ही गया होगा आपको, I hope, ठीक है। अब इंटरकॉन्टिनेंटल क्या है, इंटरकॉन्टिनेंटल में जैसे अगर देखोगे तो एक ये हो गया आपका क्या, नॉर्थ अमेरिका, इधर आप जैसे देखोगे तो यहां आपका अफ्रीका हो गया, ठीक है। तो अब आपको अफ्रीका से सीधे मारना है कहां पे, नॉर्थ अमेरिका में अगर मिसाइल, तो ऐसे मिसाइल जो एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पे चलाए जाए वो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल होते हैं। अब मतलब ऐसा नहीं कि कॉन्टिनेंट से कॉन्टिनेंट पे छोड़ दोगे मिसाइल तो इंटर कॉन्टिनेंट कहलाएगा, उनकी रेंज होती है कुछ, जैसे 5500 किलोमीटर से 10000 किलोमीटर तक इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कहलाती है, ठीक है। तो ये जो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल वगैरह हो गई, ये इस तरह के वेपन्स जो होते हैं ना, इन्हें क्या कहा जाता है, इन वेपन्स को कहा जाता है कि limitation of strategic offensive arms. तो जो सॉल्ट वन था, ठीक है, ध्यान रखना, सॉल्ट वन 1972 में जो ट्रीटी साइन की गई थी तो उसका ऑब्जेक्टिव यही था कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो उसे खत्म करना है और साथ ही साथ में इस तरह के जो स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स है इन्हें लिमिट करना है, ठीक है। उसी मतलब उसी एजेंडा के ऊपर, उसी ऑब्जेक्टिव के साथ में SALT two second round of SALT हम जैसे अगर कहें, ठीक है, तो सॉल्ट टू जो साइन किया जाता तो second round started in November 1972, ठीक है, नवंबर 1972 में स्टार्ट होता है। US president Jimmy Carter and the Soviet leader Leonid Brezhnev, president change हो जाते हैं इस समय तक, signed the treaty on the limitation of strategic offensive arms in Vienna, ठीक है, इन वियना ऑन 18 जून 1979, 1979 में यहाँ पे फिर सॉल्ट टू का एग्रीमेंट होता है, ठीक है। तो सॉल्ट वन सॉल्ट टू हो गया। अब सॉल्ट वन सॉल्ट टू और यहां देखोगे स्टार्ट वन स्टार्ट टू, तो दोनों का ही ऑब्जेक्टिव क्या था, limitation of strategic offensive arms. बस स्टार्ट में लिमिटेशन के साथ साथ रिडक्शन, मतलब अभी आपने जितने रखे हैं ना बना के उनको भी क्या करना है, डिस्ट्रॉय करना है। तो स्टार्ट टू में स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन टॉक्स जो वन और टू जो था, तो दोनों का ऑब्जेक्टिव यही था कि आप जितने बना के रख चुके हो एंटी कॉन्टिनेंटल मतलब इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल वगैरह ये सारी चीजें, उन्हें डिस्ट्रॉय भी करना है, रिडक्शन। तो treaty signed by USSR President Mikhail Gorbachev and the US President George Bush, ठीक है, senior, on the reduction and limitation of strategic offensive arms in Moscow on 31st July 1991, ठीक है। ये ये फोटो जो है पुरानी ट्रीटी का है, सॉल्ट टू का है, I guess salt to का है, लियोनार्ड ब्रेजनेव और लियोनार्ड ब्रेजनेव और एक और कौन थे, जिमी कार्टर, हाँ ठीक है। तो ये हो गया, समझ में आ गया। फिर उसके बाद में क्या है, strategic arms reduction talks two. अब जो राउंड टू था तो ये ध्यान रखना, एक 91 में राउंड वन था स्टार्ट का, 93 में थर्ड ऑफ जनवरी 93 में आप जिसे देखोगे तो स्टार्ट का राउंड टू था। Treaty signed by the Russian president Boris Yeltsin, ठीक है, and US president George Bush senior on the reduction of limitations of strategic offensive arms, reduction और लिमिटेशन, रिडक्शन वर्ड ऐड हो गया है, ठीक है, 1993। अब अगर समराइज करें हम एक बार तो देखो,
स्टार्ट वन, स्टार्ट टू दोनों के ऑब्जेक्टिव क्या थे? रिडक्शन और limitation on the offensive, strategic offensive arms 1991 और 1993 ईयर, इतनी चीज हो गई। उसके बाद अगर सॉल्ट की बात करें तो सॉल्ट वन का ऑब्जेक्टिव क्या था कि एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को क्या करना है, लिमिटेशन लगाना है उसके ऊपर, साथ ही साथ लिमिटेशन लगाना है स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव आर्म्स के ऊपर, ईयर 1972, ठीक है। और उसके बाद में अगर इसी का सॉल्ट टू का राउंड देखेंगे तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि limitation on the strategic offensive arms, ठीक है। तो limitation on the strategic offensive arms, ठीक है, limitation of strategic offensive arms nineteen, uh, 1979। Leaders का भी ध्यान रख सकते हो, ठीक है। तो 1979, उसके बाद में एनपीटी और एनपीटी के साथ साथ में क्या है, एलटीबीटी या फिर पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी जो है, पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी जो है तो Cuban missile crisis से ध्यान रखना है, जस्ट उसके बाद में डर लगा था इनको, 1963 में साइन की गई थी और ये जो है यूएस, यूके, यूएसएसआर के बीच में साइन की गई थी, ठीक है। यूएस, अब यहाँ पे जैसे देखो तो 63 में साइन की गई थी और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि outer outer space, atmosphere, under water, यहाँ पे कहीं भी न्यूक्लियर वेपन्स का टेस्ट ना किया जाए। और जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है, कंट्रोवर्शियल, डिस्क्रिमिनेटरी, जिस तरह से आप इसे याद रखना चाहो, इसका ऑब्जेक्टिव ये था कि पूरी तरह से क्या है, वर्ल्ड को न्यूक्लियर वेपन बनने से रोका जाए। सिर्फ जितने स्टेट्स के पास में 1967 के पहले न्यूक्लियर वेपन थे उतने ही स्टेट के पास में वेपन रहे, ठीक है। तो जिसमें कौन कौन से स्टेट आ जाते हैं, यूएस, यूएसएसआर, चाइना, ठीक है, ब्रिटेन, फ्रांस, ये देश आ जाते हैं। बाकी स्टेट्स जो है तो उन लोगों ने इसे डिस्क्रिमिनेटरी बताया, ठीक है, लेकिन फिर भी क्योंकि फायदे थे, जो लोग साइन कर रहे थे उन्हें न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी मिल रही थी, तो उन लोगों ने साइन नहीं करा, लेकिन हमने साइन, उन लोगों ने साइन कर दिया लेकिन हमने साइन नहीं किया, ठीक है, तो वो हो गया। It was signed in Washington, London and Moscow on first of July 1968, यह ध्यान रख लेना, ठीक है। 1968 में साइन किया था, 1970 में फोर्स में आई थी, फिर इसको 25 सालों के लिए लगाया गया था और 25 साल जब पूरे हुए 1995 में तो इसको इनडेफिनेटली एक्सटेंड कर दिया। So this was all about the arms control treaties. I hope you enjoyed it, ठीक है। तो इसी तरह से हमारा पूरा चैप्टर जो है कंप्लीट हुआ, हमने सारे टॉपिक्स चैप्टर के कंप्लीट कर लिए हैं। आपको क्या करना है, ncert पढ़ना है, रिवाइज करना है। आप स्टोरी सुनते हो, बड़ा मजा आता है आपको, ठीक है, लेकिन स्टोरी सुनने से काम नहीं चलेगा, आपको क्या करना होगा, आपको पढ़ना भी पड़ेगा, आंसर्स की प्रैक्टिस भी करना पड़ेगी। तो एक बार वीडियो लेक्चर्स देखने के बाद में ncert को अच्छे से रीड करना है, क्योंकि अब आपको डाउट नहीं आएगा, ncert के एक एक लाइन हमने कवर कर ली है, ठीक है। तो वो रीड करना, क्वेश्चंस फ्रेम करना, आंसर्स लिखना, ये सारी चीजें अपने एंड पे करते रहना। चैप्टर हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। Magnet Brains पर Magnet Brains पर किंडरगार्टन से class 12 तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.